हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से TVL Coaching के इस यूट्यूब प्रोग्राम में बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बिहार पॉलिटेक्निक 2018 में जो एंट्रेंस एग्जाम हुआ था उसमें जो भी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए थे, यानी कि बिहार सरकार द्वारा जो भी 2018 का एंट्रेंस एग्जाम लिया गया था उसमें जो भी क्वेश्चन आप स्टूडेंट से पूछे गए थे उन सभी क्वेश्चन का डिस्कस करने वाले हैं पूरे कंसेप्ट के साथ। यानी कि ये जो वीडियो है 2018 polytechnic एंट्रेंस एग्जाम के सारे क्वेश्चन का सॉल्यूशन है। ओके, तो ये वीडियो जो है polytechnic एंट्रेंस एग्जाम जो है 2020 देने वाले युवा छात्रों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। तो I hope कि आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। और हाँ दोस्तों, यदि आप इस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को ऑन जरूर करिएगा, क्योंकि जो है आप जब सब्सक्राइब करते हैं और हम देखते हैं कि हमारा सब्सक्राइबर जब बढ़ता है, बढ़ रहा है, तो हम जो है काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट होते हैं, उससे जो है और अच्छा कुछ कर गुजरने का प्रयास करते हैं। तो थोड़ा सा मोटिवेट मोटिवेशन मिलती है यदि आप यदि सब्सक्राइब करते हैं या शेयर करते हैं या लाइक करते हैं, तो लाइक को भी देखकर जो है मोटिवेट होते हैं हम लोग। तो इस तरह जो है हमारी टीम काम करती है, यानी कि जिस तरह आप मांग करते हैं, जिस तरह आप आप हमारे चैनल को पसंद करते हैं, उस तरह जो है हमारी टीम देखती है कि हमारे हमारे जो स्टूडेंट्स हैं किस प्रकार के हैं, उस तरह हम लोग वीडियो प्रोवाइड कराते हैं। तो हमने जो है एक पोस्ट डाला था कम्युनिटी के कम्युनिटी पे पोस्ट पोस्ट डाला था, उसमें जो है Bihar ITI, Bihar polytechnic और बोथ करके डाला था कि किसको मतलब कौन कौन पढ़ना है। तो इसमें थर्टी परसेंट जो स्टूडेंट है वो polytechnic एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी करने वाली भी करने वाले भी है। तो बिहार ITI एंट्रेंस एग्जाम का तो जो है सेशन चल ही रहा है MATH का, और MATH का लगभग सेशन हमने कंप्लीट करा चुके हैं। एक एक घंटा का वीडियो जो है हमारे प्ले लिस्ट में पड़ा हुआ है, यदि आप नहीं देखे हैं तो जाकर, यदि आप ITI एंट्रेंस एग्जाम का तैयारी करते हैं और नहीं देखते हैं तो आप उसको जाकर देख सकते हैं। और ये जो है polytechnic एंट्रेंस एग्जाम का भी हमने 2019 का जो है पूरा डिस्कशन करा चुका है। और ये आपका जो आज का सेशन है ये 2018 का है, यानी कि 2018 में जो क्वेश्चन पूछे गए थे उसका पार्ट वन होने वाला है। क्यों? क्योंकि ये जो है आपका फिजिक्स का है। इसमें फिजिक्स के सारे क्वेश्चन को देखेंगे कि जो उस समय फिजिक्स का जो क्वेश्चन पूछा गया था वो किस तरह का पूछा था पूछा गया था, यानी कि थर्टी थर्टी मार्क्स का पूछे जाते हैं। फिजिक्स फिजिक्स केमिस्ट्री और आपका MATH होता है। तो MATH में जो है आपका थर्टी क्वेश्चन होते हैं, ये भी थर्टी क्वेश्चन होते हैं और ये भी थर्टी क्वेश्चन होते हैं। प्रत्येक क्वेश्चन जो है आपका फाइव मार्क्स का होता है, तो फाइव से मल्टीप्लाई कर लीजिए, क्या होगा आपका डेढ़ सौ, और ये आपका डेढ़ सौ और ये भी आपका डेढ़ सौ, यानी कि साढ़े चार सौ कुल मार्क्स का जो है आपका एग्जाम होता है। तो इसमें जो है हम लोग सिर्फ आज जो है पहले फिजिक्स का पूरा डिस्कस करने वाले हैं। फिजिक्स के थर्टी क्वेश्चन जो है उस पूरे थर्टी क्वेश्चन को वन बाई वन करके पूरे डिस्कशन के साथ देखने वाले हैं। तो I hope आप इस वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा और पहले देखिए, यदि अच्छा लगेगा तो लाइक कीजिएगा, अच्छा नहीं लगेगा तो लाइक मत कीजिएगा। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। तो दोस्तों यदि आप स्क्रीन पर क्वेश्चन देख पा रहे होंगे तो ये क्वेश्चन जो बोल रहा है आपका क्या बोल रहा है कि वायु में प्रकाश की चाल तीन गुणे दस के पावर आठ मीटर पर सेकेंड है, एक दशमलव पाँच अपवर्तनांक वाले माध्यम में प्रकाश की चाल होगी। तो आपका जो है वायु में जो है प्रकाश की चाल दे रखा हुआ है, कितना दिया हुआ है आपका वायु में क्या दे रखा हुआ, वायु में प्रकाश की चाल आपका दिया हुआ है three into ten to the power eight metre per second. Okay, अब क्या दे रखा हुआ है और अपवर्तनांक यानी कि माध्यम के साथ जो अपवर्तनांक बन रहा है तो वो आपका 1.5 दे रखा हुआ है। तो इसको सॉल्व कैसे करेंगे, यदि अपवर्तनांक के सूत्र को के बात करें तो आपको मालूम होगा कि मा, आ, माध्यम का अपवर्तनांक जो होता है, माध्यम का अपवर्तनांक अपवर्त अपवर्तनांक सॉरी अपवर्तनांक बराबर क्या फॉर्मूला होता है, माध्यम का अपवर्तनांक बराबर क्या होता है आपका, वायु में प्रकाश की चाल और बट्टा में क्या हो जाएगा आपका, माध्यम में, माध्यम में प्रकाश की चाल। ओके, तो अपवर्तनांक आपको तो दे रखा हुआ था, कितना दे रखा हुआ था 1.5। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि 1.5 जो है आपका अपवर्तनांक दे रखा हुआ है और वायु में जो है आपका चाल दे रखा हुआ है। वायु में कितना दे रखा है, तीन गुने दस के पावर आठ मीटर पर सेकेंड, ये आपका दे रखा है वायु में, और माध्यम में नहीं दे रखा है तो माध्यम में जो है आपका इसी तरह लिख देते हैं, माध्यम में इसी को जो है आपको फाइंड आउट करना है में प्रकाश की चाल। ओके, प्रकाश की चाल। ओके, हाँ, अब इसको क्या करते हैं, तिरछा तिरछी मल्टीप्लिकेशन कर लेते हैं। तो ये इधर आएगा और ये क्या आएगा, बट्टा में चला जाएगा। तो माध्यम में, में प्रकाश की चाल बराबर क्या हो जाएगा, माध्यम में प्रकाश की चाल बराबर ये आपका पहले से तीन गुने दस के पावर आठ मीटर पर सेकेंड है, तो ये इसी तरह रहेगा और ये आपका 1.5 आ जाएगा बटा में, तो यहाँ पे बटा में 1.5 हो जाएगा। अब ये 1 पॉइंट क्या फाइव क्या हो जाएगा, ये कैंसिल आउट करेगा थ्री को कितना बार में, आप कैंसिल आउट कीजिएगा तो ये दो बार में कैंसिल आउट हो जाएगा। I hope क्या आप समझ रहे होंगे कि डेढ़ दूना कितना होता है, दो तीन होता है, तो डेढ़ दूना तीन यानी कि डेढ़ में दो से गुना कीजिएगा तो तीन आएगा, तो इसलिए दो बार में ये कैंसिल आउट हो गया। और जो आपका सही उत्तर निकल गया क्या आया, दो गुने दस के पावर आठ मीटर पर सेकेंड जो है आपका सही उत्तर आया और यही आपका राइट आंसर होगा। तो I hope कि आप क्वेश्चन को समझ गए होंगे और इसके डिस्कस को भी आप समझ रहे होंगे। यदि ऑप्शन की बात करें तो option number B is correct answer for this question हो जाएगा।
तो इसका ये जो क्वेश्चन है ये इस तरह बनेगा, माध्यम का अपवर्तनांक बराबर होता है वायु में प्रकाश की चाल और बटा माध्यम में प्रकाश की चाल। इस तरह हम जो है सबका वैल्यू फाइंड यहाँ पे पुट करेंगे और पुट करने के बाद जो है आपका प्रकाश की चाल पूछ रहा है, तीसरा तीसरी मल्टीप्लीकेशन करेंगे। यहाँ पे माध्यम की चाल इक्वल टू आपका क्या हो जाएगा, तीन गुना दस का आठ मीटर पर सेकंड बट्टा में वन पॉइंट फाइव, तो वन पॉइंट फाइव थ्री को मैं कैंसिल आउट कर देगा, कितना बार में, दो बार में, तो दो बार में कैंसिल आउट कर दो गुना दस के आठ मीटर पर सेकंड जो है माध्यम में प्रकाश की चाल निकल कर आएगा और यही आपका सही उत्तर होगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, आपसे क्या पूछ रहा है, यहाँ पे आपसे पूछ ये रहा है कि आ, क्या दे रखा है, हाँ पूछ रहा है यदि वायु के सापेक्ष कांच का अपवर्तनांक 1.5 है तो कांच के सापेक्ष वायु का अपवर्तनांक ज्ञात करें। यानी कि वायु के सापेक्ष दे रखा हुआ है कांच का अपवर्तनांक, लेकिन कांच के सापेक्ष वायु का अपवर्तनांक पूछ रहा है। तो यहाँ पे वायु के सापेक्ष, वायु के सापेक्ष कांच का दे रखा हुआ है 1.5, तो ये पूछ रहा है कि कांच के सापेक्ष, कांच के सापेक्ष वायु का अपवर्तनांक पूछ रहा है, सापेक्ष पूछ रहा है, तो ये क्या हो जाएगा, पलट जाएगा, यानी कि उल्टा हो जाएगा। यानी कि इसका ये वाला इस तरफ पूछ रहा है, यदि आपको कांच वाला दिया रहता और वायु वाला पूछता तो ये भी पलट जाता, तो उसी तरह ये भी क्या हो जाएगा, पलट जाएगा। 1.5, वन के बाटा में क्या, क्या कर देंगे, 1.5 कर देंगे। ये क्या होगा, दशमलव के कैंसिल आउट करेंगे तो ये क्या हो जाएगा आपका 10 ऊपर जीरो बैठा देंगे, दशमलव कैंसिल आउट करेंगे तो ऊपर जीरो बैठाएंगे, अब इसको कैंसिल आउट करेंगे तो पाँच से पाँच दूना दस और पाँच से तीन, यानी कि दो बटा तीन जो है आपका सही उत्तर के रूप में आएगा और यही आपका सही उत्तर होगा। ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर दो is correct answer for this question हो जाएगा। तो I hope कि आपको ये क्वेश्चन भी क्लियर हो गया होगा। तो जी यदि आपसे पूछेगा कि वायु के, वायु के सापेक्ष दिया रहेगा और उसके विपरीत पूछेगा, यानी कि वायु के सापेक्ष आपका कांच का दिया है और पूछ रहा है कांच के सापेक्ष वायु का, तो यदि उल्टा पूछ रहा है तो उल्टा कर देंगे। ओके, तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपका स्क्रीन पर दे रखा हुआ है, बोल रहा है कि जब एक दंड चुंबक की का उत्तरी ध्रुव दक्षिण की ओर निर्देशित हो होता है तथा दक्षिणी ध्रुव उत्तर की ओर निर्देशित होता है तो तब उदासीन बिंदु होगा। मान लीजिए ये पूछ बोल क्या रहा है कि ये आपका यदि चुंबक हो गया, ये चुंबक हो गया और ये आपका नॉर्थ पोल हो गया, ये नॉर्थ पोल और ये आपका साउथ पोल हो गया। अब ये साउथ पोल जो है यदि इस तरह घूमकर इधर उत्तर की ओर आ जाए और उत्तर वाला जो है, उत्तर नॉर्थ पोल जो है, नॉर्थ पोल जो है वो आपका साउथ की तरफ आ जाए तो उदासीन बिंदु क्या होगा? तो उदासीन बिंदु ऑप्शन नंबर यदि देखा जाए तो चुंबकीय अक्ष पर ही होगा। तो यानी कि उदासीन बिंदु यानी कि दोनों तरफ प्रतिकर्षण दबा कर लगेगा और कहाँ लगेगा, ये चुंबकीय अक्ष पर, ये बीच में लगेगा। तो ये जो है option number A is correct answer for this question हो जाएगा।
तो ऑप्शन नंबर ए ही आपको इस क्वेश्चन का आंसर देना है। ओके, तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन जो है आपका फोर्थ नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि एक 60 वाट का के बल्ब में 0.5 एम्पियर की धारा बहती है, एक घंटे में इससे गुजरने वाला कुल आवेश क्या होगा। तो कुल आवेश यानी कि आवेश इक्वल टू क्यू, क्यू का मान पूछ रहा है। तो क्यू इक्वल टू क्या होता है आपका आई टी होता है। तो आई का मान यहाँ पे दिए रखा हुआ है, बना लेते हैं इसको। आपका आवेश दे रखा है, आवेश को कैसे सूचित किया जाता है, क्यू से। Q equal to I T, I T. तो आई का मान दे रखा हुआ है, कितना दे रखा हुआ है, 60 दे रखा हुआ है। कितना दे रखा हुआ है, 60 दे रखा हुआ है। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं आई का मान 60 वाट दे रखा हुआ है। और जो है आपका साठ वाट नहीं, सॉरी दोस्तों, यहाँ पे आई का मान जो है 0.5 एम्पियर दे रखा हुआ है। वाट तो आपको शक्ति दे रखा हुआ है ना, तो उससे कोई मतलब नहीं है। आपका 0.5 दे रखा हुआ है यहाँ पे एम्पियर यानी कि धारा का मान, तो 0.5 हो गया। और उसके बाद जो है आपका क्या दे रखा, दे रखा हुआ है, एक घंटे में इसे गुजरने वाली आवेश ज्ञात करना है। तो ये जो है आपका एम्पियर है, धारा का मान हो गया। और उसके बाद समय दे रखा हुआ है एक घंटा, तो एक घंटा का मतलब क्या, आपको इसको क्या करना होगा, घंटा को मिनट में चेंज करना होगा। सॉरी दोस्तों, मिनट में नहीं, इसको सेकेंड में चेंज करना होगा। घंटा में दे रखा हुआ है तो एक घंटा में साठ मिनट, तो एक सेकेंड में कितना हो जाएगा, साठ गुने साठ हो जाएगा। तो इस तरह साठ गुने साठ कर देंगे। टी की जगह पर क्या लिखेंगे, साठ गुने साठ। क्यों लिखेंगे साठ गुने साठ, क्योंकि ये जो है आपका आ, ये आपका घंटा में दे रखा हुआ है और इसको आपको सेकंड में चेंज करना है। तो सेकंड में चेंज करने के लिए साठ गुने साठ लिखेंगे। अब गुना करेंगे तो छः एक छत्तीस, तो छत्तीस सौ हो जाएगा। और इसमें गुना करना है जीरो पॉइंट फाइव से, तो जब इसमें जीरो पॉइंट फाइव से गुना कीजिएगा कितना आ जाएगा आपका अठारह सौ कूलम जो है आपका सही उत्तर के रूप में आएगा और यही आपका राइट आंसर होगा। ऑप्शन देख लेते हैं, ऑप्शन देखें, हाँ ऑप्शन नंबर जो है, ऑप्शन नंबर डी जो है करेक्ट आंसर होगा, यही आपका राइट आंसर होगा। अठारह सौ coulomb is the right answer for this question हो जाएगा। तो यहाँ पे कुछ भी नहीं करना था, आवेश का मान पूछ रहा था तो आवेश इक्वल टू आई टी होता है, तो एम्पियर यानी कि धारा का मान दे रखा हुआ है जीरो पॉइंट फाइव और साठ वाट जो दे रखा है उसे कोई मतलब ही नहीं है, जीरो पॉइंट फाइव और एक घंटा तक चलाना है तो एक घंटा है उसको पहले हमको सेकंड में चेंज करना होगा। तो सेकंड में चेंज करने के लिए क्या करेंगे, साठ में साठ से मल्टीप्लाई करेंगे। क्यों, क्योंकि वो जो है पहले मिनट में चेंज होगा तो मिनट में साठ मिनट, एक घंटा में साठ मिनट, फिर मिनट को सेकंड में चेंज करेंगे तो एक मिनट में साठ सेकंड, तो इसलिए साठ से गुना करना पड़ा। तो इस तरह जो है आपका अठारह सौ coulomb is the right answer for this question करके आ जाएगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। अगला क्वेश्चन जो है आपका स्क्रीन पर देख सकते हैं।
एक प्रकाश किरण बोल रहा है, पाँच नंबर क्वेश्चन, एक प्रकाश किरण की आवृत्ति छः गुने दस के पावर चौदह हर्ट्ज है, जब यह 1.5 अपवर्तनांक के माध्यम में संचरण करती है तब इसकी आवृत्ति होगी। अब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा ये डीमोट जो है आकर्षित करने वाला क्वेश्चन है, थोड़ा सा इधर उधर करके दे रहा, दे रखा हुआ है। यहाँ पे क्या पूछ रहा है आपका, एक प्रकाश किरण की आवृत्ति जो है आपका छः गुने दस के पावर चौदह हर्ट्ज दे रखा हुआ है। आप बोल रहे हैं कि जब यह अपवर्तना यह एक पॉइंट फाइव अपवर्तनांक के माध्यम से संचरण करती है, यानी कि जाती है, यानी कि एक माध्यम है जिसका अपवर्तनांक वन पॉइंट फाइव है, 1.5 अपवर्तनांक का एक माध्यम है, और इस जो है किरण को उस माध्यम से गुजारा जाएगा तो वो उसका आवृत्ति पर क्या प्रभाव पड़ेगा, उसका आवृत्ति कितना हो जाएगा, ये पूछ रहा है। और आपको याद होना चाहिए कि आवृत्ति जब कोई भी प्रकाश वगैरह जो है किरण है यदि किसी एक माध्यम से दूसरे माध्यम में प्रवेश करेगी तो सब कुछ चेंज होगा, लेकिन आवृत्ति में कोनो चेंज नहीं होगा। तो यहाँ पे आवृत्ति जो है नॉट यानी कि अपरिवर्तित रहेगा, यहाँ पे चेंज चेंजेबल नहीं रहेगा। तो यहाँ पे ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन में जो है ए नंबर ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर होगा। क्यों? क्योंकि ये छः गुणे दस के पावर चौदह हटर जो है इतना ही रहेगा, इसका आवृत्ति बदलेगा नहीं। वो चाहे कितना भी अपवर्तनांक है, चाहे हीरा ही क्यों ना हो, हीरा के माध्यम से भी गुजरेगा तो उसका आवृत्ति में चेंजिंग नहीं होगा। तरंग दैर्ध्य, अपवर्त उसका जो है लंबाई या वेधन क्षमता, इस समय जो चेंजिंग है वो होगा, लेकिन आवृत्ति में कभी भी चेंजिंग नहीं होता है। तो इसको आपको याद रखना है। तो ये ऑप्शन नंबर ए ही जो है आपका सही उत्तर होगा, जो है वही रहेगा। छः नंबर क्वेश्चन देखते रहे हैं तो छः नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि एक पिंड का आवेश, एक पिंड का आवेश 80 माइक्रोकूलम है, इसमें अतिरिक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होगी? तो 80 माइक्रोकूलम, यहाँ पे थोड़ा सा जो है कुछ नहीं है इस क्वेश्चन में भी। क्या बोल रहा है कि अब माइनस अस्सी माइक्रोकुलम, तो माइक्रोकुलम यानी कि दस गुना सॉरी दस के पावर माइनस छः, ये क्या रखा हुआ है, कुलम में दे रखा हुआ है। ओके, तो ये माइक्रो कुलम में दे रखा था तो उसको माइक्रो को हम लोग हटा दिए तो क्या हो गया, दस के पावर माइनस छः। एक माइक्रो बराबर क्या होता है, दस के पावर माइनस छः होता है, इसलिए हम दस के पावर माइनस छः से इसमें मल्टीप्लाई कर दिए। अभी पूछ रहा है कि इसमें अतिरिक्त इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होगी, तो इलेक्ट्रॉन की संख्या पूछ रहा है, यानी कि इलेक्ट्रॉन की संख्या इसमें से फाइंड आउट करना है कि इसमें इलेक्ट्रॉन कितना होगा। तो कितना कैसे कैसे फाइंड आउट करेंगे, आ, एक इलेक्ट्रॉन में कितना होता है coulomb, one point six into ten to the power minus nineteen होते हैं कुलम। एक इलेक्ट्रॉन में कितने coulomb, one point six into ten to the power minus nineteen coulomb होते हैं। तो इतना कुलम में कितना इलेक्ट्रॉन, ये भी माइनस में रहेगा, क्यों? क्योंकि इलेक्ट्रॉन का जो आवेश होता है हमेशा माइनस में होता है, इसलिए इसको भी माइनस में रखेंगे। तो ये माइनस और ये माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा, आ, इसको कैंसिल आउट करेंगे तो ये आपका और कितना हो जाएगा, ये आप जीरो बैठा दीजिए, एक दशमलव कैंसिल आउट कर दीजिए, तो क्या हो जाएगा, ये सोलह पच्चीस अस्सी यानी कि पचास हो गया। और उसके बाद ये माइनस नाइनटीन है, ऊपर जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस नाइनटीन, तो प्लस नाइनटीन होगा तो क्या हो जाएगा, माइनस छः और प्लस नौ कितना हो जाएगा, दस का पावर थर्टीन हो जाएगा, दस का पावर थर्टीन हो गया। अब यहाँ पे देखिए ये जो है पाँच पचास है, तो पचास को कैसे लिख सकते हैं, फाइव का पावर जीरो लिखेंगे तो ये इधर दस के पावर एक से गुना करना पड़ेगा ना जी, तो ये जो है एक क्या हो जाएगा, इसमें आके जुड़ जाएगा तो यहाँ पे चार हो जाएगा, यानी कि पाँच का गुना दो दस का पावर जो है आपका चौदह जो है सही उत्तर के रूप में आएगा। यदि ऑप्शन की बात करें तो option number C is correct answer for this question आ गया होगा। तो इसको थोड़ा सा एक बार और समझ लेते हैं। आपको दे रखा हुआ था कि 80 माइक्रो कूलम, तो माइक्रो मतलब 10 के पावर माइनस छः, तो उसमें माइनस छः से गुना कर दिए। अब मतलब माइक्रो में दिया रहा है तो उसको सिर्फ कूलम में चेंज करें, सिर्फ कूलम में क्यों चेंज करें, क्योंकि आपको जो इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन में कूलम का मान होता है, वो आपको कूलम में मालूम, कूलम में दिया है या कूलम में रहता है, तो उस तरह आपको कोई दिक्कत वगैरह नहीं होगा। इसलिए हम लोग इसको जो है माइक्रो को कूलम में चेंज कर दिए, तो अस्सी गुने दस के पावर माइनस छः हो गया, और ये जो है आपका बटा में एक दशमलव छः गुने दस के पावर माइनस नाइनटीन कूलम होता है एक इलेक्ट्रॉन में। ओके, एक इलेक्ट्रॉन आवेश में इतना कूलम होता है, तो इसलिए भाग कर दिए तो जो आया वो आपका इतना जो है इसमें जो है इलेक्ट्रॉनों के जो इलेक्ट्रॉन जो होंगे इतना होंगे, इतना कूलम के रूप में होंगे। तो ये आपका पाँच गुने दस के पावर अठारह और दस के पावर चौदह जो है सही उत्तर होगा, और ये क्वेश्चन इसी तरह बनेगा। आई होप कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि एक लिफ्ट का द्रव्यमान 500 केजी है, लिफ्ट के बल में तनाव क्या होगा जब यह 2 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर के त्वरण से ऊपर की ओर जा रही है। तो इस क्वेश्चन को कैसे बनाएंगे, थोड़ा सा इसको मिटा लेते हैं। तो दोस्तों इस क्वेश्चन में जो है आपको तनाव पूछ रहा है, यानी कि जो है आपका लिफ्ट एक है, लिफ्ट में 500 केजी का वजन का एक कोई चीज़ रखा हुआ है और वो जो है 2 मीटर पर सेकंड की वेग से ऊपर की ओर जा रही है। तो लिफ्ट का जो तनाव है, वो रस्सी द्वारा जो तनाव होता है, वो तनाव आपका कितना होगा वो आपको फाइंड आउट करना है। तो आपको याद होगा कि तनाव यानी कि टेंशन बराबर क्या होता है, यहाँ पे लिफ्ट के लिए m into G plus A होता है, यानी कि m for mass, G for gravitational acceleration यानी कि गुरुत्व त्वरण, और ए फॉर एक्सेलरेशन। तो यहाँ पे m for मास यानी कि द्रव्यमान आपको दे रखा हुआ है कितना, 500, तो 500 हो गया। और g for gravitational acceleration का मान क्या होता है, 9.8 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर, तो यहाँ पे 9.8 लिख देंगे। आप प्लस में ए एक्सेलरेशन जो है आपके आपके लिए एक्सेलरेशन कितना था, दो के दो मीटर पर सेकेंड जो क्वेश्चन में दे रखा हुआ है, तो उसको दो लिख देंगे। ओके, अब यहाँ पे इसको आगे बढ़ाएंगे तो 500 गुना में क्या हो जाएगा, नाइन और टू इलेवन पॉइंट एट, तो इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा आपका, ये आप दशमलव कैंसिल कीजिएगा तो ये एक जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यह आपका क्या हो जाएगा, जीरो का जीरो और आठ पाँच चालीस और यहाँ पे ग्यारह पचे पचपन और पचपन चार उनसठ, यानी कि उनसठ सौ जो है आपका सही उत्तर आएगा, उनसठ सौ न्यूटन जो है यही आपका राइट आंसर होगा। और ऑप्शन की बात करें तो option number C is correct answer for this question हो जाएगा। ओके, तो आई होप कि आपको ये भी क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपका एट नंबर स्क्रीन पर क्वेश्चन आप देख पा रहे होंगे, क्या बोल रहा है, आ, बोल रहा है ये परम शून्य ताप होता है, यानी परम शून्य ताप क्या होता है, कितना होता है, कितना डिग्री सेल्सियस पर परम शून्य ताप, यानी कि उससे जो है और कम ताप हो ही नहीं सकता है, ये आपसे पूछ रहा है। तो जो है परम शून्य ताप का मान जो होता है एक माइनस दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस होता है। और एक यदि आपको यही ऑप्शन में दे रखा हुआ है तो आप इसको मारिएगा, अगर नहीं दे रखा हुआ है तो आप क्या मारिएगा, जीरो केल्विन मारिएगा। तो आपको ऑप्शन में दे रखा हुआ है कि प्लस में दो सौ तिहत्तर, डी नंबर ऑप्शन देखिएगा तो प्लस में दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस दे रखा हुआ है, लेकिन ऑप्शन नंबर बी में जो है जीरो केल्विन दे रखा हुआ है। तो यहाँ पे स्टूडेंट क्या करेंगे, डी नंबर ऑप्शन जो है फटाक फटाक मार देंगे। तो इस तरह जो है कैंसिल जो है आपका सही उत्तर नहीं होगा, वो आपका गलत हो जाएगा। यहाँ पे राइट आंसर क्या होगा, zero kelvin. Option number B is correct answer for this question हो जाएगा। ओके, तो ऑप्शन नंबर बी ही आपको एग्जाम में इस तरह का क्वेश्चन आए तो आप मारिएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, बोल रहा है कि रॉकेट किस सिद्धांत पर कार्य करता है। रॉकेट जो उड़ता है वायुमंडल में वो किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो रॉकेट जो है आपका संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर कार्य करता है। लेकिन ऑप्शन देखें ना तो ऑप्शन में संवेग संरक्षण कहीं नहीं दे रहा है, कहीं भी नहीं दे रहा है। पहला है ऊर्जा संरक्षण, दो नंबर ऑप्शन है द्रव्यमान संरक्षण, तीन नंबर ऑप्शन दे रहा है रेखीय संवेग संरक्षण और चार नंबर दे रखा है कोणीय संवेग संरक्षण। तो जो आपका रॉकेट होता है वो रेखा की तरह ना ऐसे गति करता है, तो वो आपका रेखीय संवेग संरक्षण जो है option number C correct answer होगा और इसी को आपको एग्जाम में आंसर के रूप में पिक करना होगा। है ओके, तो यहाँ पे नौ नंबर का जो है ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। टेन नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि न्यूटन का गति का प्रथम नियम दर्शाता है क्या, यानी कि न्यूटन का गति के प्रथम नियम जो है वो उसके द्वारा क्या दर्शा, क्या मिलता है आपको। तो यह ऑप्शन देखा देखा जाए तो ऑप्शन बोल रहा है कि ऊर्जा को, ऊर्जा को दर्शाता है, कार्य को दर्शाता है, जड़त्व को दर्शाता है, जड़त्व आघूर्ण को दर्शाता है। तो आपको याद होगा कि आपका जो है फर्स्ट लॉ में ही आपको जड़त्व के बारे में बताया गया है। न्यूटन फर्स्ट लॉ में ही आपको जड़त्व के बारे में बताया गया है कि कोई भी वस्तु गतिमान है तो वो गतिमान ही रहेगी, गतिशील अवस्था में ही रहेगी जब तक कि आप उस पर कोई बाह्य अंतराणविक या आप कोई भी बाह्य असंतुलित बल न लगाए। जब तक आप असंतुलित बल उस पर नहीं लगाएंगे तब तक वो वस्तु जो है गतिमान यानी गतिशील में है तो गतिशील रहेगी, या बैठी है या विराम में है तो विराम में रहेगी, जब तक वो उस पर कोई बाह्य बल ना लगे। जब तक आप ढकेलिएगा तब तक वो नहीं ढकेले, तब तक वो नहीं चलेगी, और जब तक आप चलती हुई वस्तु को रोकिएगा नहीं तब तक वो नहीं रुकेगी। तो यही आपका, और यही आपका जड़त्व का भी नियम होता है। तो इसलिए ऑप्शन नंबर सी जो है आपका सही उत्तर होगा, इसी को आपको एग्जाम में आंसर पिक करना होगा। ओके, तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। आपका अगला क्वेश्चन जो है बोल रहा है इलेवेंथ नंबर क्वेश्चन, वेग परिवर्तन की दर को कहते हैं। वेग में परिवर्तन, तो आपको डिफिनेशन याद है, ये सिर्फ डिफिनेशन दे रखा हुआ है कि वेग में परिवर्तन की दर को क्या कहते हैं। तो जब भी आपके से पूछ लेना परिवर्तन, तब उसके बाटा में टी डाल दीजिए। तो कराची में परिवर्तन, वेग में तो भी और बाटा टी। अब बताइए कि हाँ we by T जो है किसका फॉर्मूला होता है? वेग में परिवर्तन, वेग बटा समय किसका फॉर्मूला होता है? त्वरण का। तो वेग में परिवर्तन को क्या कहते हैं हम लोग? त्वरण कहते हैं, एक्सेलरेशन कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर जो है डी नंबर सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पे। ओके, और इसी को एग्जाम में आपको आंसर पिक करना होगा। चलिए अगले क्वेश्चन ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन में पूछ रहा है क्या कि किस रंग का प्रकीर्णन सबसे अधिक होता है। तो सबसे अधिक प्रकीर्णन किस रंग का होता है? तो प्रकीर्णन जब पूछे ना, तो ये हम कहिए से आपको बताते आ रहे हैं कि जब प्रकीर्णन पूछे तो सबसे जो है आपका नीचा वाला सही उत्तर होगा, यानी कि आपका जो है, हाँ इसको थोड़ा मिटा लेते हैं, जो आपका प्रिज्म होता है, ये प्रिज्म से जो प्रकाश है ये सात वो निकलती है ना, सात को, तो इसमें वीबग्योर भी और सबसे ऊपर लाल यानी कि रेड, वीबग्योर इसको कहा जाता है, वीबग्योर या बैजानी ह पीना वाला कहिए, इस तरह भी आप कह सकते हैं। ओके, तो हम क्या बता रहे थे कि यहाँ पे जो है आपका जो सबसे नीचा रहेगा वो आपका सबसे अधिक प्रकीर्णन वाला होगा, यानी कि बैगनी रंग का सबसे प्रकीर्णन अधिक ज्यादा होता है। और यदि बात करें कि सबसे कम प्रकीर्णन किसका होता है तो वो आपका रेड यानी लाल रंग का। और यदि तरंग दैर्घ्य की बात यदि आ जाए तो सबसे अधिक तरंग दैर्घ्य जो होगा वो आपका लाल रंग का होगा, और ये जो है आपका बैगनी रंग का सबसे कम तरंग दैर्घ्य होगा। तो ये इसमें जो है थोड़ा सा अपोजिट रूल लगता है, यानी कि यदि तरंग दैर्घ्य पूछे तो सबसे नीचे वाला सबसे कम और सबसे ऊपर वाला सबसे अधिक, और प्रकीर्णन पूछे तो सबसे ऊपर वाला सबसे अधिक और सबसे नीचे वाला सबसे कम। तो I hope कि आप समझ रहे होंगे। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, क्या बोल रहा है कि चार डायोप्टर क्षमता वाले लेंस की फोकस दूरी क्या होगी, ये आपका बताना है। लेंस की फोकस दूरी ज्ञात करना है, और ये आपका जो है प्लस फोर डी दे रखा हुआ है, तो प्लस दे रखा है तो वो आपका प्लस में ही सही उत्तर होगा। तो यहाँ पे आपका लेंस की क्षमता का यदि सूत्र बताएं हैं तो लेंस की क्षमता का सूत्र क्या होता है आपका, P equal to one by F होता है ना, तो P equal to one by F यानी कि आपका P दे रखा हुआ है फोर डाइएप्टर और वन बाई एफ, और एफ फाइंड आउट करना है तो तीसरा तिरछी इसको मल्टीप्लाई कर लीजिए, ये इधर एफ चला जाएगा तो एफ इधर आएगा तो वन का अपोजिट क्या हो जाएगा आपका फोर हो जाएगा। अब ये जो है आपका मीटर में रहता हुआ है, इसको सेंटीमीटर में चेंज कर लीजिए तो चार से कैंसिल आउट कीजिएगा तो कितना हो जाएगा पच्चीस सेंटीमीटर आएगा। और ये पच्चीस सेंटीमीटर ऑप्शन नंबर जो है आपका कितना में दे रखा हुआ है, ऑप्शन नंबर सी सी में रखा दे रखा हुआ है, तो यहाँ पे option number C is correct answer for this question हो जाएगा। और यहाँ पे ये जो ऑप्शन नंबर सी जो दे रखा हुआ है ये मीटर में दे रखा हुआ है, तो जब मीटर में दे रखा हुआ है ना तो इसको मीटर में ही रहने दे, देंगे तो क्या होगा, यहाँ पे यदि आप दशमलव बैठाइएगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा दो पाँच, यानी कि ये आपका सेंटीमीटर में कहिए तो पच्चीस सेंटीमीटर और मीटर में कहिए तो zero point two five metre हो जाएगा। तो इस तरह आप इसको बता सकते हैं आंसर के रूप में। तो यहाँ पे मीटर में पूछ रहा है तो इसलिए आपका ऑप्शन नंबर सी ही सही उत्तर होगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपका फोर्टीन नंबर क्वेश्चन जो है बोल रहा है कि अवतल लेंस से बने प्रतिबिंब का आवर्धन सदैव होता है। तो अवतल लेंस से तो ये जो है आपका इसका आवर्धन सदैव जो है एक से कम होता होता है। तो इसलिए ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर ए जो है सही उत्तर होगा। एक से कम जो है अवतल लेंस में हो जाएगा और उत्तल पूछेगा तो एक से अधिक हो जाएगा, उत्तल में एक से अधिक, अवतल में एक से कम। ओके, तो चलिए अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि बल का एसआई मात्रा क्या होता है। तो बल यानी कि आपका न्यूटन, न्यूटन जो आपका एसआई यूनिट होता है वो आपका तो न्यूटन हो भी करता है, लेकिन ऑप्शन में देखें तो वो आपका न्यूटन नहीं दे रखा हुआ है, वो जो है आपको उसको थोड़ा सा और डीपली में करके दे रखा हुआ है, उसको जो है उसके मान को फाइंड आउट करके रखा दे रखा हुआ है। तो यदि बल की बात करें तो बल बराबर क्या होता है, यानी कि फोर्स बराबर एफ इक्वल टू आपका क्या होता है, एम ए होता है। तो एम मतलब द्रव्यमान, द्रव्यमान मतलब के जी, ओके, और ए मतलब एक्सेलरेशन, एक्सेलरेशन मतलब वेग में परिवर्तन, तो वेग में एक्सेलरेशन का क्या होता है आपका मीटर पर सेकेंड होता है। तो इसका पूरा का जो है एसआई यूनिट क्या हो जाएगा, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर होता है, तो केजी मीटर पर सेकेंड स्क्वायर हो जाएगा। तो ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर जो है KG metre per second square option number A जो है सही उत्तर हो जाएगा। ओके, तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, बोल रहा है क्या आ, किसी वस्तु का जड़त्व निर्भर करता है। तो किसी कोई भी वस्तु का जड़त्व जो है आपका द्रव्यमान पर निर्भर करता है। यदि आप पढ़े होंगे न्यूटन्स लॉ में तो उसमें अच्छी तरह से बताया गया है कि जिस जिस तरह का द्रव्यमान होगा उतना ही उसका जड़त्व जो है क्रिएट करेगा, यानी कि जड़त्व जो है आपका द्रव्यमान पर निर्भर करता है, इसको आपको याद रखना है। तो ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। ओके, तो चलिए अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन बोल रहा है कि यदि गति करने के लिए स्वतंत्र एक केजी द्रव्यमान की किसी वस्तु पर एक न्यूटन बल लगाया जाता है तो वह गति करेगी, यानी कि गति आपको यहाँ पे ज्ञात करना है, गति करेगी। ये आपको यहाँ पे गति लिख कर थोड़ा सा ध्यान को इधर उधर भटका दे रखा दिया दे रखा हुआ है, लेकिन यहाँ पे आपको फाइंड जो करना है त्वरण ही फाइंड करना है, यानी कि गति का मतलब आप यहाँ पे त्वरण समझिए। क्या समझिए? त्वरण, यानी कि एफ इक्वल टू आपका क्या दे रखा होता है, एम ए होता है। तो F equal to M A M A होता है, तो आपको यहाँ पे दे रखा हुआ है क्या, एफ इक्वल टू आपको एफ इक्वल टू दे रखा हुआ है वन न्यूटन, और इधर में क्या दे रखा हुआ है के जी, यानी कि द्रव्यमान दे रखा हुआ है एक के जी, और उसके बाद एक्सेलरेशन नहीं दे रखा हुआ है, यानी कि एक्सेलरेशन का मतलब गति पूछ रहा है, तो इसलिए आप एक्सेलरेशन ज्ञात कीजिए। तो जब एक्सेलरेशन ज्ञात कीजिएगा तो गुना में इधर आएगा तो भाग में आ जाएगा, तो वन बाई वन, और यहाँ पे एक्सेलरेशन का क्या होता है सिंबल, ऐसा unit metre per second square, तो मीटर पर सेकेंड स्क्वायर यानी कि एक मीटर पर सेकेंड स्क्वायर जो है यहाँ पे आपका सही उत्तर के रूप में आएगा। और बात करें तो यहाँ पे त्वरण से option number C is correct answer for this question हो जाएगा, एक मीटर पर सेकेंड स्क्वायर त्वरण से। ओके, तो इस तरह जो है ऑप्शन नंबर सी जो है सही उत्तर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, एटीन नंबर क्वेश्चन बोल रहा है कि सौर सेल सौर ऊर्जा को किस ऊर्जा में रूपांतरित करता है। तो सौर सेल सूर्य का प्रकाश से आने वाला जो सौर सेल होता है वो सौर ऊर्जा को किस रूप में जो है आपका वो रूपांतरित करता है। तो एक, एक है आपका एक नंबर ऑप्शन विद्युत ऊर्जा में, दो नंबर ऑप्शन है गतिज ऊर्जा में, तीन नंबर ऑप्शन है यांत्रिक ऊर्जा में, और चार नंबर ऑप्शन है तापीय ऊर्जा में। तो सौर सेल जो होता है वो आप यदि सोलर वगैरह लगाते होंगे आपके गांव, गांव के या अगल बगल में आपको लगा होगा सोलर, तो वो सूर्य का प्रकाश जो आता है वो क्या करता है, वो कन्वर्ट कर कर सूर्य को प्रकाश को आपको कन्वर्ट करके क्या क्या चीज़ के रूप में देता है, विद्युत ऊर्जा के रूप में देते हैं। आप मोबाइल वगैरह चार्ज करते हैं या बैटरी वगैरह चार्ज करते हैं तो विद्युत ऊर्जा ही ना होगा, तो वो किसमें रूपांतरित कर रहा है, विद्युत ऊर्जा में। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए जो है सही उत्तर होगा, विद्युत ऊर्जा is correct answer for this question हो जाएगा। ओके, तो आई होप कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। चलिए 19 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। तो 19 नंबर क्वेश्चन बोल रहा है कि किसी गोलीय दर्पण की फोकस दूरी तथा उसकी वक्रता त्रिज्या के संबंध में, त्रिज्या में संबंध क्या होता है। यानी कि आपका एफ और जो सी वक्रता त्रिज्या, त्रिज्या होती है जिसे आर डिनोट करते हैं, तो इसके बीच में क्या फॉर्म जो है आपका संबंध होता है। तो इसके बीच में संबंध क्या होता है आपका, एफ बराबर इस वक्रता त्रिज्या की आधी होती है, वक्रता त्रिज्या की आधी होती है, या आर बराबर आपका एफ जो है एफ का दोगुना होता है। तो इसमें देखिए तो ये और ये, इन दोनों में से कोई दो ऑप्शन में से कोई एक दे रखा हुआ होगा। ऑप्शन जो देखेंगे तो ऑप्शन नंबर ए में दे, दे रखा हुआ है F equal to R by two, और यही जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा। बी नंबर ऑप्शन देखेंगे तो R equal to F by two, यानी कि फोकस दूरी का भी जो आधा बोल रहा है, तो ये कतई नहीं होगा। और F equal to two R यानी कि दो गुना बोल रहा है वक्रता त्रिज्या के बराबर जो है, वक्रता त्रिज्या के दो गुना के बराबर फोकस दूरी पूछ रहा है, तो ये भी गलत है। डी नंबर भी ऑप्शन गलत है, एफ बराबर आर कभी भी नहीं होगा, ऑप्शन नंबर ए ही जो है आपका सही उत्तर होगा। ओके, तो चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बोल रहा है कि एक एंगस्ट्रॉन, इसको एंगस्ट्रॉन बोलेंगे, जो आपको दिख रहा होगा ए के रूप में, वन ए के पावर यहाँ पे जीरो के रूप में लिख रहा होगा ना, उसको एंगस्ट्रॉन पढ़ेंगे। यानी कि एक एंगस्ट्रॉन बराबर कितना होता है, एक एंगस्ट्रॉन का मान क्या होता है, तो एक एंगस्ट्रॉन का जो मान होता है वो आपका टेन का पावर माइनस टेन होता है। एक एंगस्ट्रॉन बराबर क्या होता है, दस के पावर माइनस दस मीटर होता है। Option number A is correct answer for this question हो जाएगा। तो आई होप कि आपको ये भी क्वेश्चन क्लियर हो गया होगा। इसको आपको याद रखना है, एक एंगस्ट्रॉन में कितना होता है, दस के पावर माइनस दस। यदि माइक्रो में पूछेगा तो माइक्रो में अभी हमने इसके पहले क्वेश्चन में चर्चा किया था, माइक्रो बराबर क्या होगा था, दस के पावर माइनस छः। नाइक्रो, नाइक्रोम में बोलेगा तो नाइक्रोम में दस के पावर माइनस नौ। फीको बोलेगा तो आपका दस के पावर माइनस पंद्रह, इस तरह होता है। ओके, तो इस तरह जो मान होते हैं एक दिन उसको भी हम लोग चर्चा में लाएंगे और उसको भी क्लियर कर लेंगे। ओके, तो ये जो है आपका एंगस्ट्रॉम पूछ रहा है तो दस के पावर माइनस दस मीटर हो जाएगा सही उत्तर। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। इक्कीस नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि एक अवतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या पंद्रह सेंटीमीटर, इसकी फोकस दूरी होगी। तो वक्रता त्रिज्या जो है आपका पंद्रह सेंटीमीटर दे रखा हुआ है, तो आपको फोकस दूरी जो है आपको फाइंड आउट करना है। तो अवतल दर्पण जो है यहाँ पे तो मान तो दे रखा हुआ है, लेकिन अधिकतर बच्चे जो है प्लस और माइनस के सिंबल में जो है गलती कर बैठते हैं, यानी कि अवतल दर्पण ये है। ओके, अब इसमें जो है आपका फोकस दूरी जो है वक्रता त्रिज्या जो दे रखा हुआ है पंद्रह सेंटीमीटर, ये आपका सी हो गया, और ये जो है आपका पंद्रह सेंटीमीटर दे रखा हुआ है। आपको एफ यहाँ पे फाइंड आउट करना है, तो एफ जो होता है ये सी का आधा होता है, आप जानते हैं। तो सी का आधा यानी कि पंद्रह का आधा जो है आपका क्या हो जाएगा, साढ़े सात तो हो ही करेगा, लेकिन लेकिन साढ़े सात तो होगा, लेकिन प्लस में होगा कि माइनस में होगा। तो आप यदि आप लेंस सूत्र या आप लेंस सूत्र वगैरह नहीं, आप यदि अवतल दर्पण बढ़िया से पढ़े होंगे तो उसमें जो है आपका इस अवतल दर्पण के सामने जो भी ये एफ और सी जो है ये सब रहते हैं, ये सारे का सिंबल क्या होता है, माइनस में होता है। तो इसलिए ये क्या हो जाएगा आपका माइनस। ये क्या है आपके ऑपोजिट में है, इस इधर नहीं है, इसलिए यदि इधर रहते तो प्लस में रहते, लेकिन इधर है विपरीत में है, इसलिए क्या हो गया माइनस में हो गया। तो सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर जो है ऑप्शन नंबर बी माइनस वाला जो है सिंबल सही उत्तर होगा। ओके, तो आई होप कि आपको माइनस और प्लस में कन्फ्यूजन अब नहीं क्रिएट होगा, आप समझ गए होंगे।
तो दोस्तों यदि अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, बोल रहा है ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से प्रकाश की कौन सी परिघटनाएं इंद्रधनुष के बनने में सम्मिलित है। तो इंद्रधनुष के बनने में जो है आपका ऑप्शन नंबर ए में दे रखा हुआ है परावर्तन अपवर्तन विक्षेपण, बी नंबर देख लेते हैं अपवर्तन विक्षेपण तथा पूर्ण आंतरिक परावर्तन, तीन नंबर जो है अपवर्तन विक्षेपण आंतरिक परावर्तन, उसके बाद डी नंबर दे रखा हुआ है विक्षेपण प्रकीर्णन तथा पूर्ण आंतरिक परावर्तन। तो जब आपका इंद्रधनुष जो बनता है ना वो आपका सूर्य का ऑपोजिट बनता है, यदि सूर्य इधर रहेगा तो उधर इंद्रधनुष बनेगा, इधर रहेगा तो उधर इंद्रधनुष बनेगा। ओके, तो ये जो है आपका ऑपोजिट में बनता है और इसमें जो कार्य होता है वो अपवर्तन विक्षेपण तथा आंतरिक परावर्तन के कारण होता है। ऑप्शन नंबर जो सी है वही सही उत्तर होगा, अपवर्तन विक्षेपण और पूर्ण आंतरिक परावर्तन जो है इसको याद रखना है, पर अपवर्तन विक्षेपण और पूर्ण आंतरिक परावर्तन। ओके, तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। इसका जो है सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर सी जो। ओके, अगला क्वेश्चन देख रहे हैं तो देखेंगे तो अगला क्वेश्चन जो है रेखीय प्रसार गुणांक का मात्रक पूछा है, तो इसका जो सही उत्तर हो जाएगा आपका C number option centigrade minus one, यानी कि सी का पावर माइनस वन जो है आपका सही उत्तर होगा। इसी को आपको एग्जाम में आंसर के रूप में पिक करना होगा। तो दोस्तों यदि यहाँ पे अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला question twenty fourth number question बोल रहा है कि एक विद्युत बल्ब 12 वोल्ट 60 वाट अंकित है, यानी कि विद्युत बल्ब पर 12 वोल्ट और 60 वाट जो है अंकित है, तो इसमें धारा होगी, तो धारा का मान ज्ञात करना है। तो धारा विद्युत धारा बराबर क्या होता है, आप यदि आप प्रतिरोध ओम का नियम पढ़े होंगे तो उसमें जो है आपका ये बात, बात बताया गया है कि विद्युत धारा बराबर क्या बराबर क्या होता है, विभवांतर बटा प्रतिरोध। तो विभवांतर यानी कि यहाँ पे विभवांतर क्या दे रखा हुआ है, यहाँ पे विभवांतर आपका 60 वाट दे रखा हुआ है, 60 वाट के रूप में, और प्रतिरोध आपका 12 वोल्ट के रूप में दे रखा हुआ है, 12 वोल्ट प्रतिरोध है। तो यहाँ पे आप इसको कैंसिल आउट कर दीजिए कि बारह पचास साठ यानी कि 5 एम्पियर जो है आपका सही उत्तर के रूप में आएगा। और यदि ऑप्शन की बात करें तो option number D is correct answer for this question हो जाएगा। तो ये भी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट था और काफ़ी सिंपल भी था। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। अगला question twenty five number question आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, क्या बोल रहा है कि फ्यूज तार का गलनांक है। तो फ्यूज तार का गलनांक क्या होता है, आप फ्यूज तार का इस्तेमाल जो है आप अपने घरों में क्यों करते हैं, क्योंकि जो है यदि आपका घर के अंदर जो है कोई भी शॉर्ट वगैरह लगेगा तो सबसे पहले आपका फ्यूज जो है, फ्यूज का वायर जो है, फ्यूज का तार जो है वो कट जाएगा, और वो टूट जाएगा जब तो आपका ऑटोमेटिक जो है बिजली जो है ख़त्म हो जाएगा, बिजली कट जाएगा। और जब बिजली कट जाएगा कट जाएगा तो जो है जहाँ शॉर्ट सर्किट हुआ है, जहाँ शॉर्ट लगा है वहाँ पर आप बच सकते हैं, वहाँ पर कोई भी नुकसान नहीं होगा। तो आप फ्यूज तार का इस्तेमाल वहाँ पे काहे किए, काहे काहे वो पहले ही गल गया, वहाँ पे काहे नहीं गला, क्योंकि उसका निम्न गलनांक है।
गलनांक जो है सब बहुत कम है, इसलिए जो है वो आपका घर में शॉर्ट सर्किट हुआ, लेकिन जो है आपका बोर्ड के पास जो है फ्यूज जो तार था वो कट गया, वो कनेक्शन को काट दिया, वो टूट गया। टूट क्यों गया? क्योंकि उसका गलनांक कम था, वो पहले ही गल गया और सब वायर के गलने से पहले वो गल गया, जिसके कारण जो है विद्युत धारा भी रुक गई। और जब विद्युत धारा रुक गई तो जहाँ शॉर्ट सर्किट हो रहा था वो उसका भी हम लोग बचाव कर लिए। तो इसलिए हम लोग फ्यूज तार का उपयोग करते हैं अपने घरों में, ये भी आप इंपॉर्टेंट जान गए। और ये क्यों करते हैं? क्योंकि इसका गलनांक कम होता है और ये जल्दी जल्दी जो है टूट जाता है। अब जब जल्दी जल्दी टूट जाएगा तो जो है जहाँ पर जो शॉर्ट सर्किट हो रहा है वहाँ पे आप बचाव कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये पूछ रहा है कि फ्यूज तार का गलनांक है क्या होता है, तो वो आपका निम्न होता है, निम्न होता है इसलिए तो आप लगाते हैं कि वो जल्दी टूट जाएगा। ओके, तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। <clears throat> तो अगला question twenty six number question screen पर आप देख सकते हैं, बोल रहा है क्या, विद्युत सेल स्रोत है, यानी कि विद्युत सेल क्या है। तो विद्युत सेल ऑप्शन की बात करें तो विद्युत धारा का स्रोत है, बी नंबर ऑप्शन जो है विद्युत आवेश का स्रोत है, सी नंबर इलेक्ट्रॉन का स्रोत है और डी नंबर ऑप्शन बोल रहा है कि विद्युत ऊर्जा का स्रोत है। तो विद्युत सेल जो है आपका विद्युत धारा का स्रोत है। विद्युत सेल जो है आपका बैटरी जो है आप रेडियो में लगाते हैं, घड़ी में लगाते हैं, उसमें लगाते हैं, क्यों? क्योंकि वो विद्युत धारा जो है आपको देती है और विद्युत धारा के कारण ही आपका रेडियो चल जो है बजता है या घड़ी जो है आपका चलती है। तो ये आपका विद्युत धारा जो है सही उत्तर होगा, option number A is correct answer for this question हो जाएगा। तो आई होप कि आप हमारी बातों को समझ गए होंगे। चलिए ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि किसी पिंड का द्रव्यमान दोगुना तथा वेग आधा करने पर उसकी गतिज ऊर्जा हो जाएगी। यानी कि कोई भी पिंड है, इसको थोड़ा सा ये न्यूमेरिकल टाइप का है तो थोड़ा सा इसको बताना पड़ेगा। तो आपका पहले जो है आपका द्रव्यमान m है और उसके बाद जो है आपका वेग जो है आपका आ, वेग जो है v है। और बोल रहा है क्या कि पहले जब द्रव्यमान m है और अब अब जो तो द्रव्यमान इसको दोगुना कर दिया जाएगा, टू एम कर दिया जाएगा और वेग को आधा कर दिया जाएगा, यानी कि वन बाई टू भी कर दिया जाएगा, तो जो है परिवर्तन आएगा गतिज ऊर्जा में क्या परिवर्तन आएगा। तो गतिज ऊर्जा का फॉर्मूला क्या होता है, one by two M V square होता है। तो इस इसके लिए तो इतना ही हो गया, वन बाई टू एम है तो एम और वी है तो वी स्क्वायर। ओके, अब इसके लिए क्या हो जाएगा, वन बाई टू और एम के जगह पर टू एम रखेंगे तो two M into V square के जगह पर क्या रखेंगे, वन बाई टू का स्क्वायर, ये पूरा का होल स्क्वायर होगा, होगा ना। ओके, तो इस पूरा का होल स्क्वायर कर देंगे। आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये दो दो कैंसिल आउट हो जाएगा, एम एम सिर्फ बचेगा एम आई इंटू में वन बाई फोर बचेगा ना, यहाँ पे वन बाई फोर हो जाएगा और वी स्क्वायर। तो इसको क्या लिख सकते हैं, one by four M V square. तो यानी कि आपका पहले क्या था, आपका one by two M V square था, अब क्या हो गया one by four M V square हो गया। यानी कि पहले जितना था उसका अब क्या हो गया, आधा हो गया। तो जब ये परिवर्तित होगा, ये टू एम में परिवर्तित हो जाएगा और ये जब आधा हो जाएगा तो आपका गतिज ऊर्जा भी जो है आपका आधा हो जाएगी। ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन आप देख सकते हैं, ऑप्शन में क्या बोल रहा है, ऑप्शन नंबर ए जो है सही उत्तर होगा, आधी हो जाएगी। ओके, तो option number A is correct answer for this question हो जाएगा। इसके इसमें जो कन्फ्यूजन वगैरह होगा तो कमेंट बॉक्स में बोलिएगा, हम उसका जो है सोल्यूशन बताएंगे जरूर। ओके, तो दोस्तों यदि अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन 28 नंबर क्वेश्चन बोल रहा है कि किसी वस्तु की प्रतिरोधकता परिवर्तित नहीं होती है यदि, यानी कोई कोई भी वस्तु है उसका प्रतिरोधकता जो है परिवर्तित नहीं होगा कब, तो एक नंबर ऑप्शन बोल रहा है कि पदार्थ बदल जाता है, दो नंबर ऑप्शन बोल रहा है कि ताप बदल जाता है, सी नंबर ऑप्शन बोल रहा है कि प्रतिरोधक प्रतिरोधक का आकार बदल जाता है और डी नंबर बोल रहा है कि पदार्थ दोनों पदार्थ तथा ताप बदल जाते हैं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी जो है सही उत्तर होगा। प्रतिरोधक का आकार कोई भी हो, कितना भी हो, उसका प्रतिरोध कभी भी नहीं बदलेगा, यानी कि आकार पर जो है प्रतिरोध नहीं डिपेंड करता है। ओके, यानी कि आकार वाला जो सिंबल होगा वो नहीं आएगा यहाँ पे। तो ऑप्शन नंबर सी जो है सही उत्तर होगा, प्रतिरोधक का आकार बदल जाता है तो इसके कारण जो है आपका प्रतिरोधकता कोई में कोई परिवर्तन नहीं आती है। ओके, चलिए option number question number nine twenty nine देख लेते हैं। तो दोस्तों यदि अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर twenty nine number question screen पर देख सकते हैं, बोला है कि चंद्रमा का द्रव्यमान पृथ्वी के द्रव्यमान का लगभग वो एक बटा इक्यासी है, यानी कि जो है आपका पृथ्वी का द्रव्यमान जो है चंद्रमा के द्रव्यमान से इक्यासी गुना है, इतना समझ लीजिए। ओके, उसके बाद अब बोल रहा है कि यदि चंद्रमा पर पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल एफ है, चंद्रमा पर पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल एफ है तो पृथ्वी पर चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण बल कितना होगा? तो आप मेरे दोस्त बताइए, जब पृथ्वी पर चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण बल एफ है तो यहाँ जो है आपका इक्यासी गुना है, तो वो जो है इक्यासी से डिवाइड करने के लिए बोलेगा ना जी, क्यों? क्योंकि उसका जो है आपका ग्रेविटेशन गुरुत्व त्वरण जो है कम होता है, तो उसके अकॉर्डिंग जो है आपका ए नंबर ऑप्शन एफ बटा इक्यासी जो है सही उत्तर होगा। यानी कि पृथ्वी पर चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण बल, पृथ्वी पर चंद्रमा का गुरुत्वाकर्षण बल, यानी कि चंद्रमा द्वारा पृथ्वी पर कितना गुरुत्वाकर्षण बल लगाया जा रहा है, एफ बटा इक्यासी। ओके, तो option number A is correct answer for this question हो जाएगा। ओके, तो I hope कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और आज के इस सेशन के लास्ट क्वेश्चन जो है ये आपका क्या बोल रहा है कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, जी का अर्थ है, काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है। जी का अर्थ पूछ रहा है तो हमने पहले ही बताया था कि जी का अर्थ क्या होता है, गुरुत्व त्वरण। तो ऑप्शन देखते हैं, तो ऑप्शन नंबर ए बोल रहा है कि पृथ्वी का आकर्षण बल, दो नंबर बोल रहा है कि गुरुत्व, और उसके बाद सी नंबर ऑप्शन बोल रहा है कि गुरुत्वाकर्षण बल, और डी नंबर ऑप्शन जो बोल, बोल रहा है कि स्वतंत्र रूप से गिरती हुई वस्तु का त्वरण। तो ये जो है आपका स्वतंत्र रूप से गिरती हुई वस्तु का त्वरण, ऑप्शन नंबर डी जो है सही उत्तर होगा। तो ये जो है आपका polytechnic एंट्रेंस एग्जाम का फिजिक्स का सेशन था, जो 2018 में जो भी क्वेश्चन पूछे गए थे वो सारे 30 क्वेश्चन जो है हमने डिस्कस कर चुके। और ये आप 30 नंबर जो क्वेश्चन देखे आपको थोड़ा सा मॉडरेट लेवल का लगा, यानी कि जो है आपका कितना सिंपल क्वेश्चन था कि जी का मतलब क्या है, जी का मतलब क्या है, तो जी का मतलब गुरुत्व त्वरण, लेकिन आपको गुरुत्व त्वरण ऑप्शन में कहीं दिया ही नहीं है। तो यही होता है, आपको मालूम रहेगा लेकिन ऑप्शन में ऐसा ऐसा जो है कंफ्यूजन क्रिएट करके आपसे ऑप्शन डाला जाएगा कि आप जो है न जान के भी जो है गलती कर बैठते हैं, बैठेंगे, क्योंकि थोड़ा सा तो थोड़ा सा मॉडरेट करके डाल दिया जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी जो है सही उत्तर होगा कि जो है आपका किसी भी किसी भी वस्तु द्वारा क्या दिया था, स्वतंत्र रूप से गिरती हुई वस्तु का त्वरण, यानी कि स्वतंत्र रूप से जो वस्तु गिर रही है उसका त्वरण जो है वही है आपका जी। देख लेते हैं। तो first of all first question आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पे आपका बोल रहा है क्या, परमाणु भार बढ़ने के साथ क्षार धातुओं का गलनांक क्या होता है। तो परमाणु भार जब बढ़ेगा तो क्षार धातुओं का गलनांक जो होता है दोस्तों वो घटता है। क्या होता है, वो घटता है। आवर्त सारणी सारणी में आप देख सकते हैं, या आवर्त सारणी में मेंडलीव का आवर्त सारणी जब आप पढ़े होंगे तो उसमें बताया गया है कि जब परमाणु भार जैसे जैसे बढ़ता है वर्ग में, वर्ग में जब परमाणु भार जैसे जैसे बढ़ेगा उस तरह जो है जो है क्षार धातु का गलनांक जो है कम होता जाएगा। तो यहाँ यहाँ पे जो है आपका घटता जाएगा। Option number B is correct answer for this question हो जाएगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो दोस्तों 32 नंबर क्वेश्चन आप इसी पर देख पा रहे होंगे। तो क्या बोल रहा है कि परमाणु संख्या 55 वाला तत्व आवर्त सारणी के किस ब्लॉक में स्थित है। तो परमाणु संख्या 55 वाले तत्व को बोल रहा है। तो यहाँ पे आपको इसका जो है 55 का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकालना होगा, यानी जिसका परमाणु संख्या 55 है इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निकालना पड़ेगा और उसमें देखना पड़ेगा कि ये जो है एस में ब्लॉक में आ रहा है या पी ब्लॉक में आ रहा है या डी ब्लॉक में आ रहा है। तो जब आप इसका 50 का इस तरह one S two, two S two, two P six, three S two, three D ten, इसी तरह जो है आप कीजिएगा तो पचपनवा तक लेके जाइएगा तो पचपनवा तक लेके आपका एस ब्लॉक में ये इन करेगा, यानी कि एस ब्लॉक में आएगा। तो इस तरह जो है आपका S block option number A is correct answer for this question हो जाएगा। तो I hope कि आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ बढ़ते हैं।
तो दोस्तों यदि अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन बोल रहा है कि हाईलाइट अयस्क का उदाहरण है। तो हाईलाइट अयस्क का उदाहरण ऑप्शन दे रखा हुआ है ए नंबर गैलेना, ये नहीं होगा, दो नंबर बक्साइट, तीन नंबर सिनेबार और चार नंबर क्रायोलाइट। तो क्रायोलाइट जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा। क्रायोलाइट जो है, क्रायोलाइट जो अयस्क है ये हाईलाइट में आते हैं, तो इसको, इसका आंसर जो है आपका क्रायोलाइट जो है सही उत्तर होगा। इसी को आपको एग्जाम में आंसर पिक करना होगा। ओके, आ, उस तरह आप थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन देख, देख सकते हैं। थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन बोल रहा है कि दूध है, तो दूध क्या है? तो दूध जो है आपका ऑप्शन नंबर ए बोल रहा है कि जल में परिक्षिप्त वसा है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए जो है सही उत्तर होगा, जल में परिक्षिप्त वसा जो है दूध है। तो option number A is correct answer for this question हो जाएगा। आई होप आप क्वेश्चन को समझ पा रहे होंगे। तो चलिए अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला question thirty five number question screen पर बोल रहा है कि निम्न में से किस यौगिक की द्रवित अवस्था में हाइड्रोजन बंध नहीं होता है? तो हाइड्रोजन बंध वो भी द्रवित अवस्था में किसका नहीं होता है? तो वो आपका बेंजीन का नहीं होता है। और बेंजीन का जो है आपका सूत्र क्या होता है, इसको आपको याद रखना होगा। बेंजीन का जो सूत्र होता है सी सिक्स एच सिक्स होता है। तो ये जो है आपका इसका द्रवित अवस्था में हाइड्रोजन बंध नहीं होता है। ओके, तो इस तरह बेंजीन ऑप्शन नंबर जो है आपका डी नंबर ऑप्शन सही उत्तर हो जाएगा। तो आई होप आप समझ गए होंगे। चलिए अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि संकरण होता है, संकरण में होता है, तो संकरण में क्या होता है? इलेक्ट्रॉन युग्म का योग, बी नंबर परमाणु कक्षकों का योग, सी नंबर इलेक्ट्रॉन युग्म का निष्कासन और डी नंबर बोल रहा है कि कक्षकों का विघटन। तो इसका दोस्तों आंसर हो जाएगा परमाणु कक्षकों का योग। तो परमाणु कक्षकों का योग जो है ऑप्शन नंबर बी जो है सही उत्तर हो जाएगा। ओके, तो चलिए अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। इसको आपको याद रखना होगा। सैंतीस नंबर क्वेश्चन बोल रहा है कि दो परमाणुओं के बीच सहसंयोजक बंध निम्न में से किसके द्वारा बनता है? तो सहसंयोजक बंध किसके द्वारा बनता है? तो ये जो है आपका इलेक्ट्रॉन की साझेदारी, ऑप्शन बी नंबर देखिएगा तो इलेक्ट्रॉन की साझेदारी लिखा हुआ है। तो इलेक्ट्रॉन जब, जैसे मान लीजिए कि सहसंयोजक बंधन का किस प्रकार प्रकार बनता है, जब एक इलेक्ट्रॉन उसको देता है और वो अपना इलेक्ट्रॉन उसको देता है, तो ये साझेदारी कहलाता है और इसी साझेदारी के कारण सहसंयोजन बंध बनता है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो है बी नंबर सही उत्तर होगा, इलेक्ट्रॉन की साझेदारी द्वारा जो है आपका सहसंयोजन बंधन बनता है। तो आई होप आप क्वेश्चन को समझ गए होंगे। चलिए अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर thirty eight number question screen पर देख पा रहे होंगे। बोल रहा है कि धातु एम के फास्फेट का सूत्र एम पी ओ फोर है, तो इसके नाइट्रेट का सूत्र होता है। तो इसका नाइट्रेट का जो सूत्र होगा वो आपका एम एन ओ थ्री का होल थ्राइज होगा। क्या होगा? एम एन ओ थ्री का होल थ्राइज। वो और ये जो है आपका ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी जो है सही उत्तर होगा। इसी को आपको आंसर पिक करना होगा। तो यहाँ पे इसका जो है आपका एम एम एन ओ यानी कि एम का जो है आपका नाइट्रेट पूछे तो एम एन ओ थ्री का होल थ्राइज हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि परमाणु के एक नाभिक कण यानी कि प्रोटॉन जो है कि खोज किसने की थी। तो यहाँ पे प्रोटॉन की खोज आप मा, मा, आपको मालूम होगा कि इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन की खोज करने का एक ट्रिक होता है। खोज करने वाले जो है आपका वैज्ञानिकों को याद करने की एक ट्रिक होता है, इट पग नच, इसको याद रखिएगा। E for electron, electron और टी फॉर टॉमसन यानी कि थॉमसन बोल सकते हैं, थॉमसन, और पी फॉर प्रोटॉन, यहाँ पे पी पग यानी कि पी फॉर प्रोटॉन, और इसका वैज्ञानिक कौन होगा, गोल्डस्टीन। ग पर क्या हो जाएगा, गोल्डस्टीन। इस तरह आपको इस तरह याद रखना होगा, गोल्डस्टीन। और नौ फॉर न्यूट्रॉन, I hope कि आप समझ पा रहे होंगे। और च फॉर चैडविक, जेम्स चैडविक, वही। तो यहाँ पे आपसे प्रोटॉन का पूछ रहा था, प्रोटॉन का खोज करता कौन है आपका, यहाँ पे गोल्डस्टीन है। यहाँ पे क्या बोल रहा है, गोल्डस्टीन है। लेकिन यहाँ पे आपका ऑप्शन जो है गोल्डस्टीन ऑप्शन नंबर में, ऑप्शन में नहीं दिया हुआ है, आपका चैडविक दिया हुआ है, जे जे थॉमसन दिया हुआ है, रदरफोर्ड दिया हुआ है और न्यूटन दिया हुआ है। तो यहाँ पे 1911 में जो है गोल्डस्टीन और रदरफोर्ड दोनों मिलकर जो है प्रोटॉन की खोज की थी। रदरफोर्ड दोनों मिलकर प्रोटॉन की खोज की थी। लेकिन जो है रदरफोर्ड जो है 1921 ईस्वी में, 1911 में दोनों मिलकर खोज किया था, लेकिन 1921 ईस्वी में आपका इसका नामकरण रदरफोर्ड नहीं किया था। तो यहाँ पे यदि आपको प्रोटॉन करके आए और यदि इसमें से कोई भी दो गो में से यानी कि रदरफोर्ड और गोल्डस्टीन दोनों में से कोई भी एक दिया रहे तो आप उसको फिर उसको पिक कर सकते हैं, उसका जो है आपको उसको राइट आंसर के रूप में बता सकते हैं। ओके, तो यहाँ पे गोल्डस्टीन दिया रहेगा तो गोल्डस्टीन सही होगा और रदरफोर्ड दिया रहेगा तो रदरफोर्ड सही होगा। तो यहाँ पे आपको क्या दिया हुआ है, रदरफोर्ड ऑप्शन नंबर सी में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन नंबर सी जो है सही उत्तर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यह रदरफोर्ड और गोल्डस्टीन दोनों ने मिलकर 1911 ईस्वी में इस प्रोटॉन की खोज की थी, लेकिन नामकरण किसने किया था आपका रदरफोर्ड में उन्नीस, रदरफोर्ड ने 1921 ईस्वी में। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आप किस स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। फोर्टी नंबर क्वेश्चन बोल रहा है कि डैश को छोड़कर न्यूट्रॉन सभी तत्वों के परमाणु में पाया जाता है। किसको छोड़कर न्यूट्रॉन सभी तत्वों के परमाणु में पाया जाता है? तो हाइड्रोजन जो है आपका, सॉरी दोस्तों, यहाँ पे यदि आप ऑप्शन नंबर डी में देखेंगे तो हाइड्रोजन भी दिया हुआ है। हाइड्रोजन में जो है आपका, हाइड्रोजन का परमाणु संख्या क्या होता है? हाइड्रोजन एक नंबर का है और इसका जो है आपका भार क्या कितना होता है, one point zero zero eight करके इस तरह होता है। यानी कि इसमें प्रोटॉन प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन दोनों जो है एक एक होते हैं, लगभग में एक एक होते हैं, लेकिन यहाँ पे एक एक दोनों लगभग में होते हैं, तो जब एक एक यही दोनों हो गए तो यहाँ पे न्यूट्रॉन होगा तो नहीं होगा, यानी कि हाइड्रोजन जो है यहाँ पे आपका सही उत्तर हो जाएगा। ओके, तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। अगला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, बोल रहा है कि विरंजक चूर्ण का विरंजक गुण किसके मुक्त होने के कारण होता है? तो किसके मुक्त होने के कारण होता है? आपका ऑप्शन नंबर ए, विरंजक चूर्ण जहां भी आए तो आप वहां पे क्या मारिएगा, क्लोरीन, यानी क्लोरीन जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा। ओके, फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन को देखा जाए तो फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन बोल रहा है कि मार्श गैस में मुख्यतः होती है, तो मार्श गैस किसे कहते हैं? मीथेन को कहते हैं। और मीथेन का फॉर्मूला क्या होता है, सूत्र क्या होता है, सी एच फोर। इसे आप क्या कहते हैं, मीथेन कहते हैं। और इसे आप क्या, क्या बोलते हैं, मार्श गैस भी बोलते हैं, मार्श गैस। तो इसको आप याद रखिएगा, मीथेन जो है option number B is correct answer for this question हो जाएगा। ओके, चलिए अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, बोल रहा है कि एल्कोहल तथा अम्ल के बीच अभिक्रिया कहलाती है। तो एल्कोहल और अम्ल के बीच अभिक्रिया जो है आपका टेंथ क्लास में ही पढ़ना है, यह जो है आपका एस्टरीकरण कहलाता है, एस्टरीकरण। ऑप्शन नंबर ए जो है आपका सही उत्तर होगा। ओके, अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपका forty four number question screen पर बोल रहा है आ, सिरके में उपस्थित अम्ल होता है। तो सिरका में उपस्थित अम्ल क्या होता है? एसिटिक अम्ल होता है। सिरका में कौन सा अम्ल होता है? आपका एग्जाम में ये क्वेश्चन काफी बार रिपीट हुआ है। सिरका में कौन सा अम्ल होता है? एसिटिक, एसिटिक। ओके, और इसका फॉर्मूला क्या होता है? C H three C double O H. Okay, और यही फॉर्मूला आपसे पूछ रहा है, तो ऑप्शन जो है आपका, आपका ऑप्शन नंबर ए में ही दिया हुआ है C H three C double O H, इसलिए ऑप्शन नंबर ए जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा। तो इसको आपको याद रखना है, सिरके में उपस्थित अम्ल क्या होता है? एसिटिक, और एसिटिक का formula C H three C double O H. Okay, अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपका स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, बोल रहा है कि ए बी सी तथा डी विलयनों में पीएच मान लगभग क्रमशः ग्यारह, साढ़े नौ, साढ़े तीन तथा साढ़े छः है, इनमें से सर्वाधिक क्षारीय विलयन है। यानी कि आपका चार गो है, चार गो विलयन दिया दे रखा हुआ है और इसमें जो है इस सब का पीएच मान भी दे रखा हुआ है। एगो का ग्यारह है, इसका आपका नौ दशमलव पाँच है, इसका तीन दशमलव पाँच है और इसका छः दशमलव पाँच है। इसमें बोल रहा है कि सबसे अधिक क्षारीय कौन होगा, तो क्षारीय सबसे अधिक कौन होता है? आप पीएच स्केल देखे होंगे, यहाँ पे दिख रहा है ना जी, यहाँ पे पीएच स्केल देखे होंगे तो एक से यहाँ पे जीरो से चौदह तक अंकित होता है, जीरो से चौदह अंक तक अंकित होता है। इसमें सात यहाँ पे रहता है, सात के इधर जो होते हैं वो आपके क्या होते हैं, अम्ल यानी कि एसिड होते हैं, एसिड होते हैं। Okay, A C I D, हाँ एसिड। ओके, और सात के बाहर जो होता है वो आपका क्षार होता है। क्या होता है? क्षार होते हैं।
क्षार होते हैं और ये जो है आपका आ, बेस, इसको इंग्लिश में बोला जाता है बेस। और यहाँ पे अम्लीय, अधिक अम्लीय जो की बात आएगी कि प्रबल अम्लीय किधर होता है, तो प्रबल अम्लीय जो सबसे इधर रहेंगे यानी कि जीरो के पास जो जो भी रहेगा वो सबसे प्रबल होगा और सेवन के नज़दीक जो भी होगा वो सबसे दुर्बल होगा। उसी तरह यहाँ पे क्षारीय में बोले कि प्रबल क्षारीय यानी कि सबसे अधिक क्षारीय कौन होगा, तो सबसे अधिक चौदह के पास जो होगा वो सबसे अधिक क्षारीय और सात के पास जो होगा वो सबसे कम। तो इधर कम कम, इधर अधिक अधिक, ओके। तो इस तरह आपको याद रखना है। सबसे क्षारीय तो चौदह के पास जो होगा वही होगा। तो सब चौदह के पास कौन है, ग्यारह, साढ़े नौ, साढ़े तीन, साढ़े छः, इसमें कौन है, ग्यारह है। तो इसलिए ऑप्शन नंबर ए जो है, ए जो है सही उत्तर हो जाएगा, ओके। तो यहाँ पे ग्यारह और ऑप्शन की बात करें तो option number A is correct answer for this question हो जाएगा। तो I hope कि आप समझ गए होंगे। आ, अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपका स्क्रीन पर बोल रहा है क्या कि किसी अम्ल के जलीय विलयन में होते हैं, तो अम्ल के जलीय विलयन में क्या होते हैं, हाइड्रोजन आयन होते हैं, यानी कि H प्लस आयन होते हैं। क्या होते हैं, H प्लस आयन होते हैं। और यदि आपका क्षार में पूछे तो चार क्षार में क्या होते हैं, ओ एच माइनस होते हैं, ओके। ये निगेटिव यानी ऋणात्मक होते हैं और ये धनात्मक होते हैं, ये त्यागते हैं और वो आपका ग्रहण करते हैं। तो यहाँ पे आपका हाइड्रोजन आयन प्लस में जो है ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा, ओके। अगले क्वेश्चन की देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपका बोल रहा है कि निम्न में प्रबलतम क्षार है, तो इसमें चॉइस करना है कि सी ए ओ एच का होल ट्वाइस ये प्रबलतम क्षार क्षार है, या एन ए ओ एच है, या एम जी ओ एच है, या फिर N H four O H है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी जो है सोडियम हाइड्रोक्साइड, ये अत्यधिक क्षार प्रबल क्षार है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी जो है आपका सही उत्तर होगा, ओके। अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, बोल रहा है कि एक बिलियन में हाइड्रोजन आयन की सांद्रता one into ten to the power minus twelve mole litre है, तो इस बिलियन का पीएच मान क्या होगा। तो इस बिलियन जब one point one into ten to the power minus twelve mole प्रति लीटर है, तो इसका इस बिलियन का पीएच मान जो है आपका दो हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए जो है सही उत्तर होगा, ओके। तो यदि दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, बोल रहा है कि फिटकिरी का अनुसूत्र क्या है। तो फिटकिरी का अनुसूत्र जो होता है वो आपका K two S O four into A L two S O four का whole thrice into twenty four H two होता है, यानी कि option number C is correct answer for this question हो जाएगा। तो इस तरह जो है कुछ ऐसे सिंदूर का, फिटकिरी का, यानी कि काफ़ी ज़्यादा जो आपके यौगिक होते हैं उन सबका जो है रासायनिक सूत्र याद रखना पड़ता है। तो इस तरह के क्वेश्चन भी आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं। आप अनुमान लगा सकते हैं कि इस ऐसे ऐसे कैसे कैसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा रहे हैं। तो फिफ्टी नंबर क्वेश्चन का देख लेते हैं। फिफ्टी नंबर क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, बोल रहा है क्या कि निम्न में से कौन सा भौतिक परिवर्तन नहीं है। तो भौतिक परिवर्तन निम्न में से कौन सा है, कौन सा नहीं है, ये आपको इसमें से चूज करना है। तो ऑप्शन देख लेते हैं। तो ऑप्शन ए नंबर की बात करें तो ऑप्शन नंबर ए जो है आपका बोल रहा है क्या कि जल के उबलने से जलवाष्प का निर्माण करना। तो जल के उबलने से जलवाष्प का निर्माण करना, तो जब जलवाष्प निर्माण निर्माण हो जाएगा तो वो कहीं ना कहीं तो जाकर एक जगह एक जगह संघनित होगा और फिर वो क्या होगा, वाटर के रूप में चेंज हो जाएगा। तो ये भी, ये जो है आपका सही उत्तर नहीं होगा। बी नंबर ऑप्शन देख लेते हैं। बी नंबर बोल रहा है कि बर्फ के पिघलने से जल प्राप्त होना।
तो बर्फ पिघलेगा तो जल प्राप्त होगा, तो फिर जल से तो आप बर्फ में के रूप में उसको चेंज कर सकते हैं कि नहीं। तो ये चेंज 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 हो रहा है, तो ये जो है ये भी सही उत्तर नहीं होगा, ये भी जो है आपका भौतिक परिवर्तन है। और सी नंबर ऑप्शन जो है बोल रहा है कि जल में नमक का घुलना, तो जल में नमक का घुलना, जल में नमक घुल गया, फिर उसको जो है आपका ये कीजिएगा, सुखाइएगा वगैरह या पानी को वो कीजिएगा, मतलब वाष्पीकृत कीजिएगा, तो उस वो जो है नमक क्या होगा और तली में चिपक जाएगा, यानी कि नमक के रूप में थोड़ा सा तो फिर बचेगा ना जी। तो यानी कि ये भी चेंजेबल नहीं हो रहा है, तो इसलिए ये, ये भी जो है आपका भौतिक परिवर्तन है। और ये आपसे पूछ रहा है क्वेश्चन क्या कि नहीं कौन है, तो यहाँ पे द्रवित पेट्रोलियम गैस एलपीजी का दहन, यानी कि एलपीजी जब आप जला लीजिएगा, खाना बना लीजिएगा उससे, तो वो फिर आप उसको एलपीजी के रूप में कन्वर्ट कर सकते हैं नहीं। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी जो है सही उत्तर होगा। ये जो है आपका रासायनिक परिवर्तन है, ये भौतिक परिवर्तन नहीं है। ऑप्शन नंबर डी क्या है, रासायनिक परिवर्तन है। ओके, तो आई होप कि आप समझ गए होंगे। इक्यावन नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि कार्बनिक यौगिकों का मुख्य स्रोत है, तो कार्बनिक यौगिकों का मुख्य स्रोत क्या है, पेट्रोलियम। पेट्रोलियम से ही अधिक सत्य सर्वाधिक जो है कार्बनिक यौगिक प्राप्त किया जाता है। तो option number B is correct answer for this question हो जाएगा। बोल रहा है कि आवर्त 42 नंबर क्वेश्चन बोल रहा है आवर्त सेकेंड ए के तत्व कहलाते हैं, तो आवर्त सेकेंड ए के तत्व जो है आपके ऑप्शन नंबर सी सही होगा, क्षारीय मृदा धातु भी कहलाते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी जो है आपको सही उत्तर एग्जाम में पिक करना होगा। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, बोल रहा है क्या, निम्नांकित में से प्रारूपिक तत्व है, प्रारूपिक तत्व कौन सा है, ये आपको बताना है। तो इसका जो दोस्तों सही उत्तर होगा 53 का ए नंबर होगा, सोडियम जो है प्रारूपिक तत्व है, इसको आपको याद रखना होगा। Okay, forty four, fifty four number question देख लेते हैं। 54 नंबर क्वेश्चन क्या है, एक रासायनिक अपक्रिया दे, दे रखा हुआ है F E two O three plus two A L और बनाता क्या है L two O three plus two F E. तो यहाँ पे पूछ रहा है क्या कि ऊपर दी गई अभिक्रिया किस प्रकार की है, यानी कि ये जो अभिक्रिया है वो किस प्रकार की है। तो आप देख पा रहे होंगे समीकरण में कि जो है ये एफ ई टू, यहाँ पे थोड़ा सा लिख लेते हैं, F E two O three plus two A L है और ये बना क्या रहा है A L two O three I plus में टू एफ ई, यही नहीं बना रहा है। तो देखिए तो यहाँ पे ये वाला जो है आपका ये अलग हो गया कि नहीं, F E two O three और ये जो है ए एल से चिपक गया, यानी कि प्रतिस्थापित हो जा रहा है, यानी कि ये जो है हट जा रहा है ओ से यहाँ पे और ये जो है आपका एफ से यहाँ पे हट जा रहा है और इसमें चिपक जा रहा है। तो ये जो है आपका प्रतिस्थापित हो रहा है, यानी कि प्रतिस्थापन की जो है आपका अभिक्रिया होता है उस तरह की इसमें घटना हो रही है। तो यहाँ पे जो है आपका द्वि विस्थापन अभिक्रिया ऑप्शन नंबर डी जो है सही उत्तर होगा। ऑप्शन नंबर डी ही आपको इस, इस प्रकार के क्वेश्चन का आंसर पिक करना है। ओके, अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपका 55 नंबर क्वेश्चन बोल रहा है कि कॉपर पाइराइट का सूत्र क्या है। तो कॉपर पाइराइट का सूत्र जो होता है ये ऑप्शन नंबर ए सही होगा, C U F E S two, ये कॉपर पाइराइट का सूत्र है। तो इसको आपको याद रखना होगा। ये जो एक क्वेश्चन है इस तरह के काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं, ये एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं अधिकतर। ओके, तो इस तरह आपको याद रखना होगा, सभी I S जो है उसको याद रखना होगा। ओके, फिफ्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन बोल रहा है कि अमोनिया को शुष्क करने के लिए प्रयुक्त करते हैं। तो अमोनिया को दोस्तों शुष्क करने के लिए सी ए ओ है, कैल्शियम ऑक्साइड का प्रयोग करते हैं। तो ऑप्शन नंबर सी जो है सही उत्तर हो जाएगा इसका। ओके, अगले question fifty seven number question देख लेते हैं। बोल रहा है कि सल्फर डाइऑक्साइड क्लोरीन से अभिक्रिया करके क्या बनाता है। तो इसका दोस्तों सही उत्तर जो है आपका ऑप्शन नंबर बी जो है सही उत्तर होगा। 57 बोल रहा है क्या कि सल्फर डाइऑक्साइड क्लोरीन से अभिक्रिया क्या अभिक्रिया करके क्या बनाता है। तो सल्फर डाइऑक्साइड क्लोरीन से अभिक्रिया करके सल्फर डाइऑक्साइड क्लोराइड बनाता है। ओके, तो option number B is correct answer for this question हो जाएगा। 52 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। 52 नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि अम्ल तथा सॉरी फिफ्टी टू नंबर बोल रहा है क्या, निम्न में से निम्नलिखित में से कौन सा तत्व एक धातु है। तो इसमें ऑप्शन दे रखा हुआ है एक नाइट्रोजन, दो नंबर बी में आपका ऑक्सीजन, सी नंबर में सल्फर दे रखा हुआ है और डी नंबर में सोडियम दे रखा हुआ है। तो सोडियम जो है आपका सही उत्तर होगा, सोडियम एक धातु है तो ऑप्शन नंबर डी हो जो है सही होगा। नाइट्रोजन एक गैस है, ऑक्सीजन जो है बी एक गैस है और जो है सल्फर जो है एक अधातु है। तो यहाँ पे आपको धातु बोल रहा है तो धातु सोडियम हो जाएगा। Option number D is correct answer for this question होगा। ओके, तो दोस्तों अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। 59 नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि अम्ल तथा क्षार की परस्पर अभिक्रिया को क्या कहते हैं। तो अम्ल तथा क्षार के परस्पर अभिक्रिया को क्या कहते हैं, उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। क्या कहते हैं, उदासीनीकरण अभिक्रिया। जैसे मान लो कि एच सी एल को, एच सी एल को सोडियम हाइड्रोक्साइड से अभिक्रिया कराना है तो ये क्या बनाएगा, N A C L, N A C L plus क्या बनाएगा आपका एच टू बनाएगा। तो यहाँ पे उदासीनीकरण अभिक्रिया का क्या होता है डिफिनेशन, कि जब अम्ल और क्षार एक दूसरे से अभिक्रिया करें तो यदि लवण का निर्माण हो तो ये लवण जो है NaCl के रूप में प्राप्त हुआ, तो ये लवण का यदि निर्माण हो और लवण के साथ जल का भी निर्माण हो तो वो अभिक्रिया जो है आपका उदासीनीकरण अभिक्रिया कहलाती है। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा, उदासीनीकरण is the right answer for this question होगा। ओके, लास्ट नंबर आज के इस सेशन का और सिक्सटीन नंबर जो क्वेश्चन है बोल रहा है कि पीतल निम्न की मिश्र धातु है। तो पीतल का मिश्र धातु का नाम बताना है कि पीतल आखिर जो है आपका किस प्रकार किस किस से मिलने से बनता है। तो पीतल जो है आपका तांबा और जस्ता से मिलने से बनता है, यानी कॉपर और जिंक को जब मिलाया जाता है तब जो है आपका पीतल का निर्माण होता है। तो ऑप्शन शायद यहाँ पे, हाँ ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा। तो चलिए शुरू करते हैं और देखते हैं हमारा first of all first question, यानी कि मैथ के जो भी क्वेश्चन दो हज़ार अठारह इंट्रेंस एग्जाम में पूछे थे वो कौन कौन से थे। तो फर्स्ट क्वेश्चन को यदि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे तो क्या बोल रहा है कि कोई व्यापारी किसी वस्तु को एक सौ रुपया में बेचकर 30 परसेंट का लाभ उठाता है तो उस वस्तु का क्रय मूल्य बताएँ। तो इस क्वेश्चन को जो है हम लोग दोस्तों बाई ऑप्शन सॉल्व करेंगे। बाई ऑप्शन सॉल्व इसलिए करेंगे क्योंकि ये बाई ऑप्शन जो है थोड़ा सा लॉन्ग नहीं जाएगा, ये काफ़ी आसानी से बन जाएगा। तो बोल रहा है कि एक सौ तीस रुपये में बेचकर तीस परसेंट का लाभ उठाता है और आपसे फाइंड आउट क्या करने के लिए बोल रहा है कि सीपी फाइंड आउट करने के लिए बोल रहा है, यानी कि जो है आपका क्रय मूल्य बताने बोल बताने के लिए बोल रहा है। तो जो है आपका ऑप्शन नंबर देखिएगा तो ऑप्शन ए में दिया हुआ है चौदह, बी में दिया हुआ है सौ और सी में दिया हुआ है एक सौ चौवालीस, डी में दिया हुआ है छियानवे। तो कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो बाई ऑप्शन काफ़ी आसानी से और काफ़ी जल्दी सॉल्व हो जाते हैं। तो इस क्वेश्चन को हम बाई ऑप्शन ही सॉल्व करने वाले हैं। तो बोल रहा है कि क्रय मूल्य पर यदि तीस परसेंट लाभ बढ़ाया जाए तो वो कितना होता है, एक सौ तीस रुपया हो जाता है। तो क्रय मूल्य यानी कि मान लीजिए ये जो आया होगा ऑप्शन जो है ये क्रय मूल्य ही ना दिया हुआ है आपको, तो जब क्रय मूल्य दिया हुआ है तो इसका यदि इकतीस परसेंट अधिक निकालेंगे यानी कि एक सौ तीस बटा सौ करेंगे तो ये जो है यदि एक सौ तीस के बराबर आएगा तो ये ऑप्शन सही है, अन्यथा गलत है। क्यों? क्योंकि ये जो है क्रय मूल्य है और इसी पे यदि तीस परसेंट बढ़ाकर दाम रखा जाता है तो जो आता है वो आपका 130 के बराबर आता है। तो ये 130 के बराबर आएगा नहीं आएगा, ये आपका पाँच दूना दस, आपका सात दूना चौदह, तो सत्तर इक्यानवे और बाटा पाँच आ रहा है, ये नहीं होगा तो ये ऑप्शन कैंसिल आउट हो गया। इसको देख लेते हैं तो एक सौ चौवालीस है तो इसका एक सौ तीस बटा सौ करेंगे तो ये क्या आपका आएगा, ये भी नहीं आएगा, ये कैंसिल आउट हो जाएगा। पाँच ये आपका बहत्तर वन में, तो ये भी नहीं आ रहा है, ये भी इसी तरह नहीं आएगा। यदि इसको देखा जाए तो ये आपका आ जाएगा एक सौ तीस बटा सौ कीजिएगा तो ये सौ सौ कैंसिल आउट हो जाएगा और ये एक सौ तीस आ जाएगा। तो यानी कि क्रय मूल्य जो है आपका सौ रुपया था। तो ऑप्शन नंबर जो है यहाँ पे B is correct answer for this question हो जाएगा। तो आई होप आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तो दोस्तों यदि आप अगले क्वेश्चन को स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे तो बोल रहा है 62 नंबर क्वेश्चन, निम्नलिखित प्रश्न में से कौन सी संख्या एक विषम तथा अभाज्य संख्या है, यानी कि कौन सी संख्या जो है विषम भी है और अभाज्य भी है। तो ऑप्शन ए नंबर देखेंगे तो ये तो जो है विषम और अभाज्य दोनों है। क्यों? क्योंकि ये ना दो से कटेगा और ना ही अपने आप और एक के छोड़कर अन्य अलावा से कटेगा। यानी कि अभाज्य संख्या, अभाज्य संख्या का क्या होता है डिफिनेशन, जो अपने आप और एक के सिवा किसी और से न कटे, कैंसिल आउट न हो, वो क्या होगा आपका अभाज्य संख्या हो जाती है। तो ये जो है आपका ए नंबर तो सही दिख रहा है, लेकिन और देख लेते हैं बी नंबर ऑप्शन दे, देख रहे हैं तो बी नंबर ऑप्शन तो विषम है लेकिन अभाज्य नहीं है। क्यों? क्योंकि ये तीन से कैंसिल आउट हो जाएगा, सतासी जो है तीन से कैंसिल आउट हो जाएगा। सी नंबर ऑप्शन इक्यासी है, ये भी जो है आपका तीन से कैंसिल आउट हो जाएगा। और डी नंबर ऑप्शन ये भी जो है तीन से कैंसिल आउट हो जाएगा। यानी कि ये ये तो विषम है लेकिन अभाज्य नहीं है। लेकिन ऑप्शन ए नंबर यानी कि सिक्सटी वन जो है अभाज्य और विषम दोनों है, इसलिए option number A is correct answer for this question हो जाएगा। तो आई होप आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे।
तो यदि दोस्तों अगले क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन है सिक्सटी थ्री नंबर क्वेश्चन बोल रहा है स्क्रीन पे, बोल रहा है क्या कि आंकड़े पचास, इकतालीस, तैतालीस, चौवालीस, बयालीस, बीस, साठ, चौंसठ और तीस के लिए परिसर क्या है। तो इसका जो है आपका परिसर फाइंड आउट करना है। तो परिसर का मतलब आप समझ रहे होंगे कि इसमें जो है सबसे बड़ी संख्या जो है उसमें से सबसे छोटी संख्या को यदि माइनस कर लेंगे तो जो आएगा वो आपका परिसर आएगा। तो इस सभी संख्याओं में यदि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे तो सबसे बड़ी इसमें कौन सी संख्या है, देख पा रहे होंगे कि सिक्सटी जो है सबसे बड़ी है। तो यानी कि इसका जो फॉर्मूला होता है परिसर ज्ञात करने के लिए, ज्ञात करने के लिए उच्च सीमा, उच्च सीमा माइनस क्या होता है निम्न सीमा, यानी कि उच्च मतलब सबसे बड़ा वाला जो है आपका संख्या हो जाएगा और निम्न सीमा मतलब सबसे छोटा वाला संख्या। तो सबसे छोटा वाला इसमें अब क्या है, अब देख लेते हैं। थर्टी जो है यहाँ नहीं थर्टी नहीं ट्वेंटी जो है आपका सबसे छोटा वाला है। तो ट्वेंटी जो है इसमें से हम लोग माइनस कर देंगे। ट्वेंटी से भी छोटा है क्या? नहीं नहीं ट्वेंटी से छोटा नहीं है। तो यहाँ पे साठ माइनस ट्वेंटी करेंगे तो यानी कि चालीस जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा। और ऑप्शन की बात करें तो option number A is correct answer for this question हो जाएगा। तो आई होप कि आप इस क्वेश्चन को भी समझ गए होंगे। परिसर ज्ञात करने के लिए बोले तो आप क्या करेंगे, उच्च सीमा में से निम्न सीमा को माइनस कर देंगे, यानी कि सबसे बड़ी वाली संख्या में से सबसे छोटी वाली संख्या को घटा देंगे। ओके, तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। तो दोस्तों यदि अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे तो 64 नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि 4.6 प्लस 3.1 का होल स्क्वायर माइनस 4.6 माइनस 3.1 का होल स्क्वायर का मान क्या है, यानी कि इसका आपका वैल्यू फाइंड आउट करना है। तो इसको भी देख लेते हैं, इसको कैसे करेंगे, शॉर्ट में इसको कैसे करेंगे और लॉन्ग में कैसे करेंगे। तो पहले शॉर्ट में देख लेते हैं, यानी कि आपको दिया क्या है क्वेश्चन में, 4.6 और माइन प्लस में, सॉरी प्लस में दिया हुआ है 3.1 का होल स्क्वायर और माइनस में क्या कर दिया हुआ है 4.6 माइनस थ्री पॉइंट वन का होल स्क्वायर। तो इसको क्या करेंगे, पहले ऐड करने के लिए बोला है ऐड कर देंगे तो छः एक सात दशमलव एक दशमलव चार तीन सात, इसका आपका होल स्क्वायर हो जाएगा माइनस या फोर पॉइंट सिक्स में से three point three point one minus कर देंगे तो यहाँ पे माइनस करेंगे तो फाइव और यहाँ पे वन यानी कि वन पॉइंट फाइव हो गया। अब इसका जो है आपका होल स्क्वायर हो गया। अब ये जो है आपका क्या हो गया, A plus B into A minus B, यानी कि A square minus B square का फॉर्मूला क्या होता है, ए प्लस बी यानी कि एक बार जोड़ा या एक बार घटा हुआ। ये काफ़ी पहले भी हम इसका चर्चा कर चुके हैं। तो इस तरह यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका सेवन पॉइंट सेवन प्लस, यहाँ पे प्लस है तो प्लस वन पॉइंट फाइव, बी के जगह पर वन पॉइंट फाइव तो वन पॉइंट फाइव आई इंटू में सेवन पॉइंट सेवन माइनस क्या हो जाएगा one point five, one point five. तो इसको क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे, यहाँ पे नीचे दिख रहा होगा, हाँ तो सेवन पॉइंट सेवन में वन पॉइंट फाइव क्या करेंगे प्लस एड करेंगे तो क्या हो जाएगा पाँच सात पाँच बारह का दो हाथ में एक और यह दशमलव दशमलव सात एक आठ एक नौ। ओके, आई होप आप समझ रहे होंगे, सात एक आठ एक नौ हो गया। और उसके बाद क्रॉस यानी कि मल्टीप्लिकेशन का सिंबल है, मल्टीप्लिकेशन का सिंबल हो जाएगा। सेवन पॉइंट सेवन में से वन पॉइंट फाइव माइनस कर देंगे तो कितना हो जाएगा, टू हो जाएगा। सेवन में से फाइव कटेगा टू, और उसके बाद दशमलव है दशमलव, सेवन में से वन कटेगा सिक्स। ओके, अब इसको क्या कर देंगे हम लोग, मल्टीप्लाई कर देंगे यानी कि गुना कर देंगे। तो ये क्या हो गया आपका नाइन पॉइंट टू और सिक्स पॉइंट टू, इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो दो दूना चार, नौ दूना अठारह, और उसके बाद छः दूना बारह, नौ छः चौवन एक क्या हो जाएगा पचपन हो जाएगा। चार आठ दो दस, एक पाँच एक छः एक सात हो जाएगा, ये आपका पाँच हो गया। दशमलव एक अंक दो अंक, तो दो अंक के बाद लगा देंगे यानी कि संतावन दशमलव जीरो चार जो है ये आपका सही उत्तर होगा। ऑप्शन देख लेते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी में दिया हुआ है आपका संतावन पॉइंट जीरो चार जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा। ओके, तो इस क्वेश्चन को हम लोग इसी तरह बनाएंगे। अब यहाँ पे जो है आप इसका स्क्वायर करते हैं, इसका स्क्वायर करते हैं और उसके बाद माइनस करते हैं, तो थोड़ा सा स्क्वायर करने में डबल गुना करना पड़ता है। तो यदि आप फार्मूला याद रखे हुए हैं, यदि आपके पास फार्मूला याद है तो आप काफ़ी आसानी से और काफ़ी जल्दी इस क्वेश्चन को कर पाएंगे। तो इस तरह जो है ऐसे क्वेश्चन बनते हैं। तो कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो कि थोड़ा सा अपना माइंड लगाकर भी आप उसको शॉर्ट में बना देंगे, उसको जल्दी बना लेंगे। तो I hope आप हमारी बातों को आप समझ रहे होंगे। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। अगला क्वेश्चन 65 नंबर क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, बोल रहा है कि यदि समीकरण x square minus four x plus one equal to zero के मूल अल्फा व बीटा हो तब alpha cube plus beta cube का मान है। तो यहाँ पे अल्फा क्यू और प्लस में बीटा क्यू का मान फाइंड आउट करने के लिए बोल रहा है आपसे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग क्या करेंगे, पहले इसका ये देख लेते हैं। चलिए alpha alpha cube plus beta cube यही ना पूछ रहा है। तो alpha cube plus beta cube equal to आपका क्या होता है, यदि आप इसके फॉर्मूला के रूप में यानी कि A cube plus B cube equal to क्या होता है, A cube plus B cube equal to A plus B यानी कि अल्फा प्लस बीटा का whole cube minus three A B, तो three alpha into beta into में अल्फा प्लस बीटा, तो अल्फा प्लस बीटा, ये वाला आपका A cube plus B cube का फॉर्मूला होता है। तो A cube plus B cube के फॉर्मूले पे हम क्या कर दिए, अल्फा प्लस बीटा का होल क्यूब कर दिया और माइनस में three into alpha into beta into में अल्फा प्लस बीटा। तो यहाँ पे आपको जो है दो को चीज़ फाइंड आउट करना पड़ेगा, एक अल्फा प्लस बीटा और एक अल्फा इंटू बीटा। यदि ये दोनों चीज़ आपको मालूम है तो इस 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 क्वेश्चन का इसका मतलब आंसर काफ़ी आसानी से आप कर सकेंगे, कर पाएंगे। तो यहाँ पे जो है आपका समीकरण क्या दिया हुआ है, x square minus four x plus one equal to zero. तो यहाँ से यदि आप अल्फा प्लस बीटा यानी कि मूलों का योग आपका आपको फॉर्मूला याद होगा कि मूलों का योग बराबर क्या होता है, alpha plus beta equal to
यदि आपसे बोला, बोला जाए कि मूलों का योग बराबर क्या होता है तो माइनस बी बाई ए, तो माइनस बी बाई ए, तो यहाँ पे माइनस बी बाई ए हम लिख लेते हैं। और बी के जगह पर इसमें क्या है, द्विघात समीकरण में बी के जगह पर माइनस फोर है तो माइनस यहाँ पे माइनस और फिर माइनस लिखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो इसलिए आप फोर लिखिए डायरेक्ट। और ए के जगह पर क्या है, वन है तो वन, यानी कि alpha plus beta equal to आपका क्या आया, सिर्फ फोर आया। ओके, अब यहाँ पे आप अल्फा इंटू बीटा भी ज्ञात कर लीजिए, यानी कि दोनों जो मूल है, मूलों का गुणनफल इक्वल टू क्या होता है आपका सूत्र सी बाई ए होता है, तो सी बाई ए, तो सी के जगह पर वन है और ए के जगह पर वन है, यानी कि वन इसका आया। ओके, अब आपको क्या फाइंड आउट करना था, alpha cube plus beta cube, तो इसका जो है आप इसको फॉर्मूला के रूप में चेंज कर दिए, तो यहाँ पे अल्फा प्लस बीटा बोल रहा था, अल्फा प्लस बीटा का मान यहाँ पे फाइंड आउट कर चुके हैं आप, तो इसका यहाँ पे वैल्यू पुट कर देंगे तो चार का क्यू हो जाएगा माइनस में three into alpha into beta, तो alpha into beta equal to one है, तो यहाँ पे थ्री इंटू में अल्फा इंटू बीटा का मान वन रख देंगे, उसके बाद अल्फा प्लस बीटा फिर क्या है आपका चार है तो चार लिख देंगे। ओके, उसी तरह इसको आगे बढ़ाएंगे तो यहाँ पे चार का क्यू यानी कि चार चौका सोलह, सोलह का चौंसठ हो जाएगा, तो यहाँ पे चौंसठ हो गया और माइनस में three into four equal to तीन चौका बारह हो जाएगा, यहाँ पे माइनस कर देंगे तो चार में से दो घटेगा आपका दो, यहाँ पे छः में से एक घटेगा तो पाँच, यानी कि fifty two is the right answer for this question के रूप में आएगा। ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी जो है आपका सही उत्तर होगा। ओके, तो I hope कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। यहाँ पे आपको द्विघात समीकरण दे रखा हुआ था, आपको फाइंड आउट क्या करने के लिए बोल रहा था, यहाँ पे alpha cube plus beta cube find out करने के लिए बोल रहा था, यानी कि आप A cube plus B cube के फॉर्म में इसको देख रहे हैं, A cube plus B cube का फॉर्मूला यहाँ पे लिखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, इसके रूप में चेंज होगा। तो इसमें आपको क्या ज्ञात करना होगा, एक बार तो मूलों का योग आएगा मूलों का गुणनफल, तो आपको द्विघात समीकरण दिया हुआ है तो आप इससे क्या कर सकते हैं, मूलों का योग और मूलों का गुणनफल आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। तो आप इसको ज्ञात कर लीजिए, उसके बाद इसको यहाँ पे पुट कर दीजिए। जब पुट कीजिएगा तो ये जो है आपका सही उत्तर के रूप में आपका राइट आंसर 52 जो है आ जाएगा। तो I hope आप हमारी बातों को समझ गए होंगे। तो दोस्तों यदि अगले क्वेश्चन की बात करें तो 66 नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि एक समकोण त्रिभुज एबीसी की दो आसन भुजाई 11 सेंटीमीटर व 60 सेंटीमीटर है, उसके परिवृत्त की परिधि का मान क्या क्या होगा। यानी कि दो आसन भुजाई दिया दे रखा हुआ है, यानी कि आपका मान फर्स्ट ऑफ ऑल इस त्रिभुज को हम लोग लिख बना लेते हैं। क्या हो गया आपका, ये हो गया ए ए बी और ये आपका सी। अब इस पे ये जो है इस पे एक परिवृत्त है, यानी कि ये जो है आपका एक वृत्त के अंदर बन रखा हुआ है, ऐसे है। ओके, मान लीजिए ये वृत्त हो गया, थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा है तो इसे कोई बात नहीं है। तो यहाँ पे जो है दो आसन भुजाई, यानी कि ये जो है आपका समकोण है और समकोण पे दो आसन भुजाई का मतलब क्या है, ये और ये, यानी कि ये जो है आपका 60 सेंटीमीटर दे रखा हुआ है और ये आपका 11 सेंटीमीटर दे रखा हुआ है। ओके, तो यहाँ पे जो है ये आपका 11 सेंटीमीटर दे रखा हुआ है। यहाँ पे आपको फाइंड आउट क्या करना है, उसके परिवृत्त की परिधि, यानी कि ये जो है आपका वृत्त जो बना हुआ है इसके सभी कोनों पे, वो इस वृत्त का जो है परिधि क्या होगा। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे तो ये जो है आपका 60 सेंटीमीटर दे रखा हुआ है। और जब हम वृत्त चैप्टर आपको पढ़ाए हुए हैं तो पढ़ाए हैं तो उसमें आपको बताए हैं कि जब एक त्रिभुज, एक वृत्त के अंदर एक समकोण त्रिभुज बनाया जाता है और उन सभी कोणों को वो वृत्त की परिधि पे मतलब परिधि जो है टच करती है, तब उस वृत्त, उसको त्रिभुज का जो है आपका, उस त्रिभुज का ये जो कर्ण होता है वो आपका क्या हो जाता है, व्यास हो जाता है। क्या होता है, व्यास होता है। जब भी, जब भी एक वृत्त के अंदर आप समकोण त्रिभुज बनाइएगा तो उस समकोण त्रिभुज का जो कर्ण होगा वो उस वृत्त का क्या हो जाएगा, व्यास होगा। तो ये जो है आपका व्यास हो गया। और व्यास जब ये हो गया तो यदि त्रिज्या फाइंड आउट करें तो जब व्यास आपको मालूम है, व्यास इक्वल टू साठ, साठ सेंटीमीटर, तो आपका त्रिज्या यहाँ से क्या निकल जाएगा, त्रिज्या बराबर साठ बटा दो, क्योंकि आधा होता है त्रिज्या, तो यहाँ पे तीस सेंटीमीटर आपका त्रिज्या हो गया। आगे पूछ क्या क्या रहा है, परिधि वृत्त का परिधि ज्ञात करें, तो परिधि ज्ञात कीजिएगा तो परिधि बराबर क्या होता है, वृत्त का परिधि बराबर टू पाई आर होता है, तो टू आई इंटू में पाई है तो पाई रहने देते हैं और आर के जगह पर तीस, तो तीस, तो यहाँ पे क्या होगा, गुना कर देंगे तो तीस दूना आपका साठ हो गया और पाई है तो उससे पाई, तो यानी कि साठ पाई जो है आपका सही उत्तर होगा। और ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा। तो इस तरह इस क्वेश्चन को हम लोग बनाएंगे। तो इस यहाँ पे आपको यही याद रखना है कि यदि कोई वृत्त है और उसके अंदर समकोण त्रिभुज बना हुआ है तो उस समकोण त्रिभुज का जो कर्ण होता है वो उस, उस वृत्त का परिधि, सॉरी व्यास होता है। I hope हमारी बातों को आप समझ गए होंगे। 67 नंबर क्वेश्चन में क्या बोल रहा है दोस्तों, बोल रहा है कि यदि a equal to minus one by three तथा b equal to minus one तो निम्नलिखित में से कौन सही होगा। तो इसमें बड़ा छोटा और बराबर का जो है बताने के लिए बोल रहा है कि बराबर होगा या छोटा होगा या बड़ा होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन बोल रहा है कि ए जो है आपका बी से छोटा है, ऑप्शन बी नंबर बोल रहा है कि ए बड़ा है बी से, सी नंबर ऑप्शन बोल रहा है कि ए जो है बड़ा है बी से या फिर बराबर है, डी नंबर ऑप्शन बोल रहा है कि ए जो है छोटा है बी से या फिर बराबर है। यानी कि आपका दे रखा हुआ है A equal to minus one by three और बी इक्वल टू आपका दिया रखा हुआ है माइनस वन। तो इसमें आप भाग कीजिएगा तो ये क्या हो जाएगा आपका minus minus zero point three three, यानी कि यह आपका रेकरिंग में आएगा, थ्री थ्री आते रहेगा, और बी बराबर यहाँ पे क्या है आपका माइनस वन है। तो आप संख्या रेखा पर इसको देखिए, ओके, समझने के लिए यहाँ पे संख्या रेखा लिख कर बना देते हैं। तो ये जीरो हो गया आपका, ये माइनस वन हो गया, या माइनस टू हो गया, ये वन हो गया और ये आपका दो हो गया। तो माइनस वन, तो ये जो है बी यहाँ पे है, क्या है यहाँ पे है बी, ओके, यहाँ पे बी है, और ये जो है ए जो है यहाँ, ये क्या है, कहाँ पे है जीरो पॉइंट थ्री थ्री, यानी कि जीरो के यहाँ पे जीरो के थोड़ा सा सटे हुए, यानी कि यहाँ पे होगा, तो यहाँ पे आपका ए है। तो यहाँ पे, यहाँ से आप बता सकते हैं कि इसमें कौन बड़ा है और कौन छोटा है। तो यहाँ से यदि देखा जाए तो सबसे बड़ा इसमें कौन है, जो जीरो के पास रहेगा वही ना रहेगा। तो यहाँ पे ए जो है आपका बड़ा है और बी जो है आपका छोटा है, ये बी जो है आपका छोटा है। देखने में तो लग रहा है कि माइनस वन है तो ये बड़ा है, लेकिन ये बड़ा नहीं है, ये क्या है, छोटा है। यानी कि इसको हम कैसे लिख सकते हैं, ए बड़ा है बी से। तो इस तरह का ऑप्शन कौन नंबर में दे, दे रखा हुआ है, किस न, कितने नंबर में, तो ए बड़ा है बी से, तो यहाँ पे बी नंबर ऑप्शन में दे रखा हुआ है इस तरह, तो इसलिए ऑप्शन नंबर बी जो है सही उत्तर होगा। तो आई होप आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। तो दोस्तों यदि अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे तो बोल रहा है क्या 68 नंबर क्वेश्चन, यदि दो व्यंजकों का महत्तम समावर्तक यानी एच सी एफ जो है एक्स प्लस वन दे रखा हुआ है तथा एल सी एम जो है एक्स का पावर फोर माइनस वन दे रखा हुआ है, यदि एक व्यंजक यानी एक व्यंजक दे रखा हुआ है एक्स स्क्वायर माइनस वन हो तो दूसरा व्यंजक ज्ञात करें। तो हमने एच सी एफ और एल सी एम में आपको एक फॉर्मूला बताया है, क्या बताया है, क्या बताया आपको, दोनों संख्याओं का गुणनफल। तो मान लीजिए कि दोनों संख्या ए और एक बी हो गया और बराबर होता है क्या, एल एच सी एफ और एल सी एम के गुणनफल के, यानी कि दोनों संख्या जो भी संख्या है उन सभी का गुणनफल उनके उन संख्याओं के एच सी एफ और एल सी एम के गुणनफल के बराबर होता है। तो यहाँ पे उसी का वैल्यू यहाँ पे डायरेक्ट पुट कर देंगे। आपको दे रखा हुआ है क्या, दूसरी संख्या आपको दे रखा हुआ है यहाँ पे, सॉरी कितना नंबर था, हाँ सिक्सटी एट नंबर। यहाँ पे आपको पहल दूसरी संख्या मालूम नहीं है, पहली संख्या मालूम है, क्या मालूम है, एक्स स्क्वायर माइनस वन आई इंटू में दूसरी संख्या मालूम नहीं है तो दूसरी संख्या बी ही रहने देते हैं, ओके। और आपका एच सी एफ मालूम है एक्स प्लस वन और एल सी एम मालूम है एक्स का power four minus one, x का power four minus one, okay. तो यहाँ से आप इसको फाइंड कीजिएगा बी का मान, तो बी इधर रह जाएगा और ये क्या है गुना में इधर आएगा तो भाग में आ जाएगा। आई होप आप समझ पा रहे होंगे। X plus one into x square, x के पावर फोर माइनस वन और बटा में x square minus one, okay. अब इसको जो है आप क्या लिख सकते हैं, इसको आप किस प्रकार लिख सकते हैं, ए स्क्वायर का होल स्क्वायर माइनस वन का होल स्क्वायर के रूप में लिख सकते हैं, यानी कि A square minus B square के फॉर्म में इसको लिख सकते हैं। तो जब इसको A square minus B square form में लिखेंगे तो क्या होगा, यार ए स्क्वायर प्लस एक बार जोड़ दीजिए एक बार घटा दीजिए, ये होगा। तो उसी तरह इसको भी हम लोग लिख लेंगे। तो इसको इसके इसके लिए हम लोग क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, एक बार और इसको आगे बढ़ाते हैं, एक्स प्लस वन इंटू में इसके लिए क्या लिख, लिखेंगे, इसके लिए क्या लिखेंगे, A square minus B square के फॉर्म में जब चेंज चेंज करेंगे तो एक्स स्क्वायर प्लस वन एक बार एक्स स्क्वायर माइनस वन लिखेंगे। अब बटा में आपका एक्स स्क्वायर माइनस वन है तो एक्स स्क्वायर माइनस वन रहने देंगे, ओके। अब ये माइनस वाला कैंसिल आउट कर देगा यहाँ पे माइनस वाले को, यानी कि एक्स स्क्वायर माइनस वन ऊपर में एक्स स्क्वायर माइनस वन को कैंसिल आउट कर देगा, आपका बचेगा क्या, एक्स प्लस वन इंटू में एक्स स्क्वायर प्लस वन। तो यहाँ पे भी आपको उत्तर, हाँ यहाँ पे उत्तर दे रखा हुआ है आपका क्या, यहाँ पे आपका बचा क्या सिर्फ एक्स प्लस वन इंटू में एक्स स्क्वायर प्लस वन, यही ना बचा। तो ये वाला जब बचा तो ये वाला ऑप्शन में देखेंगे तो ऑप्शन नंबर में कितना नंबर में दे रखा हुआ है आपका, डी नंबर ऑप्शन में देखा दे रखा हुआ है x plus one into x square plus one. तो इस तरह आपका ऑप्शन नंबर डी जो है सही उत्तर होगा। तो आई होप आप इस क्वेश्चन को भी समझ गए होंगे। यहाँ पे आपको दो H C F L C M में एक रूल होता है कि जो भी संख्या है जिसका आप एल सी एम और एच सी एफ निकाल रहे हैं उन सभी संख्याओं का गुणनफल बराबर होता है उन सभी संख्याओं के एच सी एफ और एल सी एम के। तो यहाँ पे दो गो संख्या का ना बात हो रहा है, तो दो गो संख्या का बात हो रहा है, तो दो गो संख्या को मान कर चलेंगे तो एक गो संख्या को मान लिए ए और एक संख्या को बी मान लिए और एच सी एफ और एल सी एम में मल्टीप्लाई कर दिया और दोनों एक दूसरे के बराबर। अब एक संख्या दे रखा हुआ है तो एक जगह पर हम लोग एक्स स्क्वायर माइनस वन रख दिए और आपका एच सी एफ और एल सी एफ दोनों रखा हुआ है उसको भी रख दिए। अब ये इधर गुना में था, इधर आया तो भाग में हो गया, तो उस तरह जो इसको हमको हम क्या किए कैलकुलेट किए, तो इस तरह हम लोग का x पे plus one into x square plus one जो है सही उत्तर के रूप में आ गया। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी जो है सही उत्तर होगा। आई होप आप क्वेश्चन को बढ़िया से समझ गए होंगे। तो सिक्सटी नाइन नंबर क्वेश्चन को देख लेते हैं। बोला है क्या आ, इतना का न्यूनतम पद होगा। तो ये जो है आपका कैंसिल आउट वगैरह यानी कि सरलीकरण चैप्टर से आपका दे रखा हुआ है, तो इसको हम लोग पहले बोर्ड पे लिख लेते हैं। तो इस क्वेश्चन को बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे, एक्स प्लस वन दे रखा हुआ है ना, एक्स प्लस फाइव देखा है, sorry x plus five x square plus seven x plus ten और बट्टा में क्या दे रखा हुआ है आपका एक्स प्लस थ्री और इंटू में x square plus ten x plus twenty five, ये नहीं दे रखा हुआ है। अब इस ये जो है आपका सरलीकरण चैप्टर में आ जाएगा, तो इसका सरलीकरण हम लोग कर देंगे। सरलीकरण करेंगे तो कैसे होगा, यानी कि इसको थोड़ा और छोटा करेंगे कैंसिल आउट करने के लिए, और क्योंकि जब तक इसको छोटा नहीं करेंगे तब तक इसका छोटा वैल्यू आएगा, तो इसका न्यूनतम वैल्यू बोल रहा है, तो इसको न्यूनतम करने के लिए इसको तोड़ लेंगे, इन दोनों को तोड़ेंगे। तो इन दोनों को तोड़ेंगे तो यहाँ पे आप इसको लिखिए एक्स प्लस फाइव है तो एक्स प्लस फाइव इंटू इसको क्या लिख सकते हैं, x square plus seven x plus ten है, तो इसका गुणनखंड करेंगे, तो गुणनखंड इसका करेंगे तो क्या होगा, एक स्टेप इसको यहाँ पे लिख सकते हैं क्या, हाँ एक्स प्लस फाइव इंटू में यहाँ पे एक्स स्क्वायर है, एक्स स्क्वायर प्लस में सात को तोड़ेंगे ऐसा भाग भाग में कि जो गुना करने पर दस और जो है जोड़ने या घटाने पर सात आए, तो पाँच एक्स प्लस टू एक्स लिख देंगे और प्लस में टेन, और बाटा में इसको एक्स प्लस थ्री है तो एक्स प्लस थ्री ही लिख सकते हैं क्योंकि इसको तो और छोटा कर नहीं सकते हैं। अब यहाँ पे इसको करेंगे छोटा तो एक्स स्क्वायर और दस एक्स को ऐसे दो भागों में बांटेंगे कि गुना करने पर पच्चीस एक्स स्क्वायर और जोड़ने या घटाने पर दस एक्स आए, तो इसको छोटा करेंगे तो क्या होगा आपका पचास पच्चीस यानी five x plus five x लिख सकते हैं और प्लस में ट्वेंटी फाइव है तो ट्वेंटी फाइव। अब यहाँ पे देखिए इसके लिए यहाँ पे कॉमन क्या हो जाएगा, एक्स कॉमन लेंगे तो एक्स कॉमन लेंगे तो एक्स बचेगा और यहाँ पे फाइव बचेगा तो फाइव हो गया। अब यहाँ पे क्या होगा, प्लस में टू कॉमन लेंगे तो टू कॉमन लेंगे यहाँ पे, जब टू कॉमन लेंगे तो क्या बचेगा, एक्स प्लस फाइव बचेगा। ओके, अब यहाँ पे ये वाला तो वैल्यू लिख दिया, अब बटा में जो है उसको लिखेंगे एक्स प्लस थ्री। अब यहाँ पे इसको इसको जो है ये करेंगे, छोटा करेंगे तो यहाँ पे क्या होगा आपका, एक्स कॉमन लेंगे तो एक्स कॉमन लेंगे तो x square x plus five यहाँ पे भी होगा और प्लस में यहाँ पे क्या कॉमन लेंगे, फाइव कॉमन लेंगे तो एक्स प्लस फाइव यहाँ पे भी होगा। ओके, अब इसका जो मान यहाँ पे लिख देंगे, नीचे दिख जाएगा नहीं दिखेगा ना, चलिए लिखने का प्रयास करते हैं, यहाँ पे लिख लेते हैं। ओके, इसको यहाँ पे लिख लेते हैं, तो यहाँ पे लिखेंगे तो एक्स प्लस फाइव है, एक्स प्लस फाइव और इंटू में अब क्या हो जाएगा आपका, इंटू में यहाँ पे एगो वैल्यू एक्स प्लस फाइव और एगो एक्स प्लस टू, तो एक्स प्लस फाइव इंटू में एक्स प्लस टू और बटा में वो क्या हो गया आपका एक्स प्लस थ्री है, एक्स प्लस थ्री हो गया और इंटू में आपका एगो एक्स प्लस फाइव इसमें से लेंगे और एगो एक्स प्लस फाइव ये बाहर वाला लेंगे, तो एक्स प्लस फाइव इंटू में एक्स प्लस फाइव यानी दोनों एक्स प्लस फाइव है, तो यहाँ पे एक्स प्लस फाइव लिख दिया। ओके, अब देखेंगे इनमें कैंसिल आउट कौन कौन हो रहा है, तो इसमें कैंसिल आउट कौन कौन हो रहा है, x plus five, x plus five, x plus five और एक्स प्लस फाइव। बच क्या रहा है, ऊपर में एक्स प्लस टू और नीचे में एक्स प्लस थ्री, यानी कि एक्स प्लस टू और बटा एक्स प्लस थ्री जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा, सबसे न्यूनतम वैल्यू। और ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, क्वेश्चन में क्या दे रहा हुआ, दे रखा हुआ है, हाँ एक्स प्लस टू बटा x plus x, x plus three, हाँ ऑप्शन नंबर ए जो है सही उत्तर होगा, ऑप्शन नंबर ए ही आपको राइट आंसर इस तरह के क्वेश्चन का पिक करना होगा। इस तो इस तरह करने के लिए थोड़ा सा ये जो गुणनखंड होता है उसको तोड़ना पड़ता है और उसके बाद जो है कैंसिल आउट वगैरह करना पड़ता है, यानी थोड़ा सा कैलकुलेशन करना पड़ता है, उसके बाद इस तरह के क्वेश्चन का सोल्यूशन निकल पड़ता है। तो आई होप आप इस क्वेश्चन को समझ पा रहे होंगे। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपको सेवेंटी नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, ये थोड़ा सा काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपका आईटीआई एंट्रेंस एग्जाम में भी पूछ रखा हुआ है ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बोल रहा है क्या, एक संख्या m 25 से विभाज्य है, ये संख्या, एक संख्या जो m है वो 25 से विभाज्य है, यदि m प्लस फाइव इंटू में m प्लस वन को 25 से भाग किया जाए यानी कि विभाजित किया जाए तो शेषफल क्या होगा। तो कुछ भी नहीं है, थोड़ा सा हमने इसको जो है आईटीआई एंट्रेंस एग्जाम का जब हम लोग पढ़ा रहे थे प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन, तो इस क्वेश्चन को हम लोग सरलीकरण में यानी कि सिंप्लीफिकेशन में कर चुके हैं। तो जो विद्यार्थी इस हमारे उस वीडियो को देखे होंगे इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन जो है जानते होंगे कि क्या होगा। तो देखिए यहाँ पे आपका बोल रहा है कि एम, एम जो है, एम जो है ये 25 से विभाज्य है, यानी कि एम में जब 25 से भाग करेंगे तो ये पूरा पूरा कैंसिल आउट हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको बोल रहा है क्या कि यदि यदि m plus five m plus one में पच्चीस से भाग करें तो ये क्या कैंसिल आउट होगा, या और यदि कैंसिल आउट हो वो करेगा तो कितना शेषफल आएगा, जीरो शेषफल आएगा या कुछ भी नहीं शेषफल आएगा या कुछ आएगा। तो इसको फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग सॉल्व करते हैं। तो इसको जो है आप गुणनखंड कर लीजिए, यानी कि गुना कर लीजिए तो m में m से गुना करेंगे तो एम स्क्वायर और प्लस में फिर m में वन से गुना करेंगे m और प्लस में फिर इस फाइव से गुना करेंगे तो फाइव फाइव एम हो जाएगा और उसके बाद प्लस में फाइव में वन से गुना करेंगे तो फाइव होगा। आई होप आप समझ पा रहे होंगे यहाँ पे पच्चीस से पच्चीस बटा में, ओके हाँ दिख रहा है ना। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये आपका एम स्क्वायर हो गया, अब ये एम और फाइव एम सिक्स एम हो गया और प्लस में फाइव है तो फाइव और बाटा में पच्चीस। अब यहाँ से आप इस क्वेश्चन का आंसर बता सकते हैं। अब आप जब पिछले वीडियो देखे हैं हमारा तो आप बता पा रहे होंगे यहाँ पे आपका आंसर क्या होगा। तो यहाँ पे जो है आप पच्चीस को देखिएगा तो पच्चीस तो जो है एम को कैंसिल आउट कर रहा है। यहाँ पे आपको क्वेश्चन में ही बोला है कि पच्चीस जो है एम को विभाज्य कर दे रहा है, तो एम को तो कैंसिल आउट कर देगा और हयो एम को कैंसिल आउट कर देगा, बचेगा शेष, शेष सिर्फ क्या बचेगा, फाइव ही ना बचेगा। तो ये फाइव जो है आपका सही उत्तर के रूप में आएगा। अब ये नहीं समझ में आया तो मान लीजिए कि, कि छत्तीस ही है, छत्तीस ही है कि ये जो है आपका छः से विभाज्य है, ओके। अब इस छत्तीस को हम तोड़ कर लिखेंगे, यानी कि एक बार लिख दे, दे रहे हैं बारह और एक बार लिख रहे हैं अठारह और एक बार लिख रहे हैं आपका क्या लिख दे रहे हैं, आ, क्या लिख दे रहे हैं, अच्छा बारह और अठारह कितना हो गया, तीस हो गया ना। उसके बाद एक बार लिख दे रहे हैं दो और एक बार तीन लिख दे रहे हैं, ओके। तो यहाँ पे आप देखिएगा तो अब बाटा में छः है तो छः, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं तो छः तो बारह को कैंसिल आउट कर रहा है कि नहीं, और ये भी छः अठारह को कैंसिल आउट कर रहा है, लेकिन दो और तीन को कैंसिल आउट नहीं कर रहा है ना। तो इसी तरह प्रकार का ये भी है, यानी कि आप पच्चीस जो है एम को कैंसिल आउट कर रहा है तो आप पच्चीस एम में कितना से गुना कीजिए वो क्या होगा, पच्चीस से कैंसिल आउट होगा। तो हयो तो कैंसिल आउट हो गया पच्चीस से, हयो कैंसिल आउट हो गया, बचा सिर्फ क्या, ये पाँच जो बचा है वही उसका सही उत्तर है। और ऑप्शन की बात करें तो option number A is correct answer for this question हो जाएगा। तो आई होप आप इस क्वेश्चन को समझ पा रहे होंगे और समझ गए होंगे। तो आगे बढ़ते हैं और इसमें कुछ भी डाउट वगैरह है तो आप कमेंट बॉक्स में बोल सकते हैं, हम उसका रिप्लाई देने का प्रयास करेंगे, ओके। तो दोस्तों यदि अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ा जाए तो अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, सेवेंटी वन नंबर क्वेश्चन बोल रहा है कि 21 प्लस चौबीस प्लस सत्ताईस प्लस डॉट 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 इक्यावन का मान होगा क्या, क्या होगा मान। तो इसका आपको फाइंड आउट करने के लिए थोड़ा सा आपका वैल्यू निकालना पड़ेगा। यहाँ पे जो है आपका एक सीक्वेंस दे रखा हुआ है, सीरीज दे रखा हुआ है, क्या दे रखा हुआ है, इक्कीस Plus twenty four plus twenty seven plus dot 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 आपका प्लस इक्यावन तक दे रखा हुआ है। और इसमें जो है आपका इस सबका योगफल निकालना है, यानी कि आप एपी में पढ़े होंगे एस एन जो है आपका फाइंड आउट करना है। और आप इसको देखेंगे कि ये एपी में है कि नहीं, तो इसमें तीन जोड़ेंगे चौबीस, इसमें तीन जोड़ेंगे चौबीस, यानी कि अंतर जो है समान है, इसलिए ये जो है सीरीज आपका एपी में है, अर्थमेटिकल प्रोग्रेशन में है, यानी कि समांतर श्रेणी में है। तो समांतर श्रेणी में पदों का योग, ये पदों का योग के रूप में है, तो पदों का योग बराबर क्या होता है, N by two into N by two into two A plus N minus one I into D होता है। तो आपको यहाँ पे एन जो है पदों की संख्या यहाँ से ज्ञात करना होगा पहले। तो पदों की संख्या पहले ज्ञात करने तो पद की संख्या कैसे ज्ञात कर सकते हैं, A N plus A N equal to, sorry दोस्तों, ए एन इक्वल टू क्या होता है आपका A plus N minus one into D होता है। तो यहाँ पे ए एन आपका अंतिम पद दे रखा हुआ है इक्यावन, तो इक्यावन हो गया। अब ए, ए यानी कि प्रथम पद दे रखा हुआ है आपका इक्कीस, तो इक्कीस हो गया, प्लस में एन नहीं दे रखा हुआ है उसको उसी तरह रहने देते हैं, N minus one into D, D क्या, क्या दे रखा हुआ है आपका थ्री, तीन तीन को बढ़ रहा है तो वही ना आपका समांतर माध्य हो गया, यानी कि आपका जो डिफरेंट है वो तीन आ रहा है, तो यहाँ पे थ्री हो गया। अब यहाँ पे से देखेंगे तो इस इक्कीस को इधर लेकर माइनस कर देंगे तो यहाँ पे इक्यावन में से इक्कीस घट जाएगा तो क्या हो जाएगा, तीस हो जाएगा, और ये गुना में इधर आएगा तो आपका भाग में आ जाएगा, तो यहाँ पे N minus one equal to क्या आ जाएगा, तीन दहा के तीस यानी कि दस आ जाएगा। तो दस बार N minus one equal to दस हो गया, तो इसलिए एन इक्वल टू आपका क्या हो जाएगा, ये इधर आकर जुड़ जाएगा तो ग्यारह हो गया। ओके, तो एन का मान आपका ग्यारह हो गया। तो अब यहाँ पे एन का मान जब ग्यारह आ गया तो इसमें एन का मान रख देंगे तो जो है आपका वैल्यू फाइंड आउट हो जाएगा। तो चलिए रख देते हैं। तो एन का जगह पे ग्यारह रखेंगे तो ग्यारह बटा दो और इंटू में टू ए, तो ए का मान इक्कीस है तो इक्कीस में दो से गुना कर देंगे बयालीस हो जाएगा, और प्लस में एन माइनस वन यानी कि ग्यारह में से एक घटा देंगे तो दस और इंटू में डी, तो डी का मान क्या है तीन है तो तीन से गुना। अब उसके बाद इसको बढ़ाएंगे आगे तो ग्यारह बटा दो और उसके बाद गुना और ये बयालीस और दस तीन तीस कितना हो जाएगा बहत्तर हो जाएगा। अब इस दूसरे बहत्तर को कैंसिल आउट कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा आपका कैंसिल आउट होगा छत्तीस होगा, और उसके बाद छत्तीस में ग्यारह से गुना कर देंगे तो ये क्या होगा आपका छत्तीस और ये आपका छत्तीस, छः छः तीन नौ आया यहाँ पे तीन। ओके, तो तीन सौ छियानवे जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा। और ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। तो इस तरह के क्वेश्चन हम लोग इस तरह बना, बनाते हैं। तो पहले आपको एन यहाँ पे ए पी दे रखा हुआ था, यानी कि एक समांतर श्रेणी में दे रखा हुआ था सीरीज, उस श्रेणी से, सीरीज से आपको पदों का योगफल ज्ञात करने के लिए बोल रहा था। तो इस का जो है आपका फॉर्मूला होता है S N equal to N by two into two A plus N minus one into D होता है। तो इस पर आपको ज्ञात करने के लिए फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ए मालूम होना चाहिए, एन मालूम होना चाहिए, डी मालूम होना चाहिए। तो ए और डी तो मालूम है लेकिन एन मालूम नहीं है, तो एन के लिए हम ये वाला फार्मूला यूज करके एन फाइंड फाइंड आउट कर लेंगे। उसके बाद जब फाइंड आउट होगा ए का मान, एन का मान फाइंड आउट हो जाएगा तब इसको इस पर आप वैल्यू पुट करके इसको इसका मान ज्ञात कर सकते हैं। तो आई होप आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, सेवेंटी टू नंबर क्वेश्चन है और बोल रहा है कि ए इक्वल टू दे रखा हुआ है, बी इक्वल टू दे रखा हुआ है, उसके बाद ए गुना बी आपको फाइंड आउट करने के लिए बोल रहा है। तो ये क्वेश्चन जो है आपका काफ़ी सिंपल है, इसमें कुछ नहीं करना है। चलिए इसको भी हम लोग कर लेते हैं। तो आपको दे रखा क्या है, ए इक्वल टू दे रखा हुआ है आपका फोर का पावर फाइव इंटू सेवन का पावर थ्री, और बी इक्वल टू क्या दे रखा हुआ है आपका सेवन का सेवन स्क्वायर इंटू फोर का पावर सिक्स, यही ना दे रखा हुआ है। जी हाँ, यही दे रखा हुआ है। आपको फाइंड आउट क्या करना है, ए गुना बी, तो ए गुना बी तो ए का मान रख देंगे फोर का पावर पाँच और सेवन का पावर तीन, और उसके बाद गुना को गुना बी का मान सात का पावर दो और गुना चार का पावर छः। तो यहाँ पे जो है बेस जो समान है उसको देखेंगे तो बेस चार और यहाँ पे चार समान है और इसका पावर को क्या कर देंगे, जोड़ देंगे, तो चार है तो चार, इसका पावर छः और पाँच ग्यारह, गुना में क्या होता है पावर को जोड़ दिया जाता है, तो उसी तरह यहाँ पे भी गुना में पावर को जोड़ देंगे तो छः पाँच ग्यारह हो जाएगा, ग्यारह गुना है गुना, और यहाँ पे भी सेम है बेस, तो सात का पावर तीन और सात का पावर दो क्या हो जाएगा, सात का पावर पाँच हो जाएगा। इस तरह ये जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा। ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन ग्यारह और पाँच कहाँ दे रखा हुआ है, आ, ए नंबर ऑप्शन में ही इसका आंसर छुपा हुआ है, इसलिए ए नंबर ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। तो आई होप आप इस क्वेश्चन को भी समझ गए होंगे। तो इसी तरह जो है आप चलिए अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन 73 नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एम जो है एक कार्य को अकेला 50 दिनों में पूरा करता है, एम एन से 10% कम कार्यकुशल है, यानी कि एम जो है एन से 10% कम कार्यकुशल है, तो एन अकेला उस कार्य को कितने दिन में करेगा। जब एम यहाँ पे एम जो है जब 50 दिनों में कर रहा है और यहाँ पे आपको बताया गया है कि एम जो है ये एम एन से एन से 10%, हाँ जी हाँ दोस्तों एन से 10% कम, यानी कि एन का नब्बे बटा सौ है, एन का नब्बे बटा सौ है। तो यहाँ से हम लोग इसको ज्ञात करेंगे तो क्या कैसे ज्ञात कर सकते हैं। अब एम का वैल्यू जो है आपका पचास यानी कि उस कार्य को करने में पचास दिन लगाता है, तो आपके से पूछा है क्या कि एन जो है वो कार्य करने में कितना दिन लगाएगा। यहाँ पे से दोस्तों यदि एन का मान आप ज्ञात कर रहे हैं तो एन का मान क्या होगा, यानी कि एन उस कार्य को कितना दिन में करेगा। जब एम पचास दिन में कर रहा है तो इससे जो है हई एन जो है दस परसेंट का अधिक कार्य कुशल है, तो आप क्या कर देंगे इसमें नब्बे गुना सौ से क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे। तो यहाँ से आपका सौ एक जीरो एक जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा, आपका क्या हो जाएगा नौ पचे पैंतालीस जो है सही उत्तर होगा। और इसी इस क्वेश्चन का जो है राइट आंसर पैंतालीस होगा, यानी कि एन जो है उस कार्य को पैंतालीस दिनों में पूरा करा करेगा। क्यों? क्योंकि एन जो है इस एम से अधिक यानी दस परसेंट अधिक कार्य कुशल है, आई होप आप समझ रहे होंगे। तो यहाँ पे आपका 45 कौन नंबर ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर बी जो है 45 दिया रहा है, इसलिए ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा। तो आई होप आप इस क्वेश्चन को समझ पा रहे होंगे और समझ गए होंगे। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपका बोल रहा है कि तीन नल जो है आर एस तथा टी एक टंकी को क्रमशः नब्बे, सौ तथा 120 मिनटों में भर सकते हैं। यदि सभी नलों को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी कितने मिनट में भर जाएगी। तो यहाँ पे आपका टंकी की क्षमता तो दे रखा हुआ है और बोल रहा है कि एक साथ सबको खोल दिया जाए तो आपका क्या होगा। तो एक साथ जब भी खोला जाएगा तो एक एक साथ खोला जाएगा तो ए का कार्य क्षमता क्या है आपका, ए आर के लिए आर एस टी, आर के लिए कितना हो जाएगा आपका कार्य क्षमता एक बटा नब्बे उस कार्य को करने के लिए, और एस के लिए सौ दिन में, सौ दिन में कर, सौ मिनट में कर रहा है ना, तो एक बटा सौ हो जाएगा। और टी के लिए आपका एक सौ एक सौ बीस मिनट में कर रहा है तो एक सौ एक सौ अस्सी में कर रहा है तो वन बाई एक सौ अस्सी हो जाएगा। ओके, अब इस सबको ऐड कर देंगे तो ये क्या हो जाएगा, सब मिलकर जो है उस कार्य को कितना देर, कितना देर में करेंगे, ये आपका सही उत्तर होगा। तो यहाँ पे इसका वैल्यू निकाल लेते हैं। तो नब्बे और सौ और एक सौ अस्सी का आ, क्या करेंगे हम लोग, एलसीएम निकालेंगे तो नब्बे सौ और एक सौ अस्सी का एलसीएम आप मान लीजिए कि अठारह सौ आ रहा है, क्या आ रहा है अठारह सौ, भाई कितना बार में कैंसिल होगा, बीस बार में, सौ में अठारह से अठारह बार में, प्लस में अठारह में अठारह सौ दस बार में। ओके, अभी सबको ऊपर वाला को ऐड कर देंगे तो दस और बीस तीस, तीस अठारह अड़तालीस और बटा में अठारह सौ हो गया यहाँ पे। अब इसको कैंसिल आउट करेंगे तो यहाँ पे चौबीस दूना अड़तालीस, यहाँ पे आपका नौ सौ हो जाएगा, और फिर यहाँ पे बारह दूना चौबीस, यहाँ पे कितना हो जाएगा आपका पैंतालीस दूना नब्बे साढ़े चार सौ, फिर छः दूना बारह, यहाँ पे आपका बारह दूना चौबीस दूना अड़तालीस, दो सौ पच्चीस हो गया। अब ये तो, तो, तो हो गया तीनों मिलकर उस कार्य को कितना दिन में करेंगे, यानी कि कितना देर में करेंगे, क्षमता हो गया। तो इसको क्या कर देंगे, पूरा पलट देंगे तो ये टोटल समय निकल जाएगा, यानी कि जो तीनों मिलकर कार्य करेंगे वो कितना देर में करेंगे वो आपका सही उत्तर के रूप में आएगा। तो इसको पलट देंगे तो नीचे दो सौ पच्चीस है तो दो सौ पच्चीस ऊपर, और बटा में छः है तो छः, यहाँ पे इसको कैंसिल आउट करेंगे तो कितना बार में कैंसिल होगा, छत्तीस अठारह, और फिर चार बचेगा तो छः छः सत्ते बयालीस, उसके बाद छः पचे तीस, यानी कि सैंतीस दशमलव पाँच जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा। सैंतीस दशमलव पाँच मिनट में जो है इस ये तीनों टंकी जो है एक साथ खोल खोल दिया जाएगा तो भर जाएगा। तो ये तीनों जब नल एक साथ खोला जाएगा तो सैंतीस दशमलव पाँच मिनट में जो है आपका टंकी भरेगा। तो दोस्तों यदि आप अगला क्वेश्चन है कि सेवेंटी फाइव नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे तो क्या बोल रहा है कि एक समचतुर्भुज है जिसकी भुजा 20 सेंटीमीटर है तथा एक विकर्ण 24 सेंटीमीटर है का क्षेत्रफल क्या होगा। यानी कि एक समचतुर्भुज दे रखा हुआ है, यानी कि समचतुर्भुज की मतलब क्या कि चारों भुजाएं एक दूसरे के बराबर। ये आपका एक समचतुर्भुज दे रखा हुआ है, इसमें एक भुजा जो है आपका 20 सेंटीमीटर दे रखा हुआ है और एक विकर्ण जो है आपका कितना दे रखा हुआ है 24 सेंटीमीटर जो है एक विकर्ण दे रखा हुआ है। यानी कि ये वाला मान लीजिए कि विकर्ण चौबीस सेंटीमीटर दे रखा हुआ है और ये आपका विकर्ण नहीं दे रखा हुआ है, यानी कि ये वाला विकर्ण आपको फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पे आपको यहाँ पे आपको फाइंड क्या करने के लिए बोल रहा है कि जो है उसका क्षेत्रफल क्या होगा। तो क्षेत्रफल समचतुर्भुज का क्षेत्रफल क्या होता है, क्षेत्रफल बराबर आपका होता है वन बाई टू इंटू आपका दोनों विकर्णों का गुणनफल, यानी कि दोनों विकर्णों का गुणनफल। ओके, तो यहाँ पे दोनों विकर्णों का गुणनफल ज्ञात ज्ञात होगा तब ना, तो एगो तो विकर्ण मालूम है लेकिन एगो विकर्ण यानी दूसरा विकर्ण आपको फाइंड आउट करना पड़ेगा, तभी जाके आप इस चतुर समचतुर्भुज का क्षेत्रफल निकाल पाएंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इस को ज्ञात करते हैं। तो समचतुर्भुज में एक रूल होता है कि फोर गुने भुजा स्क्वायर, समचतुर्भुज में क्या होता है कि फोर गुने भुजा स्क्वायर के बराबर जो है आपका इस डी वन का स्क्वायर और प्लस डी टू का स्क्वायर के योगफल के बराबर होता है, यानी कि पहले और दूसरे विकर्णों के स्क्वायर के योगफल के बराबर आपका फोर गुने भुजा स्क्वायर होता है। समचतुर्भुज में ये रूल होता है। तो इस तरह से हम लोग यहाँ से डी टू जो है फाइंड आउट कर सकते हैं। तो चार गुने भुजा स्क्वायर मतलब बीस का स्क्वायर आई इक्वल टू में डी वन का स्क्वायर मतलब चौबीस का स्क्वायर और प्लस में डी टू का होल स्क्वायर हो जाएगा। ओके, अब यहाँ पे चार दो सौ बीस का स्क्वायर क्या हो जाएगा, चार सौ हो जाएगा, और चार सौ में चार से गुना करेंगे तो सोलह सौ हो जाएगा। अब सोलह सौ और इधर चौबीस का स्क्वायर है तो चौबीस का स्क्वायर मतलब कि पाँच सौ छिहत्तर, पाँच सौ छिहत्तर इधर प्लस में इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा, तो माइनस में पाँच सौ छिहत्तर हो गया आपका। इधर डी टू का होल स्क्वायर फाइंड आउट करना है तो डी टू का निकाल देंगे, तो डी टू इक्वल टू आपका क्या हो जाएगा आपका यहाँ से डी टू स्क्वायर ना है तो स्क्वायर है तो इधर आपका रूट अंडर चल जाएगा, तो सोलह में से पाँच सौ छिहत्तर घट जाएगा तो क्या होगा आपका एक हज़ार चौबीस होगा। जी हाँ, एक हज़ार चौबीस होगा, माइनस करेंगे तो। अब यहाँ पे एक हज़ार चौबीस किसका वर्गमूल होता है आपका थर्टी टू का वर्गमूल होता है। तो यहाँ से आप डी वन फाइंड आउट हो गया, डी वन तो दिया हुआ है और डी टू आपका फाइंड आउट हो गया क्या थर्टी टू हो गया। तो यहाँ से आपका दोनों वैल्यू मालूम हो गया। तो अब यहाँ पे हम लोग उस वैल्यू को पुट कर देंगे और आंसर ज्ञात कर लेंगे। तो चौबीस हो गया एगो और एगो कितना है आपका बत्तीस है तो बत्तीस। अब यहाँ से कैंसिल आउट करेंगे तो दो से एक कैंसिल होगा, कैंसिल आउट हो जाएगा बारह बार में, और बारह में बत्तीस से गुना करेंगे तो कितना होगा बत्तीस में बारह से गुना कर दीजिए तो बत्तीस दूना चौंसठ और यहाँ पे बत्तीस क्या होगा चार छः दो आठ है कि तीन, यानी कि तीन सौ चौरासी जो है आपका आ रहा है। तो तीन सौ चौरासी जो है सेंटीमीटर स्क्वायर इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा। ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पे option number B is correct answer for this question हो जाएगा। तो I hope आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। एक बार और समझ लेते हैं। समचतुर्भुज दे रखा हुआ है, उसमें एक विकर्ण चौबीस दे रखा हुआ है, एगो विकर्ण नहीं दे रखा हुआ है, उसका एगो भुजा दे रखा हुआ है बीस। तो जब एगो भुजा बीस है यानी कि चारों भुजा बीस बीस होगा, तो जब भुजा मालूम रहता है तो समचतुर्भुज का हम क्षेत्रफल निकाल नहीं सकते हैं। निकालते कैसे हैं, समचतुर्भुज का क्षेत्रफल वन बाई टू गुने दोनों विकर्णों के गुणनफल से ज्ञात करते हैं। तो दोनों विकर्ण का विकर्ण दिया दिया रहता तो आप आसानी से ज्ञात कर सकते थे, लेकिन यहाँ पे एगो विकर्ण दे रखा हुआ है, एगो नहीं दे रखा हुआ है, तो आपको एगो विकर्ण और ज्ञात करना होगा। एगो विकर्ण और ज्ञात करने के लिए आपको ये वाला फॉर्मूला यूज करना होगा, फोर गुने भुजा स्क्वायर इक्वल टू दोनों विकर्णों के स्क्वायर का योग। ओके, उस तरह हम लोग यहाँ पे वैल्यू पुट करेंगे। तो यहाँ से आप क्या करेंगे करेंगे डी टू का मान ज्ञात कर लेंगे थर्टी टू। अब जब दोनों मालूम हो गया तो यहाँ पे वैल्यू पुट कर देंगे, जिस तरह आपका तीन सौ चौरासी जो है सही उत्तर आ जाएगा। तो आई होप आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। तो अगला question seventy six number question screen पर आप देख पा रहे होंगे, बोल रहा है क्या कि एक दुकानदार क्रय मूल्य से 60 परसेंट अधिक अंकित मूल्य वाली कमीजों पर 35 परसेंट की छूट देता है और जय ने सात सौ अट्ठाईस रुपये में कमीज खरीदी, उस कमीज का क्रय मूल्य क्या था? यानी कि मान लो यहाँ पे इसको हम लोग सॉल्व करेंगे इस क्वेश्चन को, तो क्या लिखेंगे, आपका दे रखा हुआ है आपका क्रय मूल्य से 60 परसेंट अधिक अंकित करता है, यानी कि मान लो कि क्रय मूल्य क्या था आपका एक्स था, ओके। अब एक्स पर 60 परसेंट अधिक यानी कि एक सौ साठ बटा सौ हो गया, ओके। अब उसके बाद जो है इस पर अधिक अंकित करके 35 परसेंट का छूट देता है, यानी कि इस पे ये एक सौ साठ, एक सौ साठ तो कर दिया, यानी कि अधिक एक सौ साठ परसेंट अधिक कर दिया उस मूल्य, उस क्रय मूल्य पर मूल्य को। तो जब एक साठ परसेंट अधिक कर दिया, अब उसके बाद जो है उस अंकित मूल्य पर, यानी कि इस पूरे पर, इस अंकित मूल्य पर कितना परसेंट का छूट दे रहा है, पैंतीस परसेंट का। आई होप पैंतीस परसेंट, जी हाँ दोस्तों पैंतीस परसेंट का छूट दे रखा हुआ है। तो पैंतीस परसेंट का छूट दे रखा हुआ है, यानी कि क्या हो जाएगा आपका सिक्सटी फाइव बाई हंड्रेड हो गया। छूट मतलब माइनस, और आ, क्या होगा वृद्धि मतलब यानी कि आपका जब लाभ होगा या आप उस पर अधिक अंकित कर रहे हैं तो उसमें सौ से प्लस करके लिखेंगे। आप जब माइन पैंतीस छूट वगैरह दिया जाता है तो सौ में से माइनस करके लिखते हैं, तो पैंसठ बटा सौ हो गया। अब इस पूरे को, ये पूरा जो है, अब इस पूरे को खरीदने में कितना रुपया लगा रहा है अजय, तो अजय जो है लगा रहा है रुपया आपका सात सौ अट्ठाईस रुपया लगा रहा है। अब इसको जो है आप कैंसिल आउट कर देंगे, इस तरह जो है आपका सही उत्तर आ जाएगा। आप इसको कैंसिल आउट कर लेते हैं, क्या होगा आपका ये जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा, आठ दूना सोलह या आपका पाँच दूना दस, यहाँ से आपका कैंसिल आउट होगा कितना बार में तेरह पच्चीस पैंसठ और यहाँ पे बीस पाँच सौ, ओके। अब कौन कैंसिल आउट होगा, कोई नहीं होगा। यहाँ पे चार दूना आठ, यहाँ पे दस दूना बीस, पाँच दूना दस, यहाँ पे दो दूना चार, ओके। अब ये तेरह से इसको कैंसिल आउट करेंगे तो तेरह चौका तेरह पचास पैंसठ, तेरह पचास पैंसठ और उसके बाद सात तेरह छः अठहत्तर, यानी कि आपका तेरह से छप्पन बार में कैंसिल आउट हो गया। अब ये दो को इससे कैंसिल आउट कर देंगे तो अट्ठाईस बार में हो गया। अब यहाँ से आपका क्या आया, एक्स बराबर बाटा में सिर्फ बचा है पच्चीस बचा है तो उधर आएगा तो गुना में चला जाएगा, तो अट्ठाईस में पच्चीस से गुना कर देंगे, तो अट्ठाईस में जब पच्चीस से गुना करेंगे तो कर लेते हैं एक बार, आठ पाँच चालीस, पाँच दूना दस, चार चौदह, और अट्ठाईस दूना छप्पन, जो ऐड करेंगे तो छः चार दस, छः एक सात, छः पाँच एक छः एक हासिल सात, सात सौ जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा। तो यहाँ पे ऑप्शन की बात करें तो option number B is correct answer for this question होगा, यानी कि क्रय मूल्य पूछ रहा है और आप क्रय मूल्य एक्स माने हैं तो एक्स का वैल्यू आपका क्या निकल कर आया है सात सौ। तो इस तरह हम लोग इस क्वेश्चन को करेंगे। तो I hope आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन दो जो है आपका सेवेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन, आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, बोल रहा है क्या, यदि cos A minus B is equal to three by five तथा tan A plus tan A into tan B is equal to two है, तब आपका जो है कौन सा वैल्यू आपका जो है सही उत्तर होगा। तो यहाँ पे आपका ऑप्शन दे रखा हुआ है ए बी सी, चार गो वैल्यू दे रखा हुआ है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लोग इसको सॉल्व करते हैं। तो सेवेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन को हम लोग क्या कर लेते हैं, बोर्ड पे इसको सॉल्व करना पड़ेगा, तो इसको सॉल्व करते हैं। ओके, तो आपका क्या रखा दे रखा हुआ है आपका कॉस ए माइनस बी, यही ना दे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्वेश्चन इस तो फर्स्ट ऑफ ऑल इस क्वेश्चन को यदि लिखा जाए बोर्ड पर तो क्या दे रखा हुआ है आपका cos A minus B equal to आपका थ्री बाई फाइव दे रखा हुआ है। ओके, तो यहाँ पे cos A minus B equal to three by five रखा हुआ है, इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, कॉस ए माइनस बी के फॉर्म में तोड़ लेते हैं। इनका फॉर्मूला क्या होता है, cos A into cos B, minus जब रहता है तो यहाँ पे क्या होता है, प्लस होता है, तो sine A into sine B हो जाएगा। Okay, sine B equal to आपका क्या हो गया, थ्री बाई फाइव है तो थ्री बाई फाइव हो गया। ओके, तो ये जो है आपका इसको एक इक्वेशन नंबर फर्स्ट मान लीजिए। ओके, अब तथा में एक और दे रखा हुआ है tan A into tan B, तो एगो tan A into tan B equal to क्या दे रखा हुआ है आपका, हाँ दो दे रखा हुआ है तो दो हो गया। ओके, अब इसको क्या करेंगे, टेन को साइन और कॉस में तोड़ेंगे तो टेन थीटा बराबर क्या होता है, साइन बटा कॉस होता है, तो उसी तरह यहाँ पे साइन ए बटा कॉस क्या लिख देंगे, कॉस ए इंटू में आपका टेन बी है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, साइन बी बटा में कॉस बी हो जाएगा। ओके, तो ये पूरा जो है आपका एक ही रेखी में ले लेते हैं, क्यों, क्योंकि दोनों में तो मल्टीप्लाई ही नहीं करना है, तो जब मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये पूरा एक ही बटा के अंदर आ जाएगा। अब ये क्या हो गया, दो हो गया। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, इसको इसको इधर लेके चले जाएंगे, यानी कि तिरछा तिरछी मल्टीप्लिकेशन कर लेंगे तो साइन ए इक्वल टू आपका क्या होगा, sine A into sine B equal to आपका हो जाएगा, ये गुना हो जाएगा दो से, तो दो cos A into cos B हो जाएगा। ओके, यहाँ पे कॉस बी हो गया। अब देखिए ये इक्वेशन सेकंड मान लीजिए, इसको इसको इक्वेशन मान लेंगे दोस्तों, तो ये दो नंबर इक्वेशन हो गया, अब ये आपका फर्स्ट नंबर इक्वेशन हो गया। अब यहाँ से आप देखिएगा तो यहाँ से आपका sine A into sine B जो है आपका इतना आ गया है, तो यहाँ इसको जो है इसका मान, इसका मान जो है यहाँ पे हम लोग पुट कर देते हैं, यानी कि समीकरण यहाँ से आप चलेंगे आगे तो समीकरण एक तथा दो से एक तथा दो से क्या हो जाएगा आपका, यहाँ पे cos A into cos B है तो cos A into cos B उसी तरह रहने देंगे, cos A into cos B हो गया। आप प्लस में क्या है आपका sine A into sine B, तो प्लस में sine A into sine B equal to क्या है आपका दो cos A into cos B, तो यहाँ पे हो जाएगा दो cos A into cos B. I hope आपको दिख रहा होगा, जी हाँ ओके। अब इसको आगे बढ़ाएंगे, आई बराबर में आपका क्या है, बराबर में दो, बराबर में आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे थ्री बाई फाइव है तो थ्री बाई फाइव बराबर में आपका थ्री बाई फाइव है, ओके। अब इसको थोड़ा सा और आगे बढ़ाएंगे तो यहाँ पे cos A into cos B और दो cos A into cos B, यानी कि एक गो आई दो गो, कितना हो जाएगा three cos A into cos B हो गया, okay okay. I equal to में आपका थ्री बाई फाइव है तो थ्री बाई फाइव। अब ये थ्री से थ्री कैंसिल आउट हो जाएगा। अब यहाँ पे आपका क्या बच कर बच क्या रहा है आपका cos A into cos B equal to one by five आ रहा है। तो यहाँ पे cos A into cos B equal to one by five आ रहा है और यही जो है आपका ऑप्शन में दे रखा हुआ है। तो ऑप्शन कितने नंबर में दे रखा हुआ है देख लेते हैं, cos A into cos B equal to one by five option number A में ही दे रखा हुआ है, तो इसलिए ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा। तो इसमें हम लोगों को कुछ नहीं करना था, जो है आपका cos A minus B दे रखा हुआ था तो इसको cos A minus B के फॉर्म में तोड़ दिए, तो इसको फॉर्मूले के रूप में तोड़ दिया। उसके बाद tan A into tan B आपको दे रखा हुआ था तो इसको भी साइन कॉस के रूप में तोड़ दिया। उसके बाद देख रहे हैं कि यहाँ पे जो है sine A into sine B equal to two cos A into cos B आ रहा है, तो इसका जो वैल्यू है हम लोग यहाँ पे पुट कर दिए। जब पुट किए तो यहाँ पे cos A into cos B जो है आपका थ्री बाई फाइव जो है थ्री बाई थ्री को कैंसिल आउट करके वन बाई फाइव जो है आपका दे रहा है। तो इस तरह वन बाई फाइव जो है cos A into cos B का मान हो जाएगा। तो जिस तरह जो है आपका ऑप्शन बोलता है उस तरह जो है हम लोगों को क्वेश्चन को सॉल्व करना पड़ता है। तो इससे घबराइएगा ना, जिस तरह आपको जिस फॉर्म में तोड़ने के लिए बोले क्वेश्चन उसी फॉर्म में तोड़कर इसको ऐसे ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व कीजिएगा। तो I hope आप क्वेश्चन को समझ गए होंगे और हमारी बातों को भी समझ गए होंगे। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, बोल रहा है क्या सेवेंटी एट नंबर क्वेश्चन है, किसी वस्तु का क्रय मूल्य उसके अंकित मूल्य का 90% है। तो इसको जो है थोड़ा सा बोर्ड पे बना लेते हैं, इसको मिटा लेते हैं। तो दोस्तों यदि आप इस क्वेश्चन को स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे तो बोल क्या रहा है, किसी वस्तु का क्रय मूल्य उसके अंकित मूल्य का 90% है। तो मान लीजिए अंकित मूल्य जो है आपका, अंकित मूल्य जो है आपका 100% यानी कि 100 है, तो आपका क्रय मूल्य क्या बोल रहा है कि इस क्रय, ये क्रय मूल्य जो है आपका अंकित मूल्य का 90% है, यानी कि 100 का 90% आपका क्रय मूल्य हो गया। तो ये 100 100 कैंसिल, यानी कि 90 जो है आपका, 90 जो है आपका क्रय मूल्य हो गया और अंकित 100 हो गया। अब आगे क्या बोल रहा है कि अंकित मूल्य पर 1% की छूट देने पर, आपका जो है लाभ प्रतिशत क्या होगा, तो अंकित मूल्य पर एक परसेंट का छूट दिया जाए तो अंकित मूल्य सौ है तो सौ पर एक परसेंट का छूट के मतलब क्या, सौ में से एक घटाकर बटा में सौ, यानी कि निन्यानवे बटा सौ लिखेंगे। एक परसेंट बोला है इसलिए निन्यानवे, दो परसेंट बोलेगा तो अंठानवे, पाँच परसेंट बोलेगा पंचानवे, दस परसेंट बोलेगा नब्बे, तो नब्बे बटा सौ उस तरह एक परसेंट बोला है इसलिए नाइन्टी नाइन बाई हंड्रेड कर देंगे, तो इस तरह ये सौ सौ कैंसिल आउट हो जाएगा, यानी कि नौ निन्यानवे जो है आपका आएगा, यानी कि एक परसेंट अंकित मूल्य पर छूट देकर आपको उस वस्तु को बेचा जाए तो वो नाइन्टी नाइन रुपया में बेचे, बेचे, बिकेगी। तो यहाँ से आपको पूछ रहा है क्या कि लाभ परसेंट ज्ञात करें, तो आप खरीदे कितने थे, कितने में थे, आप खरीदे थे नब्बे रुपया में, आप बेच रहे हैं एक परसेंट छूट देने के बाद नाइन्टी नाइन रुपया में, तो यहाँ पे तो आपको लाभ ही ना हुआ है, कितना लाभ हुआ है, नौ रुपया। तो लाभ परसेंट बराबर आपका क्या होता है, लाभ गुने सौ, लिख लेते हैं फॉर्मूला, लाभ गुने सौ बटा क्रय मूल्य। क्रय मूल्य कितना है आपका, नब्बे रुपया, तो नब्बे रुपया हो गया। अब उसके बाद इसको वैल्यू रख देंगे तो लाभ कितना हुआ है, नौ रुपया, तो नौ और गुने सौ और बटा क्रय मूल्य नब्बे रुपया है तो नब्बे, यहाँ पे नौ से कैंसिल आउट होगा दस बार में, और दस ये सौ को कैंसिल आउट करेगा दस बार में, तो दस परसेंट जो है आपका लाभ परसेंट के रूप में आएगा, और यही जो है आपका सही उत्तर होगा, ऑप्शन नंबर जी जो है आपका सी जो है सही उत्तर होगा। तो I hope आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो अगला क्वेश्चन आप इस स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, क्या बोला है कि टेन माइनस नौ सौ पैंतालीस डिग्री का मान ज्ञात करना है, टेन माइनस नौ सौ पैंतालीस डिग्री का आपका वैल्यू फाइंड आउट करना है। तो चलिए इस क्वेश्चन को भी हम लोग देख लेते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्वेश्चन को इसको हम लोग क्या करते हैं, स्क्रीन पर लिख लेते हैं, बोर्ड पे लिख लेते हैं। क्या बोल रहा है आपका, टेन, टेन कितना दिया हुआ है, टेन माइनस नौ सौ पैंतालीस, आई होप माइनस नौ सौ पैंतालीस है, हाँ नौ सौ पैंतालीस डिग्री है। तो आपको ये मालूम होगा कि टेन माइनस थीटा बराबर क्या होता है आपका, माइनस थीटा थीटा होता है, यानी कि माइनस टेन थीटा होगा, हो जाएगा। टेन थीटा का मान क्या दे रखा हुआ है आपका नौ सौ पैंतालीस। अब तो ये आपका एक मान निकल के आया। अब इसको थोड़ा सा और आगे बढ़ाएंगे तो माइनस टेन है तो माइनस टेन, ओके। अब अब 945 को कितना लिख सकते हैं, 945 को हम लोग क्या लिख सकते हैं, तीन गुने तीन सौ साठ डिग्री। तो तीन में तीन सौ साठ डिग्री से गुना करेंगे तो ऐसे एक हज़ार अस्सी आएगा। अब एक हज़ार अस्सी में से कितना घटाएंगे कि 945 आएगा, तो एक हज़ार अस्सी में से हम एक सौ पैंतीस, एक सौ पैंतीस डिग्री घटाएंगे तो आपका 945 डिग्री आ जाएगा। आप घटा कर देख लीजिए, एक हज़ार अस्सी में से एक सौ पैंतीस घटाइएगा तो पाँच, यहाँ पे आप कितना घटाइएगा, यहाँ पे आपका सात हो गया, तीन सात में से तीन घटेगा चार, और यहाँ पे आपका आठ दस है तो दस में से एक घटेगा तो नौ, यानी कि नौ सौ पैंतालीस आ रहा है। तो इस तरह जो है हम इतना लिख सकते हैं। अब यहाँ पे आप पढ़े होंगे कि जो है नब्बे टेन टेन तीन सौ साठ माइनस थीटा बराबर, टेन तीन सौ साठ माइनस थीटा बराबर यानी कि ये तीन सौ साठ माइनस थीटा यानी कि एक सौ पैंतीस डिग्री है बराबर क्या होता है आपका माइनस टेन थीटा होता है। तो माइनस टेन थीटा यानी कि ये पहले माइनस हले था और उसके बाद फिर माइनस टेन थीटा यानी कि टेन एक सौ पैंतीस हो गया। अब ये माइनस माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा यानी कि आपका टेन एक सौ पैंतीस हो जाएगा। अब यहाँ पे सॉरी यहाँ पे एक सौ पैंतीस है तो यहाँ पे टेन एक सौ पैंतीस डिग्री हो गया। अब यहाँ पे भी आपका वैल्यू जो है नहीं निकल पा रहा है, इसके आगे और बाहर बढ़ाएंगे तो इसको और आगे बढ़ाएंगे तो क्या लिख सकते हैं, टेन नब्बे आप प्लस में क्या लिख सकते हैं पैंतालीस डिग्री लिख सकते हैं। तो टेन नाइन्टी प्लस थीटा बराबर आपका क्या होता है माइनस कॉट थीटा होता है, तो, तो माइनस कॉट थीटा हो जाएगा। तो माइनस कॉट और थीटा का मान क्या है पैंतालीस डिग्री है तो पैंतालीस डिग्री। अब आपको मालूम होगा माइनस है तो माइनस, और कॉट पैंतालीस डिग्री का मान कितना होता है, कॉट पैंतालीस डिग्री बराबर इक्वल टू वन होता है, यानी कि टेन पैंतालीस बराबर वन भी वन होता है और कॉट भी पैंतालीस बराबर वन होता है। तो ये पहले से माइनस पहले था और वन हो गया कॉट पैंतालीस डिग्री का मान, तो माइनस वन जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा। ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। तो I hope आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। इसको तो ये थोड़ा सा लॉन्ग गया है, क्यों? क्योंकि इसको छोटा वैल्यू में क्रिएट करेंगे, बनाएंगे, उसके बाद ही जो है इसका वैल्यू हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं, तब भी एक जो क्वेश्चन है बन पाएगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, बोला है कि यदि टेन चार बटा टेन थीटा बराबर चार बटा तीन तब साइन थीटा बराबर है। तो इसको भी थोड़ा सा हम लोग बोर्ड पे देख लेते हैं। तो दोस्तों आपका दे रखा हुआ है क्या, टेन थीटा इक्वल टू दे रखा हुआ है आपका, टेन थीटा इक्वल टू चार बटा तीन दे रखा हुआ है, यानी कि लंब बटा आधार, यानी कि यहाँ पे आपका टेन थीटा बराबर क्या होता है लंब बटा आधार। तो यहाँ पे लंब हो गया चार और आधार हो गया तीन, तो यहाँ से आप कर्ण स्क्वायर कर्ण बराबर निकालिएगा तो कर्ण बराबर क्या हो जाएगा रूट अंडर लंब का स्क्वायर यानी कि चार का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर यानी कि तीन का स्क्वायर, ये इक्वल टू क्या हो जाएगा आपका चार चौका सोलह प्लस तीन का नौ। अब दोनों को ऐड करेंगे तो ये आपका क्या हो जाएगा रूट अंडर पच्चीस, रूट अंडर पच्चीस मतलब पाँच, यानी कर्ण बराबर क्या आ गया पाँच आ गया, कर्ण इक्वल टू आपका फाइव आ गया। तो आपको फाइंड आउट क्या करना है, साइन थीटा का मान ज्ञात करना है। तो साइन थीटा का मान इक्वल टू क्या होगा, क्या होता है, क्या होता है आपका लंब बटा कर्ण होता है, लंब बटा कर्ण होता है। तो लंब आपको दे रखा हुआ है, क्या दे रखा हुआ है चार, और बटा कर्ण मालूम हो गया क्या आपका पाँच, तो चार बटा पाँच जो है ये तो होबे करेगा सही, लेकिन ये माइनस में भी होगा। क्यों? क्योंकि जब आप नाइन्टी से एबव आगे बढ़िएगा तब तो माइनस में आता है ना ये, तो इसका मान, तो इसलिए ये चार बटा पाँच प्लस में भी रहेगा और आपका चार बटा पाँच माइनस में भी रहेगा। तो ऑप्शन नंबर की बात करें तो ऑप्शन नंबर बी जो है सही उत्तर होगा, ए सी डी नहीं होगा, option number B is correct answer for this question हो जाएगा। तो I hope आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं।
वह धनराशि क्या है जो दो वर्षों में 16 परसेंट वार की वार्षिक ब्याज दर से चक्रवृद्धि ब्याज पर इतना रुपए हो जाता है। तो यहाँ पे आपका ये जो है आपका सीआई का क्वेश्चन है, यानी कि चक्रवृद्धि ब्याज का क्वेश्चन दे रखा हुआ है। आपसे आपको दे रखा है क्या, डायरेक्ट हम इसको सॉल्व करते हैं। धन धन राशि ज्ञात करना है तो पी यानी कि मूलधन ज्ञात करना है पी, और इस इस पर जो है सोलह परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से, यानी कि सोलह यानी कि एक सोलह परसेंट ब्याज ब्याज की दर से, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा एक सौ सोलह बटा सौ, और कितना वर्ष के लिए, दो वर्ष के लिए, तो इसलिए दो बार इसको गुना कर देंगे। अब ये जो है आपका मिश्र धन हो जाएगा, यानी कि इस पी पर इतना इतना करके दो बार में कितना आ रहा है आपका बीस वन एट फोर जीरो, यानी कि आपका दो लाख एक हज़ार आठ सौ चालीस आ रहा है। तो अब इसको हम लोग कैंसिल आउट करने का प्रयास करेंगे, जो आएगा आपका सही उत्तर आएगा। ये सौ कैंसिल आउट होगा कितने नंबर में, एक सौ सोलह से आपका पचास हो गया, यहाँ पे आपका पाँच दूना दस और आठ दूना सोलह, फिर पच्चीस दूना पचास, यहाँ पे उनतीस दूना अंठावन, उसी तरह यहाँ पे उनतीस हो जाएगा और ये भी क्या होगा पच्चीस हो जाएगा। अब ये उनतीस से इसको कैंसिल आउट करेंगे तो यहाँ से दोस्तों देखा जाए तो उनतीस से ये कैंसिल आउट होगा तो कितने बार में कैंसिल होगा, छः सौ छियानवे बार में कैंसिल आउट होगा। आप भाग कर देख करके देख लीजिएगा, हम अभी भाग किए हैं तब जाकर ये ये जो है छः सौ छियानवे आया है। अब इससे जो है आप कैंसिल आउट करिएगा छः सौ छियानवे को, छः सौ छियानवे में भाग करके देख लेते हैं, तो छः सौ छियानवे से भाग करेंगे उनतीस से तो कितना होगा आपका, दो बार में अंठावन होगा, यहाँ पे एक हो जाएगा, यहाँ पे एक हो जाएगा, छः हो गया। ये कितना बार में कैंसिल आउट होगा, चार बार में होगा, चार चार नौ छत्तीस और चार दूना आठ तीन ग्यारह, हाँ ये कैंसिल आउट हो गया, यानी कि चौबीस बार में ये भी उनतीस आपको कैंसिल आउट कर देगा, यानी कि चौबीस यहाँ पे आ गया। अब जो है आप देखिए यहाँ से पी is equal to ज्ञात कीजिएगा, यानी कि ऊपर वाला तो कुछ भी नहीं है, ये जो है भाग में है, उधर आएगा तो गुना में हो जाएगा, यानी कि चौबीस पहले से था और ये दोनों पच्चीस गुने पच्चीस इधर आएगा तो गुना में आ जाएगा, भाग है इधर तो, तो पच्चीस में पच्चीस से गुना करेंगे तो छः सौ पच्चीस, अब छः सौ पच्चीस में चौबीस से गुना करना है तो छः सौ पच्चीस में आप चौबीस से गुना कीजिए तो कितना होगा, आ, कर लेते हैं एक बार, चार पच्चीस बीस, चार दूनी आठ दो दस, आ, उसके बाद छः चौका चौबीस आ एक पच्चीस हो जाएगा, उसके बाद यहाँ पे दो बार में पच्चीस दूना पचास, छः दूना बारह, यानी कि साढ़े तीन सौ, साढ़े तेरह सौ हो गया। अब यहाँ पे जीरो जीरो पाँच पाँच दस और तीन दो पाँच एक छः और ये आपका एक, यानी कि सोलह जो हज़ार है ये आपका सही उत्तर आएगा। तो सोलह हज़ार देख रहे हैं ऑप्शन में, ऑप्शन कितने नंबर में है, यहाँ पे ऑप्शन नंबर जो है एक नंबर, ए नंबर ऑप्शन में है सोलह एक लाख साठ हज़ार। आई होप कि यहाँ पे आई थिंक यहाँ पे कुछ जीरो वगैरह छूटा हुआ है, तो यहाँ से
हाँ दोस्तों, यहाँ से जो है आपका जीरो छोटा हुआ था, यहाँ पे आपका छः हज़ार नौ सौ साठ आता, तो उसके बाद उनतीस से कैंसिल आउट होगा तो दो सौ चालीस बार में कैंसिल आउट होगा। अब उसके बाद दो सौ चालीस बार में जब कैंसिल आउट होगा तो यहाँ पे दो सौ चालीस होगा और जब गुना करेंगे तो यहाँ पे आपका एक लाख साठ हज़ार जो है सही उत्तर होगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए जो है करेक्ट आंसर होगा। तो आई होप आप इस क्वेश्चन को भी समझ गए होंगे। तो यहाँ पे आपको दे रखा हुआ था, आपको दर दे रखा हुआ था, किस दर से बढ़ रहा है, आपका मिश्रण दे रखा हुआ था, तो आप मिश्रधन बराबर मिश्रधन हो गया। अब इसको कैंसिल आउट किए तो जो आएगा आपका सही उत्तर आया। तो आई होप आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए जो है करेक्ट आंसर होगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, बोल क्या रहा है कि एक 100 मीटर लंबी रेलगाड़ी एक 800 मीटर लंबे पुल को पार करती है। यदि रेलगाड़ी की गति 30 किलोमीटर पर आवर है तो पुल को पार करने में कितना समय, यानी कि सेकंड में कितना लगा है। तो चलिए इसको, इसको भी देख लेते हैं। आपका एक पुल है, एक मान लीजिए ये आपका पुल हो गया। ये पुल कितना मीटर लंबा है आपका, 800 मीटर लंबा है, यानी कि 800 मीटर आपका लंबा ये पुल हो गया। आपका 100 मीटर लंबी रेलगाड़ी हो गई, ओके, ये 100 मीटर लंबी रेलगाड़ी होगी। तो ये जो रेलगाड़ी है आप इस पुल को पार करेगी तो ये अपना तो अपना तो लंबाई पार करबे करेगी और इस पुल की लंबाई पार करेगी, यानी कि आपका समय यहाँ से आप देखेंगे कि आपको ज्ञात करना क्या है, समय। तो समय बराबर क्या आपका क्या होता है, समय बराबर दूरी बटा चाल। तो दूरी क्या है, 100 और ये 800, यानी कि क्यों, क्योंकि ये अपना लंबाई के साथ इस पुल की लंबाई को भी पार करेगी, इसलिए दोनों को ऐड कर देंगे। तो दोनों को ऐड करेंगे तो 100 प्लस 800 यानी कि 900 हो जाएगा, और बटा में चाल, तो चाल क्या दे, दे रखा हुआ है आपका 30 किलोमीटर पर घंटा में दे रखा हुआ है, और आपको ज्ञात करना क्या है सेकेंड में। तो 30 किलोमीटर को पहले हम लोग क्या कर देंगे, इसको आ, मिनट मीटर पर सेकंड में चेंज कर देंगे, क्योंकि ऊपर भी ये 900 जो है आपका मीटर पर सेकंड मीटर में ही दे रखा हुआ है, इसलिए आपको इस किलोमीटर को आ, मीटर पर सेकंड में चेंज करना होगा। तो पाँच बटा अठारह से गुना कर देंगे, तो यहाँ पे अठारह से गुना करेंगे तो ये जो है अठारह क्या हो जाएगा, ऊपर चला जाएगा, हो क्या। अब यहाँ से देखिए ये जीरो से जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा, ये तीन से कितना बार में, छः बार में, और ये पाँच इसको कितना बार में कैंसिल करेगा, अठारह पच्चीस नब्बे, अठारह बार में, तो अठारह छः ये टोटल सौ एक सौ आठ सेकेंड जो है आपका सही उत्तर होगा। और ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। तो आई होप आप इस क्वेश्चन को भी समझ गए होंगे। तो यहाँ पे आपका समय पूछा है तो समय बराबर दूरी बटा चाल होता है, तो दूरी टोटल क्या हो गया आपका 900 हो गया, दोनों को ऐड कर देंगे इसलिए, और बटा में चाल 30 किलोमीटर पर आवर में दे रखा है, लेकिन आपको पूछ क्या रहा है सेकेंड में पूछ रहा है, तो इसलिए आपको किलोमीटर पर आवर को सेकेंड मीटर पर सेकंड में चेंज करना होगा। तो मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए पाँच बटा अठारह से गुना, तो अठारह ये बटा भाग में है, ऊपर जाएगा तो गुना में हो जाएगा। तो इस तरह आप कैंसिल आउट कीजिएगा तो 108 सेकेंड जो है आपका सही उत्तर होगा, ये सेकेंड में होगा। तो आई होप आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं।
तो अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे दोस्तों, बोल क्या रहा है कि एक व्यक्ति अपनी आय का पैंसठ परसेंट खर्च कर देता है तथा बाकी बचाता है। तो इस क्वेश्चन को भी थोड़ा सा बोर्ड पे हम लोग को देखना पड़ेगा, थोड़ा सा लॉन्ग है लेकिन बहुत अच्छा क्वेश्चन है। ये एग्जाम के व्यू से आपके काफ़ी एग्जाम में ये इस तरह का क्वेश्चन पूछा गया है। आईटीआई इंट्रेंस एग्जाम हो या polytechnic एंट्रेंस एग्जाम हो, आपका क्या बोल रहा है कि व्यक्ति अपनी आय का पैंसठ परसेंट खर्च कर देता है, यानी कि मान लीजिए आय जो है व्यक्ति का आपका सौ परसेंट है, सौ परसेंट में पैंसठ परसेंट खर्च करता है, खर्च कितना करता है आपका पैंसठ परसेंट, तो बचाता कितना है आपका, बचाता कितना है आपका, ये इसमें से माइनस कर लेंगे तो पाँच और नौ में से तीन छः घटेगा तीन, यानी कि पैंतीस परसेंट आपका बचाता है। अब क्या हो गया आपका, आगे बढ़ बोल रहा है कि यदि उसकी आय पच्चीस परसेंट से बढ़े, यदि इसकी आय पच्चीस परसेंट से बढ़े, यानी कि एक सौ पच्चीस बटा सौ, आई होप आप समझ रहे होंगे, तो यहाँ पे सौ सौ कैंसिल हो जाएगा, आय हो जाएगा, यानी कि दूसरा आय क्या होगा आपका एक सौ पच्चीस, हाई पहिल का है जो आय, दूसरा का आपका क्या हो गया आय आपका एक सौ पच्चीस परसेंट हो गया, हो गया ओके, एक सौ पच्चीस परसेंट से बढ़ रहा है इसलिए एक सौ पच्चीस हो गया, आप माने हैं सौ इसलिए। अब उसके बाद क्या बोल रहा है कि तथा खर्च भी बीस परसेंट से बढ़ जाए, यदि खर्च भी बीस परसेंट से बढ़ जाए तो भाई खर्च बीस परसेंट से बढ़ेगा, यानी कि एक सौ बीस बटा सौ होगा, भाई जीरो से जीरो कैंसिल, पाँच दूना दस, छः दूना बारह, और पाँच से तेरह पचे पैंसठ, तेरह छः अठहत्तर, यानी कि अठहत्तर परसेंट हो जाएगा। ओके, अठहत्तर हो गया खर्च। और उसके बाद बचाना, ब, ब, बचना जो है आपका कितना हो जाएगा, यहाँ पे उसकी बचत में कितना प्रतिशत का परिवर्तन हुआ है, तो आपको यहाँ से आपको बचत में परिवर्तन फाइंड आउट करने के लिए बोल रहा है, यानी कि इसमें जो है परिवर्तन कितना हुआ है यही आपको फाइंड आउट करना है। तो दोस्तों यदि सेकंड प्रोसेस में देखा जाए तो सेकंड प्रोसेस में आय जो है आपका 125 हुआ, इसमें से खर्च कर रहा है अठहत्तर, तो बचा कितना रहा है, इसमें से माइनस कर देंगे, तो माइनस करेंगे तो पंद्रह में से आठ घटेगा सात, और उसके बाद ग्यारह में से सात घटेगा चार, यानी कि सैंतालीस हो जा रहा है। यानी कि दूसरे प्रोसेस यानी दूसरे स्टेप में जब बढ़ रहा है एक सौ, जब पच्चीस परसेंट से बढ़ रहा है आय और आपका बीस परसेंट से खर्च भी बढ़ रहा है, तो आपका बचत जो है कितना हो जा रहा है, सैंतालीस हो जा रहा है। तो इसमें परिवर्तन कितना हो रहा है यही आपको फाइंड आउट करना है। आई थिंक परिवर्तन ही फाइंड आउट करना है। जी हाँ दोस्तों, इसमें परिवर्तन ही वो भी परसेंट में फाइंड आउट करना है। तो इसमें परसेंट में परिवर्तन बराबर क्या हो जाएगा आपका, परिवर्तन बराबर परिवर्तन गुने सौ बटा पहले जितना था उतना। तो यहाँ पे परिवर्तन कितना हो रहा है, माइनस करेंगे तो यहाँ पे दो और एक, यानी कि बारह का परिवर्तन हो रहा है, तो परिवर्तन बारह गुने सौ बटा पहले कितना था पैंतीस, तो पैंतीस का पैंतीस लिख दिया। ओके, अब ये पाँच कैंसिल आउट करेंगे तो पाँच सते पैंतीस और ये पाँच से पाँच दूना दस, यानी कि बीस बार में। अब ये जो है आपका कैंसिल आउट नहीं होगा तो गुना कर देंगे बारह दूना चौबीस, यानी कि दो सौ चालीस बटा सात हो जाएगा। अब इसको कैंसिल आउट करेंगे तो कितना होगा, दिख रहा है ना, जी हाँ। तो सत्रह का इक्कीस, सत्रह का इक्कीस और उसके बाद तीन और जीरो तो सत चौक अट्ठाईस, और उसके बाद दो बचेगा तो दो बचेगा तो सात दूना चौदह, और उसके बाद आ, क्या बचेगा, छः बचेगा तो सत आठ छप्पन, यानी कि चौंतीस दशमलव दो आठ परसेंट अप्रोक्स में जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा। तो देख लेते हैं चौंतीस दशमलव दो आठ जो है ऑप्शन नंबर बी में दे रखा हुआ है, तो इसलिए option number B is correct answer for this question हो जाएगा। तो आई होप आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। तो चलिए अगले क्वेश्चन को देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आप 84 नंबर क्वेश्चन स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। क्या बोल रहा है कि एक व्यक्ति जो है अनुपात में ग्यारह दशमलव दस रुपया प्रति के जी वाली दाल को पंद्रह दशमलव दो जीरो रुपया प्रति के जी वाली दाल के साथ मिलाए ताकि, यानी किस अनुपात में मिलाए ताकि मिश्रण मिश्रण जो है आपका मिश्रण की कीमत तेरह दशमलव दो जीरो प्रति के जी हो जाए। तो यहाँ पे आपका ये जो क्वेश्चन है एलिगेशन चैप्टर का है, यानी कि मिश्रण जो चैप्टर होता है उसी का है। ये काफ़ी क्वेश्चन सिंपल है और काफ़ी बार एग्जाम में रिपीट हो रहा होता है, तो ये एग्जाम के व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपका पहला जो दे रखा हुआ है दाल की कीमत कितना दे रखा हुआ है, ग्यारह दस, और बी मान लेते हैं दूसरा दे रखा हुआ है कितना, पंद्रह बीस। इसको मिलाना किस अनुपात में है, आपका मिलाना है तेरह दशमलव बीस। तो जो एली जो अनुपात निकल कर आएगा वो क्या आएगा, यही आपको फाइंड आउट करना है। तो ये हम एलिगेशन में अनुपात कैसे ज्ञात करते हैं, इसका अंतर और इसका अंतर यहाँ पे, इसका अंतर यहाँ पे, इसका इसका अंतर यहाँ पे, तो इसका इसका अंतर कितना है आप देखिए तो पंद्रह दशमलव दो जीरो तेरह दशमलव दो जीरो का अंतर कितना है आपका, देख देख सकते हैं आप पंद्रह दशमलव दो जीरो और तेरह दशमलव दो जीरो का अंतर आपका सिर्फ दो है, तो दो दशमलव जीरो जीरो है तो जीरो जीरो कर दीजिए। अब इसका अंतर देखेंगे तो तेरह दशमलव बीस है और यहाँ पे ग्यारह दशमलव दस है, तो इसका अंतर कितना है आपका दो दशमलव दस है। ओके, तो यहाँ पे अब आप इस दशमलव को हटाइएगा तो ये दशमलव हटाइएगा तो यहाँ पे दो सौ दस हो जाएगा और ये दशमलव हटाइएगा तो बीस हो जाएगा, यानी कि आपका अनुपात क्या निकल रहा है दो सौ अनुपात इक्कीस दो सौ दस हो गया। अब यहाँ से आप अनुपात में है तो जीरो जीरो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो क्या होगा आपका राइट अनुपात जो राइट रेशियो होगा वो बीस और इक्कीस के अनुपात में मिलाया गया रेशियो होगा और यही जो है आपका सही उत्तर होगा। तो ऑप्शन की बात करें, ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। तो आई होप आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे काफ़ी बढ़िया से। ओके, तो एलिगेशन में हम लोग इसी तरह करते हैं, जब भी अनुपात निकालना पड़ता है तो हम लोग इन दोनों का अंतर निकाल लेते हैं और उसके बाद कैंसिल आउट वगैरह करके वो जो है आपका आता है वो आपका रेशियो आता है। तो आई होप आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे। यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी जो है करेक्ट आंसर होगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। तो अगला क्वेश्चन आपका भी एल, ये भी एलिगेशन से ही है थोड़ा सा। आ, बोल रहा है क्या कि एक हज़ार पचास रुपये को एम एन तथा पी में क्रमशः तीन पाँच सात के अनुपात में बांटा जाता है, एम तथा एन के हिस्से में क्या अंतर है। तो ये भी क्वेश्चन काफ़ी सिंपल है, कुछ नहीं करना है, इसको थोड़ा सा देख लेते हैं बोर्ड पे। तो कितना टोटल कितना है आपका एक हज़ार पचास, टोटल है आपका एक हज़ार पचास, इसको बांटा कितना है three ratio five ratio seven, okay. अब ये three ratio five ratio seven यानी कि पूरा का वैल्यू आप कितना के पाँच सात सात पाँच तीन आठ आठ सात पंद्रह, यानी कि पंद्रह रेशियो का मान कितना है आपका एक हज़ार पचास। तो एक रेशियो का मान ज्ञात करेंगे, यानी कि एक रेशियो का मान ज्ञात करेंगे तो पंद्रह इधर आके बट्टा में हो जाएगा, तो एक हज़ार पचास में पंद्रह से भाग करेंगे तो पंद्रह सत्तर पीछे सौ, यानी कि सत्तर जो है आपका एक रेशियो का मान आएगा। और आपसे पूछ क्या रहा है कि एम, हाँ जी हाँ दोस्तों, एम एन का जो है हिस्से का अंतर क्या है, तो है तो जो है एम है, एन है और ये ये क्या है आपका पी है, ओके। और यही दोनों के बीच का अंतर ज्ञात करना है। तो आपका एक रेशियो का मान सत्तर आया है, अब सत्तर आया है, और यहाँ से आपका अंतर क्या है दो रेशियो के बराबर है, तो इसलिए दो रेशियो बराबर क्या है आपका सत्तर गुने दो इक्वल टू एक सौ चालीस हो जाएगा। यानी कि यहाँ पे अंतर क्या नहीं क्या है आपका दो, यहाँ पे अब अंतर दो रेशियो के बराबर है कि नहीं, ये एम और एन के बीच अंतर कितने रेशियो के बराबर है, दो रेशियो के बराबर है। तो एक रेशियो का मान सत्तर है तो दो रेशियो का मान आपका एक सौ चालीस हो जाएगा और यही जो है आपका सही उत्तर होगा। और ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे option number A is correct answer for this question हो जाएगा। तो आई होप आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे काफ़ी बढ़िया से। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। अगला क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, बोल रहा है क्या कि बारह संख्याओं का औसत जो है पंद्रह है और उसके बाद यदि एक संख्या इकतालीस को भी शामिल कर लिया जाए तो इन तेरह संख्याओं का औसत क्या होगा। चलिए इसको भी सॉल्व कर लेते हैं। बारह गो का औसत दे रखा हुआ है क्या आपका, बारह गो का औसत दे रखा हुआ है पंद्रह और इकतालीस को भी शामिल कर लिया तो तेरह संख्याओं का औसत क्या होगा। तो ये बारह गो संख्या है, है आपका औसत है, और बारह में पंद्रह से गुना कर देंगे तो कुल आपका ज्ञात हो जाएगा कि नहीं। तो बारह में पंद्रह से गुना करेंगे तो बारह दहा का पंद्रह दहा का डेढ़ सौ पंद्रह दूना तीस, यानी कि एक सौ अस्सी टोटल आएगा। यानी कि जब कुल निकालना होगा तो औसत में संख्या से गुना कर लेते हैं तो एक सौ अस्सी टोटल आ गया। अब इसमें बोल रहा है क्या कि आप इकतालीस को भी शामिल कर लीजिए, तो जब इकतालीस को शामिल कर लीजिएगा कर कीजिएगा तो पहले तो बारह थी, अब कितना हो गई तेरह हो गई, तो आपका औसत क्या होगा, तो बारह को था लेकिन अब इकतालीस को शामिल कर लीजिए तो तेरह को हो गया, तो तेरह से भाग करेंगे तो जो है आएगा वो आपका औसत आएगा। तो यहाँ पे क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे तो क्या होगा एक दो एक दो हो जाएगा, यानी कि एक जीरो एक और उसके बाद आठ चार बारह का दो हासिल एक और एक एक दो हो जाएगा, यानी कि दो सौ इक्कीस होगा। और बाटा में तेरह है तो तेरह। अब इसको क्या कर लेते हैं हम कैंसिल आउट करते हैं तो क्या होगा आपका कैंसिल आउट करके तेरह एकम तेरह और उसके बाद कितना बच जाएगा नाइन बजेगा तो सत्रह इक्यानवे, यानी कि सत्रह जो है नया अनुपात नया रेशियो, सॉरी दोस्तों, नया रेशियो निकल कर आएगा। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा। तो पहले दे रखा हुआ था आपका बारह का पंद्रह औसत, तो आप टोटल टोटल निकालिए तो टोटल एक सौ अस्सी, अब अब इस एक सौ अस्सी में इकतालीस को ऐड कीजिएगा तो इकतालीस एक अलग जो है संख्या है उसको ऐड कीजिएगा तो आपका तेरह को संख्या हो जाएगा। तो इस इकतालीस को ऐड करेंगे तो आपका नया औसत क्या होगा, दो सौ इक्कीस बटा तेरह, तो तेरह से भाग करेंगे तो सत्रह जो है सही उत्तर हो जाएगा। तो आई होप आप इस क्वेश्चन को भी समझ गए होंगे। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ की तरफ बढ़ लेते हैं। तो दोस्तों यदि आप अगले क्वेश्चन को स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे तो 87 नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि यदि नहीं सॉरी दोस्तों, एक व्यक्ति जो है 280 कुर्सियों को बेचकर 35 कुर्सियों के विक्रय मूल्य के बराबर लाभ कमाता है तो उस लाभ उसका जो है लाभ परसेंट क्या होगा। तो आपको ज्ञात करना है क्या है, लाभ परसेंट ज्ञात करना है, लाभ परसेंट ज्ञात करना है। लेकिन लाभ दे रखा हुआ है कितना आपका, आ, कितना दे रखा हुआ है तो थर्टी फाइव, थर्टी फाइव दे रखा हुआ है। थर्टी फाइव कुर्सी जो है आपका लाभ हो रहा है। तो आपका लाभ परसेंट बराबर क्या होता है, लाभ गुना सौ बटा क्रय मूल्य। तो लाभ कितना है आपका पैंतीस और गुने सौ हो गया। आ क्रय मूल्य ज्ञात करना है तो क्रय मूल्य जो है आपका क्या है, आप, आप क्या आएगा क्रय मूल्य बराबर, यदि विक्रय मूल्य मालूम है तो विक्रय मूल्य कितना है 280 कुर्सियों के बेचने के बाद 35 कुर्सी जो है आपका लाभ हो रहा है। तो विक्रय मूल्य में से विक्रय में से आप क्या कर लीजिएगा, लाभ को घटा लीजिएगा तो आपका क्या आ जाएगा, क्रय मूल्य आएगा। तो विक्रय मूल्य कितना है आपका 280 है, माइनस कर देंगे लाभ कितना 35 का कर देंगे तो आपका 245 जो है आपका क्रय मूल्य आएगा। तो यहाँ पे आपका बटा में क्या होता है, लाभ गुने सौ बटा क्रय मूल्य होता है। तो क्रय मूल्य की जगह पर आप क्या लिखिएगा 245 लिखिएगा। अब इसको कैंसिल आउट कीजिएगा पाँच से, तो यहाँ पे पाँच चौका बीस, पाँच नौ पैंतालीस, ये पाँच सत्ते पैंतीस और सत्तर सत्ते उनचास, यानी कि सौ बटा सात, सौ बटा सात यानी बटा में सात आ जाएगा, सात हो गया। तो इसको आप कैंसिल आउट कीजिएगा तो सात कम सात और उसके बाद तीन, चार सात चौका अट्ठाईस और उसके बाद दो, तो दो बचेगा तो सात दूना चौदह और उसके बाद साठ, छः जीरो बचेगा तो साठ बचेगा, तो सत्तर से उनचास, सत्तर अट्ठे छप्पन, यानी कि चौदह दशमलव दो आठ जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा। ऑप्शन की बात करें तो option number B is correct answer for this question हो जाएगा। तो आई होप आप इस क्वेश्चन को भी समझ गए होंगे। आपको क्या ज्ञात करना था, आपको बोल रहा था कि 280 कुर्सी को वो बेच रहा है तो 35 कुर्सी के बराबर लाभ कमा रहा है, यानी कि लाभ बराबर आपका 35 ज्ञात है, लेकिन लाभ परसेंट को आपको मालूम करना है। तो लाभ परसेंट बराबर लाभ उन्हें सौ बटा क्रय मूल्य होता है। तो आपका क्रय मूल्य आपको ज्ञात नहीं था तो क्रय मूल्य ज्ञात करने का आपको फॉर्मूला होता है, विक्रय मूल्य में से माइनस को कर दीजिए लाभ को, तो आपका क्रय मूल्य होगा। तो ला, लाभ जो है पैंतीस है, दो सौ अस्सी में से माइनस हो जाएगा तो दो सौ पैंतालीस जो है आपका क्रय मूल्य आएगा। तो क्रय मूल्य जब ज्ञात होगा तो दो सौ पैंतालीस जो है आपका बट्टा में रख दीजिएगा, उसके बाद कैंसिल आउट कीजिएगा तो चौदह दशमलव दो आठ जो है आपका सही उत्तर आएगा। ये जो है आपका परसेंट में आएगा, परसेंट में आएगा, लाभ परसेंट बराबर चौदह दशमलव दो आठ हो जाएगा। ओके, तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ लेते हैं। तो दोस्तों यदि अगले क्वेश्चन की बात किया जाए तो अगला क्वेश्चन 88 नंबर क्वेश्चन आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, बोल रहा है कि ए प्लस बी जो है आपका दे रखा हुआ है, ए प्लस बी सॉरी यहाँ पे थोड़ा सा कम हो रहा है, A plus B equal to six दे रखा हुआ है, और उसके बाद ए इंटू बी यानी कि ए बी इक्वल टू दे रखा हुआ है आपका फाइव। तो फाइंड क्या करना है आपका, A minus B equal to आपको ज्ञात करना है कि क्या होगा। तो इसको हम लोग लेकर आगे बढ़ते हैं, ओके। ए प्लस बी का क्या कर देते हैं, दोनों तरफ स्क्वायर कर देते हैं। तो स्क्वायर स्क्वायर करेंगे तो इधर क्या हो जाएगा आपका, छः का भी स्क्वायर होगा तो छः एक छत्तीस होगा, तो छः का स्क्वायर पहले लिख देते हैं, ओके। अब इसको आगे बढ़ाएंगे तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर एक फॉर्मूला होता है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर और प्लस में फोर ए बी होता है, ओके। यहाँ पे छः एक छत्तीस हो जाएगा और इधर क्या हो जाएगा आपका ए माइनस बी का होल स्क्वायर है तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर ही रहने देते हैं, और प्लस में फोर ए बी, तो ए बी का मान दे रखा हुआ है पाँच, तो पाँच में चार से गुना कर देंगे तो बीस हो जाएगा। अब ये बीस जो है छत्तीस इधर हो गया, अब ये बीस जो है इधर आके माइनस हो गया, तो ये क्या हो जाएगा आपका सोलह हो जाएगा। अब ये सोलह क्या आया, ए माइनस बी का मान, ए माइनस बी का होल स्क्वायर का मान सोलह आया, तो रूट यहाँ पे इधर जो है आपका वर्ग है, इधर आएगा तो रूट हो जाएगा, तो ये जो है स्क्वायर हट जाएगा, तो ये आपका क्या हो जाएगा चार जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर हो जाएगा, यानी कि A minus B equal to आपका फोर इस आएगा इस क्वेश्चन का आंसर, ओके। तो दोस्तों इस क्वेश्चन का ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर जो है आपका सी नंबर जो ऑप्शन है, सी नंबर ऑप्शन इस इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा, four is the right answer for the question हो जाएगा। तो यहाँ पे ए प्लस बी दे रखा हुआ था, ए बी दे रखा हुआ था, इस तरह जो है हम लोग इसका दोनों तरफ का स्क्वायर किए, बोथ साइड स्क्वायर किए, तो उसके बाद इसको एक फार्मूले पर चेंज कर दिए, ए माइनस बी का whole square plus four A B. उसके बाद जो है ये इसको कैलकुलेशन किए, इसको कैलकुलेट किए, तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर इक्वल टू आपका सोलह आया, तो A minus B equal to आपका इधर रूट अंदर चढ़ जाएगा, तो चार जो है आपका सही उत्तर हो जाएगा। तो I hope आप इस क्वेश्चन को भी समझ गए होंगे। तो चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, और अगला क्वेश्चन जो है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन जो है हाइट एंड डिस्टेंस का है। बोल रहा है क्या 89 नंबर क्वेश्चन, एक टावर के पाद से 70 मीटर की दूरी पर स्थित बिंदु का टावर के शीर्ष से अवनमन कोण 45 डिग्री है, तो टावर की ऊंचाई ज्ञात करें। यानी टावर की ऊंचाई जो है आपको फाइंड आउट करना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसको जो है हम लोग पहले फिगर से समझते हैं। तो ये जो है मान लीजिए ये आपका एक टावर हो गया, ओके, ये आपका टावर हो गया, और इसी का जो है आपका ऊंचाई ज्ञात करना है। क्या करना है, ऊंचाई फाइंड आउट करना है। ऊंचाई नहीं दे रखा हुआ है तो एच इसका ऊंचाई मान लेते हैं, ओके। अब जो है इसके, इसके शीर्ष से अवनमन कोण जो है, इसके शीर्ष से अवनमन कोण ये वाला, यानी कि इसके शीर्ष से अवनमन कोण, इसको थोड़ा सा और सो, हाँ ये वाला यहाँ पे कितना डिग्री का कोण बना रहा है आपका 45 डिग्री का, हाँ जी हाँ दोस्तों 45 डिग्री का कोण बना रहा है। और ये कितने दूरी पर है, ये पाद से यानी कि इसके तल से, इस टावर के तल से कितने दूरी पर है, आपका दे रखा हुआ है दूरी सत्तर मीटर दूरी पर है, कितना मीटर, सत्तर मीटर। अब ये अवनमन कोण यहाँ पे बना रखा है, यानी कि 45 डिग्री यहाँ पे बना रखा हुआ है। तो ये जो है आपका अवनमन कोण जब 45 डिग्री दे रखा हुआ है तो यहाँ से उन्नयन कोण भी जो है आपका कितना डिग्री हो जाएगा, 45 डिग्री हो जाएगा। कैसे होगा, ये एकांतर कोण से, इसको आप समानांतर कीजिएगा तो ये जो है ये हो गया एक जेड प्रकार की जब आकृति बनती है तो ये वाला कोण और ये वाला कोण एकांतर कोण से एक दूसरे के इक्वल होते हैं। तो यहाँ पे आपका 45 डिग्री हो जाएगा। अब यहाँ से आपका 45 डिग्री मालूम हो गया और आपको फाइंड क्या करना है, एच का मान। तो आप टेन का मान रखेंगे, टेन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटा आधार। तो टेन थीटा, तो थीटा का मान दे रखा हुआ है 45, तो 45 डिग्री बराबर बराबर लंब बटा आधार। तो लंब क्या है आपका एच है और आधार क्या है 70 है, तो 70। और उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पे क्या हो गया आपका टेन पैंतालीस डिग्री का मान वन होता है, इक्वल टू एच बटा सत्तर हो गया। इसको तिरछा तिरछी गुना कर देंगे तो एच बराबर आपका क्या आ गया सत्तर मीटर जो है इस क्वेश्चन का सही उत्तर आ गया। और ऑप्शन की बात करें तो option number A is correct answer for this question हो जाएगा। तो आई होप आप इस क्वेश्चन को भी समझ गए होंगे काफ़ी सही तरीका से। तो ये जो है हाइट एंड डिस्टेंस का क्वेश्चन जो है सभी इंट्रेंस एग्जाम, जो भी इंट्रेंस एग्जाम बिहार में लिए जाते हैं उसमें एक ना दो जरूर पूछते हैं। और आईटीआई एंट्रेंस एग्जाम की बात करें तो तीन चार जो क्वेश्चन है या हाइट एंड डिस्टेंस से पूछ लिए जाते हैं। तो इस क्वेश्चन को आई होप कि आप समझ गए होंगे। तो दोस्तों इस सेशन के अगर लास्ट क्वेश्चन की बात करें 19 नंबर क्वेश्चन की, तो 19 नंबर क्वेश्चन जो बोल रहा है कि समीकरण A x square plus B x plus C equal to zero में मूलों का योग क्या है यदि जो है ए बी सी जो है बिलोंग्स टू आर है, यानी कि सभी जो है आर रेशनल नंबर से है, यानी कि सभी संख्या ए बी सी जो है वास्तविक संख्या है और A does not equal to zero है, ए जो है आपका जीरो के बराबर नहीं है। तो यहाँ पे आपका मूलों का क्या बोल रहा है कि योग क्या है, तो मूलों का योग द्विघात समीकरण में आपको मालूम होगा कि अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होता है, अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होता है, मूलों का योग बराबर माइनस बी बाई ए। तो माइनस बी बाई ए जो है आपका इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा, यानी कि आपको डायरेक्ट यहाँ पे फॉर्मूला पूछ रहा है तो ऑप्शन नंबर बी जो है माइनस बी बाई ए इस क्वेश्चन का सही उत्तर होगा। तो इस तरह जो है ये जो है आपका बिहार पॉलिटेक्निक 2018 के एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए सभी गणित के क्वेश्चन थे जो कि आपके एग्जाम के व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहते हैं। यानी कि आप जब इस क्वेश्चन को देखिएगा सभी क्वेश्चन को, तो इससे अनुमान लगाइएगा कि आखिर एग्जाम में कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं, उसको कैसे सॉल्व करना है। तो आई होप कि दोस्तों आपको ये पूरा सेशन अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और बेल बेल आइकन को भी ऑन कर लीजिएगा ताकि आने वाले और भी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक जाएगा और आप आसानी से हमारे हर वीडियो को देख पाइएगा। तो चलिए आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, और इसके बाद मिलेंगे फिर अगले वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद।